प्राकों में राम नॉमी पर दंगे हो गए थे बंगाल सुलग उठा दी राम नॉमी से पहले ममता बार बार उसी ओर इशारा कर रही है और दंगों की आशंका जता रही है इधर यूपी के कानपूर में समाजवादी पार्टी के विधायक अमित बाजवादी पार्टी के नेता समराथ विकास यादव को पुलिस ने हिरासत में ले लिया और इसी के बाद वहाँ ऐसा बवाल हुआ कि बात बुरी तरह बिगड़ गए अपने कुछ समर्थकों के साथ विधायक अमित बाजवाई थाने पहुँचे और पुलिस वालों पर हल्ला बोल दिया इस बहस के दोरान वो कभी टेबल पर हाथ पटकते दिखे तो कभी उन्होंने घुस्से में पुलिस अधिकारी को उंगली दिखाते हुए हद में रहने की चेतावनी भी दी पुलिस के मताबिक समाजवादी पार्टी के जिस समराट विकास यादव को गरफतार किया गया उन्होंने माहूल बिगाड़ने की कोशिश की थी उन पर ईद के मौके पर लोगों को बढ़काने क्या रोप लगे और पुलिस ने दावा किया कि इसी वज़े से उन्हें इरासत मिलिया गया पुलिस के मुताबिक कानपुर के शाही इदगा में इद के जश्न के दोरान समराड विकास यादव ने लस्सी बांटने के लिए एक स्टॉल लगा दिया था जब कि उन्हें इस बात की इजाज़त नहीं मिली थी पुलिस के मुताबिक जब उन्हें रोका गया तो वो इदगाह के दर्वाजे पर ही धरने पर बैठ गया इससे आने जाने का रास्ता जाम हो गया और जब हालात काबू से बाहर हो गये तो पुलिस को उन्हें हिरासत में पढ़ा उनके द्वारा लोगों को प्रेजित किया गया कि वह वहीं बैट के नमाज पढ़ें अनकि समाजबादी पार्टी के कारिकरताओं ने आरोप लगाया कि पुलिस वालों ने वहां पहुँचकर साज़िश के तहट समराट विकास यादव को गिरफतार किया इसके लाबा वहां पहुँचे कई और लोगों को भी जान भूच कर परिशान किया गया बता गया कि इसके बाद पहले तो समाजबादी पार्टी के कारिकरताओं ने उसी इदगा के बाहर नारेवाजी की और फिर विरोज जताने के लिए ठाने पहुँच गए उदर दिल्ली शराब गोटाला मामले में BRS नेता के कविटा की मुश्किलें और बढ़ गई दिल्ली शराब गोटाले से जुड़ी Money Laundering मामले में ED के बाद BRS नेता K कविटा को CBI ने गरफतार कर लिया उनकी गिरफतारी तिहार जेल से हुई जहां वो पिछले कई दिनों से नियाई किरासत में है इस मामले में CPI ने पिछले अफ़ते उन से 6 गंटे पूश्टाज भी की थी खबरे की जांज एजिंसी सुबख के कविता को कोट में पेश कर सकती है पश्चिमंगाल में संदेश खाली मामले की जांज कर रही CPI ने शिकायतों को दर्ज करवाने के लिए एक इमेल आईडी जारी कर दी इसके साथ ही पीडितों से अपील की गई वो बिना डरे इस इमेल पर अपनी शिकायत दर्ज करा है पुझेन के महाकाल मंदर परिसर में खुदाई में मिला एक हजार साल पुराना मंदर जुलाई में पूरी तरह बन कर तयार हो जाएगा बता गया कि इस शिब मंदर की उचाई 37 फीट होगी इस प्राचीन मंदर के अवशेश जून 2021 में मिले थे हर्याना के महिंदर गड़ में उस वक्त अफरा तफ्री मच गई जब वहाँ ईद की छुटी के दिन चात्रों से भरी एक स्कूल बस भीशन हादसे का शिकार हो गई इस घटना में आठ बच्चों की जान चली गई पंदरा से ज़्यादा बच्चे घायल हो गई हादसे के बाद जी एल पब्लिक स्कूल नाम के उस स्कूल की प्रिंसिपल को हिरासत में ले लिया गया क्योंकि ईद की सरकारी छुटी होने के बाद भी स्कूल को खुला रखा गया और स्कूल जाते हुए वो बस हादसे का शिकार हो गई गटना वाली जगह से आई तस्वीरों को देखकर ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि वो हादसा कितना खतरनाक रहा होगा क्योंकि उस्कूल बस के परखचे उड़े नजर आये इसके बाद वो बस सीधे एक पेड़ से जा भीड़ी और जोरदार ठक्कर के बाद वहीं पलट गई आरोप लगा कि हादसे के वक्त उस्कूल बस का ड्राइवर नशे में धुद था चश्मदीदों के मताबिक वो स्कूल बस उस पेड़ से इतनी तेज अरफ़तार में टगराई कि कुछ चातरों की वहीं जान चली गई आलगी सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस की टीम ने आसपास के लोगों की मदद से घायल हुए बच्चों को अलग-अलग अस्पतालों में भरती करवा दिया ताकि जल्द से जल्द उनका इलाज शुरू किया जा सके लेकिन इस घाटना की खबर लगते ही उन लोगों के होश उड़ गए जिनके बच्चे हादसे का शिकार हुए और इसके बाद तो वो सीधे उन अस्पतालों की ओर दोड़ पड़े जहां घायल बच्चों को भरती करवाय गया वहाँ लोगों की भारी भीड जमा हो गई कुछ परिजन तो अपने घायल बच्चों को गोध में ही उठाकर इलाज के लिए इधर उधर भटकते दिखाई दिये जो बस हादसे का शिकार हुई वो महिंद्रगड में मौझूद जी एल पब्लिक स्कूल नाम के प्राइबेट स्कूल की थी और घटना के वक्त उसमें करीब 40 चात्र मौझूद थी लेकिन सबसे हैरानी की बात ये रही कि इध की सरकारी चुट्टी वाले दिन भी नमस्ते मैं हूँ किशोर अजवानी और अब आज की ताजा खबर मैं हूँ आपके साथ शिवानी पांडिया शुरुबात करेंगे बंगाल की खबर के साथ बंगाल में BGP नेताशुवें दू धिकारी ने TMC विधायक अमीदुल रहमान का एक वीडियो सोशल मीडीय प्लाटफ Luca बंगाल बीज़पी ने इस वीडियों के आधार पर चुनावा हयोग से हमीदुलरहमान के खलाफ कारवाई की मंग् की है उत्तर दिनाजपुर के चौपडा से हमिदुल रह्मान विधायक हैं और 2022 में विधान सबाचिनाओ के दौरान भीन के विवादासपत बयान ने खुब टूल पकड़ा था और बीजेपी नेता सुवेंदु अधिकारी ने टीमसी विधायक हमिदुल रह्मान का एक विडियो पोस्ट करते हुए सोशल मीडिया प्लाटफोर्म एक्स पर लिखा कि चौपडा से टीमसी विधायक हमिदुल रह्मान अपने खलाब दर्ज आपराधिक मामियों के लिए ज देखा जा सकता है उनका आदेश साफ है एक बार चुनाव खत्म हो जाने के बाद केंद्री बल चले जाएंगे और एक मात्र बल जो रहेगा वो उनका टीमसी का मतदाताओं और विपक्षी पार्टियों के कार्यकरताओं को उनसे निपटना होगा मैं चुनाव आयोक से चो टीमसी के ही दो गुट आपस में भिड़ गए मामला तब और भड़क गया जब उन दोनों गुटों ने एक दूसरे पर बम फेंकने शुरू कर दिये और उसके बाद तो वो पूरा इलाका धमाकों की आवाज से गुझ उठा तस्वीरों में टीमसी के दोनों गुट आमने स सामने नजर आए टीमसी के एक गुटने सड़क के दूसरी तरफ से बमों की बारिश कर दिये इसके बाद जब उस तरफ से भी बम फेंके गए तो वो लोग वहाँ से भागते दिखाई दिये एक के बाद एक हुए कई धमाकों से चारों तरफ धुआ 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 हो गया समर तक उस इलाके में पहुंच गया इसके बाद टीमसी के एक गुटने दीवार पर अपने उम्मीदवार का नाम लिख दिया जिसकी वज़े से टीमसी का ही दूसरा गुट बढ़क गया और उन्होंने मारपीट शुरू कर दी लेकिन थोड़ी देर में मामला इतना बढ़ इस विधायक ने कैमरे के सामने नोटों की गड़ियां लेने से मना कर दिया ये वीडियो सुल्तानपुर में समाजवादी पार्टी के आफिस के उधाटन के दौरान का बताया गया सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे इस वीडियो में सुल्तानपुर लोगसवादी सीट से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार भीम निशाद अपने समर्थकों से गेरे दिखाई दी जैसे ही उनके हाथों में पैसों की गड़िया आई उन्होंने वो पैसे ताहिर खान की तरफ बढ़ा दी लेकिन ताहिर खान ने नोतों के बंडल लेने से इंकार कर दिया हालंकि बाद में समाजवादी पार्टी ने लोगों के बीच पैसे बांटने की बातों से साफ मना कर दिया पार्टी के विधायक दाइर खान ने दावा किया कि ये पैसा चंदे के तहट जमा किया गया था और वही पैसा भीम निशाद उन्हें रखने के लिए दे रहे थे अधीप पार्टी के नेता मोदी जी को गाली देते रहते हैं जेपी नडडा ने कहा कि विपक्ष की आताशा चरम सीमा पर है और वो लोग निराशा की वज़ा से ही ऐसी बयान बाजी कर रहे हैं उन्होंने कहा कि जो लोग खुद बेल पर हैं वो आज मोदी जी को गाली दे मोदी और ये मोदी जी को गाली देते रहते हैं कभी सांप कभी बिच्शू कभी क्या कभी क्या हूँ इनकी निराशा इनकी हताशा इनका फ्रस्टेंशन चरम सीवा पर हैं अभी जिसने 23 साल तक सबसे सर्वोट पर रहकर कि 12 साल से जादा चीफ निस्टर और अब्दा साल स सक्षासक के रुप में काम किया और एक भी दाग नहीं है ऐसे को मिसा भारती बोलती है मैं चुराओं के बाद जेल में भेज़ें ऐसा फ्रस्टेशन ऐसा निराशा ऐसी निराशा आप बताइए मैं फिर से बोलता हूं लालू सेहत के कारण बेल पर है कि नहीं है चारा घोटा पर हो जिनसे खुद पोच्टा ठोरी हो वो आज मोदी जी को गाली दे रहे हैं हादसे के बाद हर्याना की शिक्षा मंत्री सीमा त्रिखा ने अस्पताल में जाकर गायल बच्चों का हाल जाना उन्होंने इस मामले में सक्त जांच के आदेश दिये और स्कूल प्रशासन के खिलाफ कारवाई की बात कही चुट्टी के दिन स्कूल चल रहा था जो पूरी तरह से गयर कनूनी देश्टान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस दरदनाग हादसे पर दुख जताया और इसलिए पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया क्योंकि दावा किया गया कि जो स्कूल बस हादसे का शिकार हुई उसका ड्राइवर नशे में था और बस चलाने की हालत में नहीं था लेकिन आरोब लगे कि इस बात की जानकारी होने के बाद भी जी एल पब्लिक स्कूल की प्रिंसिपल ने कोई कारवाई नहीं की यही वज़े रही कि पुलिस उन्हें पूश्टाज के लिए अपने साथ ले गई पिंसिपल को हिरासत में लेने के साथ ही पुलिस ने उनके दफ्तर से कुछ दस्तावेज भी जब्त किये इस दिल दहला देने वाले हादसे को लेकर मचे बवाल के बीच हर्याना का परिवहन मंत्राले भी आक्शन में आ गया उसने पूरे प्रदेश में सभी स्कूल बसों की फिटनेस जांच कराने के आदेश दे दिये और इस मामले में लापरवाही करने वाले स्कूलों पर केस दर्ज करवाने का परमान सुना दिया उधर बिहार में मचली के बाद संत्रे पर सियासी पारा चड़ गया तो कि आरजडी नेता तेजस्वी आदव ने संत्रा खाने वाला वीडियो शेयर कर दिया और संत्रे के रंग का जिक्र करते हुए बीजेपी परतंस का साथ इस वीडियो में महागटबंधन में उनके सयोगी और वियाइपी पार्टी के चीफ मुकेश सहनी फिर नज़र आए एक दिन पहले तेजस्वी के मचली खाने वाले वीडियो में भी मुकेश सहनी उनके साथ दिखे दे और अगले दिन आए इस नए वीडियो में भी मुकेश सहनी और तेजस्वी एक साथ संतरा खाते दिखे इस नए वीडियो में तेजस्वी से ज्यादा सन अफ मल्ला कहे जाने वाले मुकेश सहनी बोलते दिखे उन्होंने संत्रे के रंग का जिक्र किया और आशंका जताई कि उनके संत्रा खाने को विरोधी धर्म से जोड़ सकते हैं मुकेश सैनी ने संत्रा खाने के बहाने पिछड़ा कार्ड भी खेल दिया इसके बाद तेजस्वी ने वीडियो में बताया कि उन्हें ये संत्रे बिहार के जमूई के लोगों ने दिये तेजस्वी और मुकेट सेनी का ये नया वीडियो ठीक उसी तरह बनाया गया जैसा एक दिन पहले आया मचली खाने का वीडियो था फर्क बस इतना था कि पहले वीडियो में दोनों नेता बिहारी स्टाइल में मचली, रोटी, मिर्ची और प्यास खा रहे थे उनके पास पीने के लिए सत्तू, बेल का जूस और मठा थे और तूसरे वीडियो में उनके पास खाने के लिए केवल संत्रे थे तेजस्वी आदब के मुताबिक वो संत्रे भी उन्हें जनता ने दिये थे और उन्होंने वही संत्रे खाते हुए नया वीडियो बनाया और बीजेपी पर निशाना साथा वीडियो में तेजस्वी के साथ दिख रहे हैं मुकेश सेहनी ने भी यही बात दो रहे आरजेटी ने जैसे ही संत्रा खाने का वीडियो शेयर किया और भगवारंग के मुद्दे पर बीजेपी को घेरा बीजेपी ने भी पलटवार कर दिया इससे पहले तेजस्वी के मचली वाले वीडियो पर भी बीजेपी ने सवाल उठाए थे क्योंकि वो वीडियो नवरात्र के दौरान आया था पर बम फेंकने शुरू कर दिये और उसके बाद तो वो पूरा इलाका धमाकों की आवाज से गुंज उठा तस्वीरों में टीमसी के दोनों गुट आमने सामने नज़र आए टीमसी के एक गुट ने सड़क के दूसरी तरफ से बमों की बारिश कर दिये इसके बाद जब उस तरफ से भी बम फेंके गए तो वो लोग वहाँ से भागते दिखाए थी एक के बाद एक हुए कई धमाकों से चारों तरफ धुआ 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 हो गया काफी देर तक हुई बमबारी से पूरे इलाके में चीख पुकार मजगी लोग इधर उधर भागते दिखाए थी बता गया कि इस हमले में एक बच्चे और महिला समेथ पांच लोग बुरी तरह जखनी हो गए और ये सारा विवाद उस वक चुरू हुआ जब लोग सभा चुनाव के पूरे दिखाए दोरा में भी करेंगे रोडशू PMC MLA हमीदुल रह्मान की वोटर को धमकी कहा के इंद्री सुरक्षा भल चुनाव के बाद चले जाएंगे उसके बाद सब को हमारी पूरेस के साथ ही रहना है लालू यादव की बेटी और पाटली पुत्र से RJD उमीदवार मीशा भारती ने PM मोदी के लिए दिया विवादास पतबयान बोली सत्ता में आये तो जे जाएंगे PM मोदी BJP का पलटवार कहा जो भी ब्रष्टाचारी उसकी जगा जेल में पूनिया के निर्दली प्रत्याशी पपुयादव के कारले में पुलिस ने की छापे मारी पुलिस ने डीजे प्रचार गाड़ी को जब्त किया रक्षमंत्री राजनाद सिंग ने की आतंगबाद से निपटने के लिए पाकिस्तान को मदद की पेशकाश कहा अगर पाकिस्तान असमर्थ है तो भारत आतंगबाद पर काबू पाने में कर सकता है मदद पाकिस्तान को लगता है कि वह आतंकवाद पर काबू पाने में और समर्थ हैं तो भारत का सही योग प्राप्त करें इसके वाद टीमसी के एक गुट ने दीवार पर अपने उम्मीदवार का नाम लिख दिया जिसकी वज़े से टीमसी का ही दूसरा गुट बढ़क गया और उन्होंने मारपीट शुरू कर दी लेकिन थोड़ी देर में मामला इतना बढ़क गया कि दोनों तरफ से बंबारी शुरू हो गए इसर उत्तरप्रदेश के सुल्तानपूर में समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार भीम निशाद का नोटों की गड़ियों के साथ एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया उस वीडियो में वो अपनी ही पार्टी के एक विधायक को नोटों की गड़ि थमाने की कोशिश करते दिखाई दिये लेकिन उस विधायक ने कैमरे के सामने नोटों की गड़ियां लेने से मना कर दिया ये वीडियो सुल्टानपुर में समाजवादी पार्टी के आफिस के उद्धाटन के दौरान का बताए गया सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे इस वीडियो में सुल्टानपुर लोकसवादी सीट से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार भीम निशाद अपने समर्थकों से गेरे दिखाई दिये जैसे ही उनके हाथों में पैसों की गटिया आई उन्होंने वो पैसे ताहिर खान की तरफ बढ़ा दिया लेकिन ताहिर खान ने नोटों के बंडल लेने से इंकार कर दिया आलकि बाद में समाजवादी पार्टी ने लोगों के बीच पैसे बांटने की बातों से साफ मना कर दिया पार्टी के विधायक तारिखान ने दावा किया कि ये पैसा चंदे के तहट जमा किया गया था और वही पैसा भीम निशाद उन्हें रखने के लिए दे रहे थे रक्षा मंत्री राजनात सिंग ने आतंगवाद के मुद्दे पर पाकिस्तान को कड़ी चेतावनी दे दी और साथी ये पेशकश भी कर दी कि अगर पाकिस्तान इसे नहीं रोग सकता तो भारत इस काम में उसकी मदद के लिए तयार है काशी विश्वनात मंदिर के गर्ब ग्रह में तयनात रहने वाले पुलिस कर्मियों की ड्रेस में बदलाब कर दिया गया यहां शर्धालूँ के बीच खड़े पुलिस वाले अब पुजारियों की वेशभूशा में नजर आएंगे इन पुलिस कर्मियों के गले में रुत्राक्ष, माथे पर त्रिपुन और गेरुवा कपड़े होंगे इधर इद के जश्ट में शामिल हुई बंगाल के मुख्य मंतरी ममता बेनर जी ने दंगे की आशंका जता दी और लोगों से शांत रहने की अफील की इद के मौके पर कुलकता में एक कारिकरम आयोजित किया गया और इस कारिकरम में ममता बेनर जी और उनके भतीजे अभिशेक बेनर जी भी शामिल हुए मंच पर मौजूद ममता कुछ देर तक एक छोटे बच्चे को गोद में लेकर भी खड़ी रही इससे पहले उन्होंने लोगों को संबोधित किया और दंगे की आशंका जताते हुए लोगों से शान्त रहने की अपील कर डाली मौका एद का था लेकिन ममता बेनर जी ने दंगे का जिक्र किया यही नहीं उन्होंने वहां मौझूद लोगों को सावधान करते हुए NIA पर भी निशाना साथा लोग सबाचुनाव से पहले दंगे से जुड़ा ममता का ये कोई पहला बयान नहीं है क्योंकि इससे पहले उन्होंने एक चुनावी रेली में राम नवमी पर दंगे की आशंका जताई थी उनकी ये रेली बंगाल की अलिपुर्द्वार में हुई थी 17 अपरेल को राम नवमी है उसके दो दिन बाद यानि 19 अपरेल को पहले चरण का मतदान होगा और ममता ने आशंका जताई थी कि पहले चरण के मतदान से दो दिन पहले यानि राम नवमी के दिन दंगा हो सकता है ममता का ये बयान आये ज्यादा वक्त नहीं बीता था कि उनका दंगों से जुड़ा एक और बयान आ गया बीजेपी ने ममता के इस तरह के बयानों को चुनाव में हार का डर माना और दावा किया कि इस बार बंगाल के नतीजे हैरान कर देंगे मैं एद के दिन कोई रज़ितिक बात नहीं करूंगा लेकिन बंगाल के नतीजे चौकाने वाले होंगे पिछले साल बंगाल के कुछ इलाकों में राम नौमी पर तंगे हो गए थे बंगाल सुलग उठा थे राम नौमी से पहले ममता बार बार उसी ओर इशारा कर रही है और तंगों की आशंका जता रही है इदर यूपी के कानपूर में समाजवादी पार्टी के विधायक अमित बाजपई की वहां के पुलिस वालों से ठीकी बहस हो गई उन्होंने आरोब लगाया कि पुलिस वालों ने ईद के मौके पर नमाज बढ़ रहे लोगों के साथ बत्तमीजी की और जब इसका विरोध किया गया तो समाजवादी पार्टी के नेता समराथ विकास यादव को पुलिस ने हिरासत में ले लिया और इसी के बाद माँ ऐसा बवाल हुआ कि बात बुरी तरह बिगड गए अपने कुछ समर्थकों के साथ विधायक अमित बाजपई थाने पहुँचे और पुलिस वालों पर हल्ला बोल दिया बड़ी खबर इस वक्कि आपको बता दे जम्मो कश्मीर के उधंपूर में पीएं नरेंद्र मोदी की आज विशाल रैली होने वाली है आज सुबा दस बचे उधंपूर में विजए शंकनाद रैली होगी वही राजस्थान की बाढ़ मेर में भी पीएं मोदी रैली करने वाले हैं बाढ़ मेर जैसल मेर लोग सुबा सीट से बीजेपी के कैलाश चौधरी उमीदवार हैं वही शाम साड़े तीन बजे पीम नरेंद्र मोदी दौसा भी जाएंगे और वहां पीम मोदी रोडशो भी करेंगे इस बहस के दोरान वो कभी टेबल पर हाथ पटकते दिखे तो कभी उन्होंने घुस्से में पुलिस अधिकारी को उंगली दिखाते हुए हद में रहने की चेतावनी भी दी जब पुलिस वाले समराट विकास यादव को छोड़ने के लिए राजी नहीं हुए तो समाजवादी पार्टी के वो सभी कारे करता खुद को भी गिरफतार करने की मांग करने लगे पुलिस के मताबिक समाजबादी पार्टी के जिस समराट विकास यादव को गिरफतार किया गया उन्होंने माहौल बिगाडने की कोशिश की थी उन पर ईद के मौके पर लोगों को बढ़काने के आरोप लगे और पुलिस ने दावा किया कि इसी वज़े से उन्हें इरासत मिलिया गया पुलिस के मताबिक कानपुर के शाही इदगा में इदग के जश्न के दोरान समराट विकास यादव ने लस्सी बांटने के लिए एक स्टॉल लगा दिया था जब कि उन्हें इस बात की इजाज़त नहीं मिली थी पुलिस के मताबिक जब उन्हें रोका गया तो वो इदगाह के दर्वाजे पर ही धरने पर बैठ गया इससे आने जाने का रास्ता जाम हो गया इसके अलाबा वहां पहुंचे कई और लोगों को भी जान भूच कर परिशान किया गया बताया गया कि इसके बाद पहले तो समाज़बादी पार्टी के कारिकरताओं ने उसी इदगाह के बाहर नारेबाजी की और फिर विरोध जताने के लिए ठाने पहुंच गए उदर दिल्ली शराब गोटाला मामले में BRS नेता के कविता की मुश्किले और बढ़ गई दिल्ली शराब गोटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में ED के बाद BRS नेता के कविता को CBI ने गिरफतार कर लिया उनकी गिरफतारी तिहार जेल से हुई जहां वो पिछले कई दिनों से नियाई किरासत में है इस मामले में CBI ने पिछले अफ़ते उन से 6 गंटे पूश्टाज भी की थी खबरे की जांज एजिंसी सुबह के कविता को कोट में पेश कर सकती है पश्चि मंगाल में संदेश खाली मामले की जांज कर रही CBI ने शिकायतों को दर्ज करवाने के लिए एक इमेल आईडी जारी कर दी इसके साथ ही पीडितों से अपील की गई वो बिना डरे इस इमेल पर अपनी शिकायत दर्ज करा है पुझेन के महाकाल मंदर परिसर में खुदाई में मिला एक हजार साल पुराना मंदर जुलाई में पूरी तरह बन कर तयार हो जाएगा बतागया कि इस शिव मंदर की उचाई 37 फीट होगी इस प्राचीन मंदर के अफशेश जून 2021 में मिले थे हर्याना के महिंदर गड़ में उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब वहाँ ईद की छुटी के दिन चात्रों से भरी एक स्कूल बस भीशन हादसे का शिकार हो गई इस घटना में आठ बच्चों की जान चली गई 15 से ज़्यादा बच्चे घायल हो गई हादसे के बाद जी ऐल और पॉलक स्कूल नाम के उस स्कूल की प्रिंसिपल को हिरासत में ले लिया गया क्योंकि ईद की सरकारी चुटी होने के बाद भी स्कूल को खुला रखा गया और स्कूल जाते हुए वह बस हादसे का शिकार हो गई गटना वाली जगह से आई तस्वीरों को देखकर ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि वो हादसा कितना खतरनाक रहा होगा क्योंकि उस्कूल बस के परखचे ओड़े नजर आये इसके बाद वो बस सीधे एक पेड़ से जा भीड़ी और जोर्दार ठक्कर के बाद वहीं पलट गई आरोप लगा कि हादसे के वक्त उस्कूल बस का ड्राइवर नशे में धुद था चश्मदीदों के मताबिक वो स्कूल बस उस पेड़ से इतनी तेज अरवतार में ठगराई कि कुछ हात्रों की वहीं जान चलिगे आना कि सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस की टीम ने आसपास के लोगों की मदद से घायल हुए बच्चों को अलग-अलग अस्पतालों में भरती करवा दिया ताकि जल्द से जल्द उनका इलाज चुरू किया जा सके लिक्सबचनाओ की वोटिंग से पहले कॉंगरस के लिए नहीं मुश्किल खड़ी हो गई है क्योंकि इस बार टिकेट बटवारे को लेकर महाराश्ट चुंगरस और मुंबई कॉंगरस के बीच कंगरस की भी ठंग गई है और इस मामले में मुंबई कॉंग्रेस अध्यक्ष वर्षा गायकवार ने हाई कमान से महराष्ट कॉंग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले की शिकायत की है नाना पटोले पर मुंबई में लोकसभा सीटों के बटवारे पर मुंबई कॉंग्रस एकाई से चर्चा नहीं करने का आरोप है और कॉंग्रस को मुंबई में तीन सीटें मिलने की उम्मीद की और खुद वर्षा गाईकवार दक्षण मुंबई मुंबई से चुनाव लड़ना चाहती थी लेकिन ऐसा कुछ भी होता हुआ नहीं दिख रहा जिसके बाद जो तनाव किस्तिती है वो और जादा बढ़ती हुई का उंग्रस के अंदर खाने दिख रही है तहीं उन लोगों के होश उड़ गए जिनके बच्चे हादसे का शिकार हुए और इसके बाद तो वो सीधे उन अस्पतालों की ओर दोड़ पड़े जहां घायल बच्चों को भरती करवाय गया वहां लोगों की भारी भीड जमा हो गई कुछ परिजन तो अपने घायल बच्चों को गोद में ही उठा कर इलाज के लिए इधर उधर भटकते दिखाई दिये जो बस हादसे का शिकार हुई वो महिंद्रगड में मौझूद जी एल पबिक स्कूल नाम के प्राइबेट स्कूल की थी और घटना के वक्त उसमें करीब 40 चात्र मौझूद थी लेकिन सबसे हैरानी की बात ये रही कि ईद की सरकारी छुट्टी वाले दिन भी वो स्कूल खुला हुआ था हादसे के बाद हर्याना की शिक्षा मंतरी सीमा त्रिखा ने अस्पताल में जाकर गायल बच्चों का हाल जाना उन्होंने इस मामले में सक्त जांच के आदेश दिये और स्कूल प्रशासन के खिलाफ कारवाई की बात कही चुट्टी के तिन स्कूल चल रहा था जो पूरी तरह से गयर कनोनी देए पुदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने भी इस दर्दनाक हादसे पर दुख जताया और पीडित परिवारों को हर संभव मदद का भरोसा दिया क्योंकि इस भैंकर हादसे ने हर्याना ही नहीं बलकि पूरे देश में खलबली मचा दी यही वज़े रही कि हर्याना सरकार पौरन आक्शन में आ गई इस मामले में उस स्कूल की प्रिंसिपल पर भी गंबीर आरोब लगे और इसलिए पुलिस ने उन्हें हरासत में ले लिया क्योंकि दावा क्या गया कि जो स्कूल बस हादसे का शिकार हुई उसका ड्राइवर नशे में था और बस चलाने की हालत में नहीं था लेकिन आरोब लगे कि इस बात की जानकारी होने के बाद भी जील पबिक स्कूल की प्रिंसिपल ने कोई कारवाई नहीं की यही वज़े रही कि पुलिस उन्हें पुष्टाज के लिए अपने साथ ले गई प्रिंसिपल को हिरासत में लेने के साथ ही पुलिस ने उनके दफ्तर से कुछ दस्तावेज भी जब्त किये जिस जिसने कानून तोड़ा उन सब के खिलाव कानूनी कारवाई होगी इस दिल दहला देने वाले हादसे को लेकर मचे बवाल के बीच हर्याना का परिवहन मंत्राले भी आक्शन में आ गया और संत्रे के रंग का जिक्र करते हुए बीजेपी परतंस का साथ इस वीडियो में महागटबंधन में उनके सयोगी और वी आईपी पार्टी के चीफ मुकेश सहनी फिर नजर आए एक दिन पहले तेजस्वी के मचली खाने वाले वीडियो में भी मुकेश सहनी उनके साथ दिखे थे और अगले दिन आए इस नए वीडियो में भी मुकेश सहनी और तेजस्वी एक साथ संत्रा खाते दिखे इस नए वीडियो में तेजस्वी से ज्यादा सन ओफ मल्ला कही जाने वाले मुकेश सहनी बोलते दिखे उन्होंने संतरे के रंग का जिक्र किया और आशंका जताई कि उनके संतरा खाने को विरोधी दर्म से जोड सकते हैं मुकेर सेनी ने संत्रा घाने के बहाने पिछड़ा कार्ड भी खेल दिया इसके बाद तेजस्वी ने वीडियो में बताया कि उन्हें ये संत्रे बिहार के जमूई के लोगों ने दिया तेजस्वी और मुकेर सेनी का ये नया वीडियो ठीक उसी तरह बनाया गया जैसा एक दिन पहले आया मचली खाने का वीडियो था फर्क बस इतना था कि पहले वीडियो में दोनों ने ता बिहारी स्टाइल में मचली, रोटी, मिर्ची और प्यास खा रहे थे उनके पास पीने के लिए सत्तू, बेल का जूस और मठा थे और तूसरे वीडियो में उनके पास खाने के लिए केवल संत्रे थे और तेजस्वी आदब के मुताबिक वो संत्रे भी उन्हें जनता ने दिये थे और उन्होंने वही संत्रे खाते हुए नया वीडियो बनाया और बीजेपी पर निशाना साथा। ये वीडियो शेयर करते हुए तेजस्वी ने अपनी पोस्ट में लिखा कि हलिकॉप्टर में नारंगी पार्टी की। लेकिन इसके साथ ही तेजस्वी ने बीजेपी पर अमला भी किया और सवाल बूचा कि विरोधी नारंगी रंग से तो नहीं चड़ेंगे। वीडियो में तेजस्वी के साथ दिख रहे हैं मुगेश सेहनी ने भी यही बाद कि प्यार के पूर्णिया से निर्दली उमीदवार पपु यादव के कारेले ने में पुलिस ने चापे मारी की और बड़ी संक्या में पुलिस बल लेकर SDPO पहुँचे थे घटना की जानकारी जब पपु यादव को मिली तो तुरंक वो चुनाव कारेले पहुँचे इस दौरान उनकी पुलिस अधिकारी के साथ बेहस भी हुई उन्हें पुलिस की इस कारवाई को साजिश बताया और साथ ही उन्हें परिशान करने कारों भी लगाया वहीं पुलिस ने अपनी कारवाई की दौरान पपु यादव की प्रचार गाड़ी जब्त कर ली पुलिस का दावा है कि बिना पर्मिशन के गाड़ी पिचार में लगाई गई थी और इस दोरान पप्पु यादव के समर्थकू ने जम कर नारे बाजी भी की आरजेटी ने जैसे ही संत्रा खाने का वीडियो शेर किया और भगवा रंग के मुद्दे पर बीजेपी को घेरा बीजेपी ने भी पलटवार कर दिया इससे पहले तेज़स्वी के मचली वाले वीडियो पर भी बीजेपी ने सवाल उठाए थे क्योंकि वो वीडियो नवरात्र के दोरान आया था उसरे पर बम फेंकने शुरू कर दिये और उसके बाद तो वो पूरा इलाका धमाकों की आवाज से गुंज उठा तस्वीरों में टीमसी के दोनों गुट आमने सामने नजर आया टीमसी के एक गुट ने सड़क के दूसरी तरफ से बमों की बारिश कर दिये इसके बाद जब उस तरफ से भी बम फेंके गए तो वो लोग वहाँ से भागते दिखाई थी एक के बाद एक हुए कई धमाकों से चारों तरफ धुआ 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 हो गया काफी देर तक हुई बमबारी से पूरे इलाके में चीख पुकार मच गई लोग इधर उधर भागते दिखाई दी बता गया कि इस हमले में एक बच्चे और महिला समेथ पांच लोग बुरी तरह जखनी हो गए और ये सारा विवाद उस वक चुरू हुआ जब लोगसभा चुनाव के प्रचार के दौरान टीमसी के दो उम्मीदवारों के समर्थ तक उस इलाके में पहुंच गया इसके बाद टीमसी के एक गुट ने दीवार पर अपने उम्मीदवार का नाम लिख दिया जिसकी वज़े से टीमसी का ही दूसरा गुट बढ़क गया और उन्होंने मार्पीट शुरू कर दी लेकिन थोड़ी देर में मामला इतना बढ़क गया कि दोनों तरफ से बंबारी शुरू हो गए इधर उत्तरप्रदेश के सुल्तानपूर में समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार भीम निशाद का नोटों की गड़ियों के साथ एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया उस वीडियो में वो अपनी ही पार्टी के एक विधायक को नोटों की गड़ी थमाने की कोशिश करते दिखाई दिये लेकिन उस विधायक ने कैमरे के सामने नोटों की गड़ीयां लेने से मना कर दिया ये वीडियो सुल्तानपुर में समाजवादी पार्टी के उफिस के उद्धाटन के दोरान का बताए गया उनके साथ इसौली विधानसभा सीट से समाजवादी पार्टी के विधायक मुहम्मद ताहिर खान भी नजर आए तभी एक आदमी ने भीम निशाद के हाथों में पांसो पांसो रुपए के नोटों के बंडल थमा दिया जैसे ही उनके हाथों में पैसों की गटिया आई उन्होंने वो पैसे ताहिर खान की तरफ बढ़ा दिया लेकिन ताहिर खान ने नोटों के बंडल लेने से इंकार कर दिया हाला कि बाद में समाजवादी पार्टी ने लोगों के बीच पैसे बांटने की बातों से साफ मना कर दिया पार्टी के विधायक तारिखान ने दावा किया कि ये पैसा चंदे के तहट जमा किया गया था और वही पैसा भीम निशाद उन्हें रखने के लिए दे रहे थे इस बीच दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विन केजरी वाल के निजी सचिव पर विजलेंस विभाग ने आक्शन ले लिया रक्षा मंत्री राजनात सिंग ने आतंगवाद के मुद्दे पर पाकिस्तान को कड़ी चेतावनी दे दी और साथी ये पेशकश भी कर दी कि अगर पाकिस्तान इसे नहीं रोग सकता तो भारत इस काम में उसकी मदद के लिए तयार है काशी विश्वनात मंदिर के गर्ब ग्रह में तयनात रहने वाले पुलिस कर्मियों की ड्रेस में बदलाब कर दिया गया या शर्दालूओं के बीच खड़े पुलिस वाले अब पुजारियों की वेश भूशा में नजर आएंगे इन पुलिस कर्मियों के गले में रुत्राक्ष, माथे पर त्रिपुन और गेरुआ कपड़े होंगे सिक्किम में भारती सेना ने युद्धा भास किया चीन की सीमा के फास किये गए इस युद्धा भ्यास से चीन को कड़ा संदेश देने की कोशिश की गई सिक्किम के सुपर हाई अल्टिटूड एरिया में जिवानों ने आंटी टैंक गाड़िड मिसाइलों के साथ युद्धा भ्यास किया सेना के तुरे शक्ति कोर ने 17,000 पीर की उचाई वार प्राक्रिस की है जुसमें इस्टर्न कमांड के माकिनाइजड और इंफैंट्री यूनिट ने हिस्सा भी लिया टाटा ठी प्रीमियम देश की चाई लेकर आया है एक बड़ी मोहें देश के साथ कोई समझोता नहीं इस चुनाव में वोट जरूर करें जश्टन में शामिल हुई बंगाल के मुख्यमंतरी ममता बैनर जी ने दंगे की आशंका जता दी और लोगों से शांत रहने की अपील की ईद के मौके पर कोलकता में एक कारिकरम आयोजित किया गया और इस कारिकरम में ममता बैनर जी और उनके भतीजे अभिशेक बैनर जी भी शामिल हुए मंच पर मौझूद ममता कुछ देर तक एक छोटे बच्चे को गोद में लेकर भी खड़ी रही इससे पहले उन्होंने लोगों को संबोधित किया और दंगे की आशंका जताते हुए लोगों से शांत रहने की अपील कर डाली मौका एद का था लेकिन ममता बिरंट जी ने दंगे का जिक्र किया यही नहीं उन्होंने वहां मौझूद लोगों को साथान करते हुए एनाईये पर भी निशाना साथा लोग सबा चुनाव से पहले दंगे से जड़ा ममता का ये कोई पहला बयान नहीं है क्योंकि इससे पहले उन्होंने एक चुनावी रैली में राम नवमी पर दंगे की आशंका जताई थी उनकी ये रैली बंगाल के यलीपुर द्वार में हुई थी 17 अप्रेल को राम नवमी है उसके दो दिन बाद यानि 19 अप्रेल को पहले चरण का मतदान होगा और ममता ने आशंका जताई थी कि पहले चरण के मतदान से दो दिन पहले यानि राम नवमी के दिन दंगा हो सकता है ममता का ये बयान आये ज्यादा वक्त नहीं बीता था कि उनका दंगों से जुड़ा एक और बयान आ गया बीजेपी ने ममता के इस तरह के बयानों को चुनाव में हार का डर माना और दावा किया कि इस बार बंगाल के नतीजे हैरान कर देंगे पिछले साल बंगाल के कुछ इलाकों में राम नौमी पर दंगे हो गए था बंगाल सुलक उठा था राम नौमी से पहले ममता बार बार उसी ओर इशारा कर रही है और दंगों की आशंका जता रही है इधर यूबी के कानपूर में समाजवादी पार्टी के विधायक अमित बाजपई की वहां के पुलिस वालों से ठीकी बहस हो गई उन्होंने आरोब लगाया कि पुलिस वालों ने इज़ के मौके पर नमाज बढ़ रहे लोगों के साथ बत्तमीजी की और जब इसका विरोध किया गया तो समाजवादी पार्टी के नेता समराठ विकास यादव को पुलिस ने हिरासत में ले लिया और इसी के बाद महां ऐसा बबाल हुआ कि बात बुरी तरह बिगड़ गए अपने कुछ समर्थकों के साथ विधायक अमित बाजबई थाने पहुँचे और पुलिस वालों पर हल्ला बोल दिया इस बहस के दोरान वो कभी टेबल पर हाथ पटकते दिखे तो कभी उन्होंने घुस्से में पुलिस अधिकारी को उंगली दिखाते हुए हद में रहने की चेतावनी भी दी जब पुलिस वाले समराट विकास यादव को छोडने के लिए राजी नहीं हुए तो समाजवादी पार्टी के वो सभी कारे करता खुद को भी गिरफतार करने की मांग करने लगे पुलिस के मुताबिक समाजवादी पार्टी के जिस समराट विकास यादव को गिरफतार किया गया उन्होंने माहौल बिगाडने की कोशिश की थी उन पर ईद के मौके पर लोगों को बढ़काने क्या रोप लगे और पुलिस ने दावा किया कि इसी वज़े से उन्हें इरासत मिलिया गया पुलिस के मुताबिक कानपुर के शाही इदगा में इद के जश्न के दोरान समराट विकास यादव ने लस्सी बांटने के लिए एक स्टॉल लगा दिया था जब कि उन्हें इस बात की इजाज़त नहीं मिली थी पुलिस के मुताबिक जब उन्हें रोका गया तो वो इदगाह के दर्वाजे पर ही धरने पर बैठ गया इससे आने जाने का रास्ता जाम हो गया और जब हालात काबू से बाहर हो गये तो पुलिस को उन्हें इह रासत और एलेक्शन ब्रेकिंग में बात बिहार की, बिहार के पूरियां से नरदली उमीदबार पप्पु यादव के कारले में पुलिस ने छापे मारी की, बड़ी संख्या में पुलिस बल लेकर SDPO पहुंचे थे और गटना की जानकारी जब पप्पु यादव को मिली, तो तु पुलिस अधिकारी के साथ बैस होती हुई भी दिखाई दी, उन्हेंने पुलिस की इस कारवाई को साजिश बताया और साथी, उन्हें परिशान करने का आरो भी लगाया, वहीं पुलिस ने अपनी कारवाई की दौरान पपु यादव की प्रिचार गाड़ी जब्त कर ली ह पुलिस का दावा ये है कि बिना पर्मिशन के गाड़ी प्रिचार में लगाई गई थी, और इस दौरान पपु यादव के स्तमर्थकों ने जम कर नारे बाजी भी की, पुनिया बेहर की तस्वीरें आप देख रहे हैं, पुनिया से निर्दली विधायक भी, निर्दली उ पुलिस की इस कारवाई को राजनितिक साजिश बताया है, जबकि पुलिस का ये दावा है कि पपु यादव बिना पर्मिशन के प्रचार गाड़ियों को लेकर उनका इस्तमाल कर रहे थे पता नहीं, हम तो छेत में थे एद और सरूर वाले में, आप लोग ने देखा होगा है, अभी जानकारी मिली कि पुलिस फोर्स यहां आईवा है, और गारी को कह रहा था जबरदस्तिया लगा हुआ है महाधेव का, गारी जो पर्मिशन है कुछ गारियों की जो निकली, इस के बाद यही तो खारणामे और खास तोर पर मैं पहले भी का हूँ, और मैं चुनो आयोक से की आगरा करूँगा कि इस तरह के रवये से, जो जिसका मुझे पहले भी संका थी, कि जो मानसिक्ता बनी है जैसे दिली में EDCBI की मानसिक्ता होती है, वैसे चुनो भर ये लोग ज है वो रस्ती सहब से, किसी भी परकरिया के पहले आपका ओडर होना बहुत हावच सकते है जाच किया जा रहा है कि गाड़ी में परमिशन है कि नहीं है, काड़ज की जाच किया जा रहा है, कि ये गाड़ी रोड पर था तो परमिशन के लिए गया था, इन्होंने बताया कि बिहार के पुर्णिया में निर्दली उमीद्वार पपो याधव की पुलिस अधिकारिकों से अचानक बहुत चुरू हो गई पुलिस की एक टीम वहां पपो याधव की गाड़ियों की जांच के लिए पहुंची लिकिन पपु यादव जांच अधिकारियों के साथ उलज गए अधिकारी ने सपाई देने की कोशिश भी की लेकिन पपु यादव के तेवर तलक हो गए अधिकारी लिखेत आदेश नहीं दिखा पाया जिसके बाद पपु यादव का गुसा बढ़ गया लेकिन विवाद बढ़ता चला गए पपू यादव के स्टाफ ने भी अधिकारियों से बहस की कोशिश की पुलिस की टीम को पपू यादव के प्रचार में लगी गाड़ियों की गिनिती का काम दिया गया था आरोपों के मताबिक जितनी गाड़ियों की जानकारी चुनाव अधिकारियों को दी गई थी पपू यादव उससे जादा गाड़ियों का इस्तमाल कर रहे थी इसकी जान शुरू होते ही हंगामा खड़ा हो गया पपू यादव का स्टाफ ही नहीं बलकि उनके समर्थक भी बड़ी संख्या में वहां जुट गए बारी हंगामे के बीच पुलिस वाले भी अपने काम में लगे रहे जानस के बाद पपू यादव की एक गाड़ी को पुलिस की टीम ने जब कर लिया बिहार में मचली के बाद संत्रे पर सियासी पारा चड़ गया क्योंकि आरजडी नेता तेजस्वी आदव ने संत्रा खाने वाला वीडियो शेयर कर दिया और संत्रे के रंग का जिक्र करते हुए बीजेपी पर तंस कसा इस वीडियो में महागटबंधन में उनके सयोगी और वियाइपी पार्टी के चीफ मुकेश सहनी फिर नज़र आए एक दिन पहले तेजस्वी के मचली खाने वाले वीडियो में भी मुकेश सहनी उनके साथ दिखे थे मुकेर सेनी ने संत्रा खाने के बहाने पिछड़ा कार्ड भी खेल दिया इसके बाद तेजस्वी ने वीडियो में बताया है कि उन्हें ये संत्रे बिहार के जमूई के लोगों ने दिया तेजस्वी और मुकेर सेनी का ये नया वीडियो ठीक उसी तरह बनाया गया जैसा एक दिन पहले आया मचली खाने का वीडियो था फर्क पस इतना था कि पहले वीडियो में दोनों ने ता बिहारी स्टाइल में मचली, रोटी, मिर्ची और प्यास खा रहे थे उनके पास पीने के लिए सत्तू, बेल का जूस और मठा थे और दूसरे वीडियो में उनके पास खाने के लिए केवल संत्रे थे लोकसभा चुनाओं की वोटिंग से पहले कॉंग्रिस के लिए नई मुश्किल खड़ी हो गई है क्यूंकि इस बार्ग टिकेट बटवारे को लेकर माराश्ट कॉंग्रिस और मुंबई कॉंग्रिस के बीच ठन गई है और इस मामले में मुंबई कॉंग्रिस अध्यक्ष वर्शाग आईकवार ने हाइकमाच से माराश्ट कॉंग्रिस अध्यक्ष नाना पटोले की शिकायत भी की है लेकिन क्योंकि चर्चा नहीं हुई और इसी वज़ा से अब नराजगी साफ जाहिर है तो महाराष्ट कॉंग्रिस अध्यक्ष नाना पटोले की शिकायत यहाँ पर बर्शा गायकवार की ओर से की गई है जिसके बाद अब उनकी जो नाराजगी है वो साफ जाहिर होती हुई नजर आ रही है जिसको लेकर बयान बाजी भी अब कॉंग्रिस के अंदर शुरू हो गई है और इतकरार आकर कब खत्म होगी क्योंकि लोगसबा चिनाओ करीब हैं अब भी सीट शेरिंग जो कॉंग्रिस के अंदर हो जानी चाहिए थी माराश्ट के अंदर वो अभी तय नहीं हो पाई है और इसे में तमाम जो बयान बाजी है और नाराजगी है अब धीरे धीरे वो उपर दिखने लगी है तो लोगसबा चिनाओ की वोटिंग से पहले कॉंग्रेस के लिए ये नई मुश्किल है और क्योंकि इस बार टिकेट बटवारे को लेकर माराश्ट कॉंग्रेस और मुंबाई कॉंग्रेस के बीच ठन गई है और इस मामली में मुंबाई कॉंग्रेस अध्यक्ष वर्षा गायकवार ने हाई कमान से महराश्ट कॉंग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले की शिकायत दीकी और अपनी शिकायत को लेकर मुंबाई कॉंग्रेस के नेता अच दिल्ली पहुंचेंगे मुंबई कॉंग्रिस की अध्यक्ष वर्षा गायकवार के साथ कई नेता दिल्ली में पाटी आला कमान से मुलाकात करेंगे इस दौरान मुंबई में कॉंग्रिस को तीन सीटें दिये जाने के मुद्दे पर भी चर्चा होगी क्योंकि ये चर्चा पहले नहीं हो पाई थी और इसलिए अब ये अनुमान लगाया जा रहा है कि जब ये मीटिंग होगी तो उसमें अपनी बाते वर्षा गायकवार की ओर से रखी जाएंगी ताकि मुंबे कॉंग्रिस को भी कुछ सीटें वहाँ पर दी जाए क्योंकि खुद वर्षा गायकवार चुनाव लड़ना चाहती है और सांगली सीट को लेकर फिलहाल क्या स्थिती है वो भी आपको समझना जरूरी है क्योंकि इसको लेकर भी दाव पेज लगातार कॉंग्रिस के अंदर फंसा हुआ है सांगली सीट शिफसेना UBT के खाते में गई और लेकिन कॉंग्रिस नेता अब भी सांगली पर लगातार दावा कर रहे हैं और इसलिए ये पेज फंस रहा है कॉंग्रिस के स्थानी नेता विशाल पाटिल को उमीदवार बनाना चाहते है लेकिन शिफसेना अपनी उमीदवारी को लेकर यहां लगातार अड़ी हुई है और इन सब के बीच कॉंग्रिस के स्थानी नेताओं का विरोध जारी है और अब खबर है कि कॉंग्रेस के विशाल पार्टल जो हैं वो अब प्रकाश आम्बेगर की पार्टी वी बिये से चुनाव लड़ने की तैयारी में है उत्तरप्रदेश के सुल्तानपूर में समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार भीम निशाद का नोटों की गड़ियों के साथ एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया उस वीडियो में वो अपनी ही पार्टी के एक विधायक को नोटों की गड़ी थमाने की कोशिश करते दिखाई दिये लेकिन उस विधायक ने कैमरे के सामने नोटों की गड़ीयां लेने से मना कर दिया ये वीडियो सुल्टानपुर में समाजवादी पार्टी के अफिस के उध्धाटन के दौरान का बताया गया सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे इस वीडियो में सुल्तानपुर लोकसभा सीट से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार भीम निशाद अपने समर्थकों से गेरे दिखाई दिये। जैसे ही उनके हाथों में पैसों की गट्डियां आई उन्होंने वो पैसे ताहिर खान की तरफ बढ़ा दी। लेकिन ताहिर खान ने नोटों के बंडल लेने से इंकार कर दिया। हालनकि बाद में समाजवादी पार्टी ने लोगों के बीच पैसे बांटने की बातों से साफ मना कर दिया। पार्टी के विधायक दायर खान ने दावा किया कि ये पैसा चंदे के तहट जमा किया गया था और वही पैसा भीम निशाद उन्हें रखने के लिए दे रहे थे। और प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी पर दिये गए मीशा भारती के विवादास पत बयान पर सियासी घमा सालमा चा हुआ है। ये ऐसी बयान बाजी कर रहे हैं। उन्हेंने का कि जो लोग खुद बेल पर हैं वो आज मोधी जी को गाली दे रहे हैं। चरम सीवा पर हैं। अभी जिसने 23 साल तक सबसे सर्वोट पत पर रहकर के बारा साल से जादा चीफनिस्टर और अब दस साल से जादा प्रदानमंत्री के रूप में। जोदी जी ने देश के प्रघाम प्रशासक के रूप में काम किया और एक भी दाग नहीं है। तो मिसा भारती बोलती है मैं चुराओं के बाद जेल में भेड़े। ऐसा फ्रस्टेशन ऐसा निराशा ऐसी निराशा आप बताईए मैं फिर से बोलता हूँ। लालू सेहत के कारण बेल पर है कि नहीं है। चारा घोटाले में इनवाळड है कि नहीं है। और लोगों से मीसा भारती पर अंजाम है कि नहीं है। जो खुद बेल पर हो, जिनसे खुद पोच्ता छो रही हो, वो आज मोदी जी को गाली दे रहे हैं। दरसल लालुयादव की बेटी और आर्जेडी उमीदवार मीशा भारती ने प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी पर विवादास पत बयान दिया था। उन्हें एक चुनावी कारिक्रम में कहा था कि हम सत्ता में आये को प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जेल जाएंगे। आर्जेडी ने मीशा भारती को पाटली पुत्र लोकसवा सीट से उमीदवार बनाया है और अब उनका ये विवादास पत बयान सामने आया जिसके बाद से वो लगातार घिरती हुई जा रही है और बीज़पी ने अपना पलटवार भी उन पर किया है सत्ता में आये तो ज आये दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में में एमस्ती लागू करने की बात कर देंगो तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मांगने गये थे काहें ने परिवार वाद पे बूले है वो बंद हो गया प्रधान मंतरी जी का इलेक्ष्वाल पॉन से वा पार्ति के बयान आज जेडी की प्रतिक्रिया अब सामने आई है उन्होंने इसे बेफजूल का मुद्दा बताया तो चिराग पास्वान ने बदले की भावना से दिया गया बयान बता दिया प्रधान मंतरी तो बताएं बिहार की लिए वो क्या करेंगे पांक साल के इस पे बात हो ली चाहिए यह विंडिक्टिव पॉलिटिक्स है यह बदले की बावना अगर का आपके पास कोई आरोप है आप आरोप लगाई है ना 2004 का समय ऐसा था यूपिया की सरकार का जब एक के बाद एक घोटाले हम लोगों ने देखे थे और जितनी भी कारवाई हुई है उन घोटालों के आधार पर यह बिटारी है और निराश्णा में उनने इसे हताशा बता दिया पत्ति कहां से आया जवाब देने के बजाए जो इमंदारी के साथ 140 करोड जंता जो महाभारती का संता ने उसको अपना पड़िवार मानता है और जिसके इमंदारी पर कोई ताग ने लगा है आप उसको जील मेज़ दिजिए गा ये सपना भूल जाईए ये जंगल राज को गुंडाराज में तबदिल करना चाहते थे गुंडाराज में तबदिल देश के प्रदान मंती नरंद मोधी जी नहीं होने दिया है जब कश्मीर के उदंपूर में पीम मोदी की आज विशाल रैली होने वाली है और आज सुबा दस बजे उदंपूर में विजय शंकनाद रैली होगी वही राजस्थान के बाडमेर में भी पीम नरेंद्र मोदी रैली करने वाले हैं बाड मेर, जैसल मेर, लोकसवा सीट से बीजेपी के कैलाश चौधरी उमीदवार है वहीं शाम साड़े तीन बजे पीम मोदी दौसा भी जाएंगे और वहाँ पीम नरेंद्र मोदी रोडशो करेंगे तो प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी की विशाल जनसवा होगी शुरुबात इसकी आज जमु कश्मीर से करेंगे प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जहां उधंपुर में वो विशाल रैली करने वाले हैं और आज सुबा दस बजे का समय निर्धारित किया गया है विशे शंकनाज रैली नाम दिया गया है इस रैली को और उसके बाद आगे बढ़ेंगे राजस्थान की ओर राजस्थान में बाड मेर की ओर जाएंगे और वहाँ पर एक रैली को सम्भोदुत करेंगे प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी इसके अलावा बाड मेल और जैसर मेर लोकसवा सीट से बीजेपी के कैलाज चौधरी उमीदवार हैं और उनी के समर्थर में उनकी ओर से एक रैली की जाएगी और शाम साधे तीन बजे पी-एम नरेंद्र मोदी दौसा भी जाएंगे प्रोड शो होगा यूपी के कानपूर में समाजवादी पार्टी के विधायक अमित बाजपई की वहां के पुलिस वालों से थीखी बहस हो गई उन्होंने आरोप लगाया कि पुलिस वालों ने इसके मौके पर नमाज पढ़ रहे लोगों के साथ बत्तमीजी की और जब इ इस बहस के दोरान वो कभी टेबल पर हाथ पटकते दिखे तो कभी उन्होंने घुस्से में पुलिस अधिकारी को उंगली दिखाते हुए हद में रहने की चेताबनी भी दी जब पुलिस वाले समराट विकास यादव को छोड़ने के लिए राजी नहीं हुए तो समाजवादी पार्टी के वो सभी कारे करता खुद को भी गिरफतार करने की मांग करने लगे पुलिस के मताबिक समाजवादी पार्टी के जिस समराट विकास यादव को गिरफतार किया गया उन्होंने माहौल बिगाड़ने की कोशिश की थी उन पर ईद के मौके पर लोगों को बढ़काने क्या रोप लगे पुलिस ने दावा किया कि इसी वज़य से उन्हें हिरासत मिलीा गया पुलिस के मताबिक कानबुर के शाही एदगह में ईद के जश्म के धरान समराद विकास यादव ने लसी बांटने के लिए एक स्टौल लगा दिया था जब कि उन्हें इस बात की इजाज़त नहीं मिली थी पुलिस के मुताबिक जब उन्हें रोका गया तो वो ईदगाह के दर्वाजे पर ही धरने पर बैठ गया इससे आने जाने का रास्ता जाम हो गया इसके लाबा वहां पहुंचे कई और लोगों को भी जान बूच कर परिशान किया गया मैदान के अंदर नमाजीयों को पुलिस बत्तमीजी से ख़देर रही थी पताया गया कि इसके बाद पहले तो समाजवादी पार्टी के कारिकर्ताओं ने उसी इदगाह के बाहर नारेवाजी की और फिर विरोज जताने के लिए ठाने पहुंच गए करेंगे बारी तादात में दीजेपी कारिकर्ता और लोग इस रैलि में सिरकत करेंगे रैली की पूरी तयारियां कर ली गई है रैली के मद्दे नजर आज शाम पाच बजे तक नो फ्लाइंग जोन रहेगा और ऐसे में सुरक्षा के कड़े इंतिजाम किये गए हैं आपको बता दे उधमपुर से जीतेंदर सिंग को उमीदवार बनाया गया है जो इससे पहले भी दो बार चुनावी मैदान में रह चुके हैं बीजेपी की ओर से और अब उनको तीसरी ब पर अब यहां पर प्रत्याशी बनाया गया है और ऐसे में आव देखना होगा कि जनता तक नरेंद्र मोदी की आवाज पहुँंचती है या पिर नहीं क्योंकि विशाल रैली यहां पर होने वाली है और अब यह देखा जाना चाहिए कि ये चुनावी रैली के मद्दे नज दूसरी बार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उधंपुर जाएंगे से पहले साल 2014 में भी वो गए थे और अब ये दूसरी बार होगा अला कि अगर वैसे देखा जाए तो तीसरी बार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उधंपुर में कदम रखेंगे और ऐसे में कई सारी दिवस्थाइं वहाँ पर की गई है, डॉक्टर जीते इंद्र सिंग को प्रत्याशी बना गया है और इससे पहले भी वो चुनाव वहाँ पर जीच चुके थे और एक बार फिर से वहाँ से ताल ठोक रहे हैं लोक्सभा चुनाव 24 के लिए दोर शोर से चुनाव पर चार हो रहा है, राजस्थान की बार्मेर में पियम मोदी रैली करने वाले हैं शाम साड़े तीन बजे पीएम मोधी दौसा भी जाएंगे और वहाँ पीएम मोधी का एक रोडशो होगा और उस रोडशो में भी वो तस्वीर हम आपको उस वक्त की दिखाएंगे लेकिन फिलाल आपको बता दें सबसे पहला कारकम उनका जम्मू कश्मीर का होगा आज का प प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी के ओर से एक रोडशो किया जाना है तो लोगसुबा चिनाओं की तैयारी में पूरदोर तरीके से भी जपी लगी हुई है और तमाम जो प्रत्याशी हैं उनके लिए खुद चिनाओ प्रचार के लिए मैदान में उतरे हुए हैं इस वक्त कई सारी रैलियां कर चुके हैं दक्षन भारत हो उत्तर भारत हो पूर्व हो या फिर इसके अलावा पश्चिम हो हर जगा को साधना चाते हैं हर चुनावी रैली को साधना चाते हैं जनता के बीच तक पहुंचना चाते हैं और इसी वज़े से एक दिन में दो से तीन रैलिया लगातार उनकी ओर से की जा रही हैं हर दिन वो चिनावी रैलियां कर रहे हैं और जनता के बीच पहुंच रहे हैं प्रत्याशियों के लिए वोट भी मांग रहे हैं और आज ऐसे में सबसे पहले 10 बजे ओ जम्मू कश्मीर जाएंगे जम्मू कश्मीर के बाद फिर वो मंत्री ने उसी सवाल का जवाब दिया और कच्चा तीवो दुवीब के मुद्धे पर कॉंग्रेस को खरी-खरी सुना दी दिग्विजे सिंग के एक दिन पहले आये बयान की वज़े से भढ़के और उन्होंने कॉंग्रेस की पुरानी सरकारों के फैसलों पर उंगली उठ एक दिन पहले दिग्विजे सिंग ने कच्चा तीवो के मुद्धे पर बयान दिया था और वहां की आबादी की बात करते हुए सवाल पूछा था वहां के उस द्वीब पे कोई रहता है क्या पुछ दिन पहले आरोप लगाया था कि 1974 में कॉंग्रेस की सरकार ने कच्चा तीवो द्वीब को श्रिलंका को सौंपिया था जबकि ये द्वीब भारत का इस्सा था पूरु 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 पू की राष्टपती ने एक समझोता किया था और उसके तहट कच्चा तीवु दूइब को श्रिलंका को अपचारिक रूप से सौंप दिया गया था यह यूं कहें कि सरकार का कहना है कि 1974 में इंदरा गांधी की सरकार ने इस दूइब को श्रिलंका को गिफ्ट कर दिया था प्रध प्रधान मंतरी ने तीखी आलोचना की प्रधान मंतरी ने दियाने धिमारन के बयान के जवाब में परिवारवाद का मुद्दा उठाया और आरोब लगाया कि परिवारवाद की राजनीती करने वाले युवाओं को आगे नहीं बढ़ने देना चाहते है और उनका होसला त प्रधान मंतरी ने मारन के बयान के जवाब में परिवारवाद का मुद्दा उठाया तो के अनमलाई ने भी कुछ इसी अंदाज में अपने उपर हुए हमले का जवाब दिया यानि देया नेधी मारन का बयान आते ही बीजेपी ने तमिलनाड की सियासत में फलफूल रहे राजनीतिक परिवारों को घेर लिया क्योंकि तमिलनाड बीजेपी के अध्यक्ष के अनमलाई का किसी सियासी परिवार से ताल्लुक नहीं है वो पहले एक पुलिस अधिकारी थे और 2020 में वो बीजेपी का हिस्सा बन गये थे और इसके 9 महिने बाद ही 2021 में उन्हें तमिलनाड बीजेपी का अध्यक्ष बना दिया गया थे उन्होंने 2021 में विधान सभा चुनाव भी लड़ा था लेकिन वो हार गय थे लेकिन पिछले कुछ सालों में उन्होंने तमिलनाड बीजेपी को मजबूत करने में खुब पसीना बहाया और कहते हैं कि पुधान मंतरी उन पर भरोसा करते हैं इसलिए बीजेपी ने तमिलनाड में अन्ना मलाई के दम पर चुनाव में उतरने का फैसला किया अन्नमलाई खुद तमिलनाड के कोईमतूर से चुनाव लड़ रहे हैं। विधान मंत्री ने तमिलनाड में अपने चुनाव अभ्यान का आगाज भी वहीं से किया था। जिनके नाम में राम है, वो सनतन के जब अपमान हो रहा था तो हमको ये कहा गया कि आप छुप रही है। बीजेपी में शामिल हो गय था। और इसके लिए उन्होंने भी कॉंग्रेस माहसेचिव जैराम रमेश को ही जिम्मेदा ठहरा था। बुतपूर्व केंदरिये मंत्रियों के पीए आज कॉंग्रेस चला रहे हैं, जिन्होंने कभी क्लास के मॉनिटर का चुनाव नहीं लड़ा है। इतना ही नहीं दोनों नेताओं ने कॉंग्रेस पर विचार धारा से बठकने का भी आरोप लगाया। पुलिस के साथ ही रहना है। कभी साथ, कभी बिच्चू, कभी क्या, कभी क्या। पुनिया के निर्दली पृत्याशी पपुयादव के कारले में पुलिस ने की चापे मारी पुलिस ने दीजे प्रचार गाड़ी को जब्त किया। रक्षा मंत्री राजनाद सिंग ने की आतंगबाद से ने पटने के लिए पाकिस्तान को मदद की पेशकर्ष कहा। अगर पाकिस्तान आसमर्थ है तो भारत आतंगबाद पर काबू पाने में कर सकता है मदद। पाकिस्तान को लगता है कि वह आतंगबाद पर काबू पाने में और समर्थ हैं तो भारत का सही योग प्राप्त करें। महाकोश कच्ची घानी सरसुतेल और रिफाइंट सोयबी नॉयल चुनो सही। और एलेक्शन ब्रेकिंग में आप बात हैदरबाद की हैदरबाद में AIMIM के बीच समझोता हो गया। कॉंग्रेस पार्टी ने हैदरबाद में अपना उमीदवार नहीं उतारने का फैसला किया है। इसका दावा कॉंग्रेस नेता मौमद फिरोज ने किया है। हैदरबाद लोगसवा सीट से असुदुद्दीन ओवैसी चनाव लड़ेंगे और इस सीट से कॉंग्रेस पार्टी उमीदवार नहीं उतारेगी। बीजेपी ने ओवैसी के खिलाफ माधवी लता को टिकेट दिया है। तो सियासी राने बढ़ता जा रहा है है हैदराबाद में भी लेकिन यहाँ पर ओवैसी की पार्टी AIMIM और कॉंग्रेस की बीच बात बनती हुई दिख रही है। और अब सीधे-सीधे यहाँ पर कॉंग्रेस की ओर से कह दिया गया है कि वो अपना उमीदवार नहीं उतारेंगे और असुदुदीन ओवैसी को अपना पूरा समख्थन देंगे। अलाकि BJP की ओर से माधवी लता को टिकेट दिया गया है जिसके बाद से उनका नाम भी चर्चा में है। कॉंग्रेस और ब्रस तीनों मिले हुए हैं और ये हिंदू के खिलाफ काम करते हैं। हो और ब्रस पार्टि ओर तीनों एकी पाइए हैं एकी ग्रूप है तीनों का डी अन्या एक यह हैं। तीनों मिलके काम करते हैं। तीनों मिलके पुराने शेर के हिंदू हों के किलाफ बात करते हैं। हिंदू हों का अलगालग 100 सा 32 स्लम्स खाली करवाते हैं मज़िस पार्टी। के ज़ último के सब्द करते हैं . आप्टि अप्रेल को पहले चरण के मतदान में उत्राखन की पाँट सभान सीटू पर एक साथ कोडिक अटू होनी हैं। बौड़ी गड़वाल लोकसवा सीट पर बीज़पी के अनिल बलूनी मेदान में हैं। उन्हेंने News18 इंडिया से खास बाचीट में उत्राकंड की पांच की पांच लोकसवा सीट जीतने का दावा किया है। साथी अनिल बलूनी ने कॉंग्रिस पर निशाना साधा, उन्हें कहा कि इस बार तेरा राज्यू में कॉंग्रिस एक भी सीट नहीं जीतने वाली, पिछले एक महिने में करीब 6,000 लोग बीज़पी में शामिल हुए हैं। पांच लोकसवा सीट जीतने का बड़ा दावा किया है। प्रधान मंत्री जी के है, वो हर आदमी करीब है, जो महनत करता है, जो इमानदारी से काम करता है, जो परिश्रम के प्राकाष्टा करता है। जो भी कारे करता, पार्टी को, समाथ को बड़ाने के लिए काम करता है, वो सब उनके नत्री है। प्रधान मंत्री जी तक को अपना भाशन रोके उनको रिक्वेस्ट करना पड़ा, अरे भाई आप लोग शांत रहों में बोलने तो दोगे। उत्राखंड बहुत लॉयल है प्रधान मंत्री के लिए, बहुत पाफुल है। देखे यह इसको आप ऐसे अगर देखेंगे, यह टूवे है, वन वे नहीं है। प्रधान मंत्री जी उत्राखंड के लोगों को भद क्यार करते हैं। और उत्तरा खंड के लोग भी प्रधानबंति जी से उतना ही प्यार करते हैं जीDEm and चद Georgia अ wij сюда कैश्म 90 के लोगों के साथ को उत्तरा खंड का लोगों का इक पुरह में बहुत पुराना वो aufधान मंत्री जी नहीं थे जब talking निश्टे दर पर पतान मंतरी जिए लगाओ यहां कि लोगों की लूपावीर है पतान मंतरी कहते हैं उत्राइखण में 500 सीटे या आपके बार 400 पार तो कई विपक्ष कहता है कि कहां सी इतनी सीटे में है गड़वाल लोग सभा में हम लोग 5,000 से अधिक फुश्चता उच्छ भी हो गया हो से अधिक लोग जो कांग्रेस के थे वह भारतिमता पार्टी में शामिल हो गया है उत्रा खंड में 15,000 कांग्रेस की कारेकरता वीजेपी में अभी तक सामिल हो चुके तो विपक्ष बचागा है पहली बार दूसरी बात चार सो पार पर अपने सवाल उठाए मीडिया और बाकी लोग विपक्ष जो है वो तीन सो पर भी सवाल उठाता है तो हमारा ट्रेक रिकॉर्ड ऐसे हैं अब चिंता बत कि चार सो पार होके रहेगा तो चार सो पार मैंने जी एक और सव बढ़ाने के लिए आपसे बड़ी उमीदिया है तो अब भाईश्य में क्या भूमिका देखने जब सारे लोग यहां पर आपको इतना मानते ही ता प्यार करते हैं आपके काम की इज़त करते हैं तो देखें यह उत्तराखण में विकास हम लोगों को करने का हमारा लक्ष है और जो भारत सरकार में क्योंकि मैं केंद्रे बीजेपी में मेरा मैं पतादिकारी हूं और इस कारण से सबी लोगों से मेरे बहुती मदूर संबंद हैं अगर मेरे संबंद उत्राखण के विकास में काम आएं उत्राखण के जनकल लियान में काम आएं उत्राखण की समस्या कि मेरे संबन्द अगर राज्य के लिए काम आ रहे तो बहुत अच्छी बाते मिलें तो तीन में मुझे याद है आपको टिकेट मिला था लेकिन आपके जो कई तथा कती सुप्चिंदिकों की कमी नहीं रहती है कभी भी तो जो हम लोगों ने देखा है क्योंकि आपका केरियर हम लोग भी साथ साथ काफी दिनों से देखते हूं बड़े है दो जाथ तीन में लेकिन आप जो आपका जुझारू जो आपका नेचर था उसने उन्हें जड़ाया था जब सुप्रीम कोट जाकर उस चुनाव को आपने नर इंवाइड कर आया था वो जुझारू निल बाल जाए उसके बाद सुप्रीम कोट में भारत के चीफ जर्सिस ने उस चुनाव को रद किया है फिर दोजार पांच में में दुबारा रदा तो मैंने मैं अपनी चीजों में काम करने जुझारू रहता हूं और मैं सुप्रीम कोट तक छोड़ा निए भारत के चीफ जसिस की क तो मेरे साथ चलता है और मैं इसी के लिए बना हूं इसलिए कोई दिक्कत नहीं है अने बालो नीज से अब गड़वाल की जनता क्या उमीद करें मैं निष्च्च्छ तौर पर बहुत कुछ चीजे मेरे मैं प्लैनिंग में आने वाले समय में अंटराखंड में गड़वाल में प्लायन रोखने के लिए विखिल महाईयुद की शुरुवाद करने वाला और निष्च्च्ट तौर पर मान के चरिये कि इस पलायन को दो काम सब करूंगा और भगवाने चाहत तो में सफल भी होंगा इसके साकारात्म प्रणाम आपको कुछ दिनों में देखने लगा है हम लोग उम्मीद करें कि गड़वाल उत्राखंड की पांच की पांच ब्रधान मंत्री मोधी को आप लोग इन तोफ़े में देंगे इस बार बीजेपी के पांच की पांच की पांच तेह हैं ऐसे ग्यारा प्रदेश है शायद इसक्त जा कांग्रेश सुन्य पर है जिसमें उत्राखंड हिमाचल हर्याना दिल्भी राजस्तान मत्यप्रदेश गुजरात बहुत पर ज़्यादा स्टीटेश आप मान के चलिए इस बार वो ग्यारा इस राज्जी जो है वो तेरह होने अगाल में अधिरंजन चौदरी जीते तो जो इस बार उसीट भी चले जाएगी उडिसा में भी एक सीट ने लगी तो एससे बार तेरह चौदा राज्य हो जाएगी यह कांग्रेश सुन्य पर होगी लोग जानते हैं कि अपना वोट खराब ने करता हैं सब जानते हैं पू कि भारत सरकार का कोई भी बड़ा अत्मी कोई भी बड़ा मंत्र हर आदमी हर मंत्री उत्राखंट के गड़वाल के हर देरी पर खड़ा रहेगा दर्वाजे पर खड़ा रहेगा इस गड़वाल के विकास के लिए भारत सरकार का कोई मंत्रियां हर वक्त रेडी रहेगा यह पॉडी में अपने जन संपर का भियान के दौरान बीजेपी उमीदवार अनिल बलूनी ने नियूज 18 इंडिया के माइक पर एक बच्चे का इंटर्व्यू लिया के इंटर आउप्टिंगाने जाएंगे बिल्कुल अभी राफ्टिंग नहीं है नाई मैंने कभी नीकर पार मंपा ने किया थैंट आपको उत्राखंड कैसा लगता है अच्छा लगता है इफक्र जलाख सब्सक्राइब कर एक दोशन पोड़ार का समय को दो बशुच्छा क्य पश्चि मंगाल के हुगली में खाना कुल विधान सभाक शेतर से बीजेपी विधायक सुषांद घोष पर एक सरकारी कर्मचारी के साथ मार्पीट करने का आरोप लग गया पताया कि पीने के पानी की सप्लाई को लेकर सुषांद घोष उस सरकारी कर्मचारी पर भढ़क गय और आरोप है कि उन्होंने सरे आम उसे थपड जड़ दिया इसका एक वीडियो भी सामने आया उसमें सुषांद घोष उस सरकारी कर्मचारी से बहस करते और उसे चांटा मारते दिखाई दिये सरकारी कर्मचारी का नाम अरिंदम भौमिक बताए गया जानकारी के मुताबि में पीने के पानी की सप्लाई को लेकर अरिंदम की उनसे बहस हुई थे मारपीट से पहले का जो वीडियो सामने आया उसमें सडक के किनारे कुछ लोग बादचीत करते दिखाई दिये तभी वहाँ पीजेपी विधायक सुषान घोष अपने समर्थकों के साथ पहुँच गये पहले वो एक दूसरे कर्मचारी को टांटते दिखे इसके बाद वो नीले रंग की टीशर्ट पहने अरिंदम से उलज गये और उसे थपड मार दिये विधायक के थपड मारने के बाद उनके समर्थक भी अरिंदम से मार पीट की कोशिश करते दिखाई दिये तभी सुषान घोष की नजरें वहां लगे CCTV कैमरे पर पड़ी कैमरे को देखते ही वो अपने समर्थकों को रोकने में जुट गए कुछ देड़ तक वहां हंगामा होता रहा हाला कि बाद में सुषान घोष और उनके समर्थक दूसरे सरकारी कर्मचारी को धक्का देकर वहां से ले जाते नजर आए पश्यमंगा की मुख्यमंत्री ममता बनर जी को गुरुवार को जलपाई गुडी में अजीब स्तिती का सामना करना पड़ा ममता बनर जी के काफिले के सामने जैश्री राम किनारे लगे जैसे ही उनका काफिला चालसा इलाके पहुंचा वहां मौजूद बीजेपी कारकरताओं ने जैश्री राम किनारे लगाने शुरू कर दिये अलाकि इस घटना पर ममता बनर जी ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी चालसा इलाके में बीजेपी उमीदवार के समंतर में बीजेपी की रोड मीटिंग चल रही थी और इसी दोरान वहां से मुख्यमंतरी का काफिला घुजरता हुआ दिखा तो बीजेपी कारकरताओं ने जैश्री राम की नारे लगाने शुरू कर दिये मुख्यमंतरी का काफिला वहां पर कुछ सेकेंड के लिए रुका लेकिन बिना कुछ कहे फिर आगे निकल गया और बंगार में बीजेपी नेता सुवेंदो अधिकारी ने टीमसी विधायक हमिदुल रहमान का एक वीडियो सोचल मीडिया प्लाटफरम एक्सपर जारी किया इसमें टीमसी विधायक हमिदुल रहमान लोगों को धंकाते हुए दिखाई दे रहे हैं इस वीडियो में हमिदुल रह्मान लोगों से कह रहे हैं कि चुनाव खत्म होने के बाद केंद्री बल यहां से चला जाएगा उसके बाद उनकी पुलिस के साथ लोगों को रहना होगा इसलिए वो अपना वोट बरबाद मत करे अब बंगाल बीजेपी ने इस वीडियो के आधार पर चुनाव आयोग से हमिदुल रह्मान के खलाफ कारवाई की मांग की है उत्तर दिनाजपूर के चोपडा से हमिदुल रह्मान विधाख है और 2022 में विधान सिबा चुनाव के दौरान भी इनके विवादास पत बयान ने खुब तूल पकड़ा था चैन्डेल गॉंवेंडल फौर्स है फार्त पर्जूनते ठाकवे त्यार पर अम आधार एट-फौर्स होंग से हमिदुल निहोग तुकर उत्तरी त्यारख है और बीजेपी नेता सुवेंदू अधिकारी ने टीमसी विदायक हमिदुल रहमान का विडियो पोस्ट करते हुए सोचिल मीडिया प्लाटवाम एक्स पर लिखा कि चोपडा से टीमसी विदायक हमिदुल रहमान अपने खलाब दर्ज आपराधे कमामलों के लिए जाने जाते आगे वो लिखते हैं कि उनका आदेश साफ है एक बार चुनाव खत्म हो जाने की बाद केंद्री बल चले जाएंगे और एक मात्र बल जो रहेगा वो उनका टीमसी का है मतदाताओं और वेपक्षी पार्टी के कारेकरताओं को उनसे निपटना होगा आगे सुवेंदू अ अश्वनी चौबे ने बगावत के संकेत दे दिये बकसर में कारेकरम के दोरान उन्होंने अपने समर्थकों को भरुसा देते हुए दावा किया कि बकसर में वो ही रहेंगे इस दोरान अश्वनी चौबे ने अपने खिलाफ शडियंत्र होने की आशंका भी जता दी और चितावनी में दे दी कि उनके खिलाफ शडियंतर करने वालों का परदाफास चुनाव के बाद हो बकसर लोकसबा सीट पर बीजेपी की तरफ से 2014 और 2019 का चुनाव जीतने वाले अश्वनी चौबे ने टिकेट कटने पर हैरानी जताई उन्होंने अपने समर्थकों को भरोसा दिया कि वो बकसर में ही रहेंगे बकसर में माली रहूँगा अश्वनी चौबे की जगा गोपाल गंज के रहने वाले मिथलेश तिवारी को मैदान में उतार दिया लेकिन टिकेट कटने के बाद से अश्वनी चौबे का दर्द बार बार सामने आ रहा है दो दिन पहले पटना पहुंचने पर भी उन्होंने टिकेट नहीं मिलने पर अपना दर्द बया किया था लेकिन बकसर में अपने समर्थकों के बीच तो उन्होंने पूरी तरह बगावत के संकेत दे दिए। बकसर में एक जून को साथ में यानी आखरी चरण में वोटिंग होगी। लेकिन अश्विनी चौबे की बगावत की अटकलों से वहां का सियासी तापमान बढ़ गया। प्यम्सी मले अमिदुल रह्मान की वोटर को धमकी कहा केंद्री सुरक्षा बल चुनाओं के बाद चले जाएंगे। उसके बाद सबको हमारी पुलिस के साथ ही रहना है। पुनिया के निर्दली प्रत्याशी पपु यादव के कारले में पुलिस ने की चापे मारी पुलिस ने डीजे पर चार गाड़ी को जब्त किया। महाकोश, कच्ची घानी सरसु तेल और रिफाइंट सोयाबी नॉयल चुनो सही। मैदान के अंदर नमाजीयों को पुलिस बत्तमीजी से ख़देर रही थी। बताया गया कि इसके बाद पहले तो समाजबादी पार्टी के कारकरताओं ने उसी इदगा के बाहर नारेबाजी की और फिर विरोज जताने के लिए ठाने पहुँच गए। उदर दिल्ली शराब गोटाला मामले में बीरेस नेता के कविता की मुश्किले और बढ़ गई। दिल्ली शराब गोटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में एडी के बाद बीरेस नेता के कविता को सीबी आई ने गिरफतार कर लिया। उनकी गिरफतारी तिहार जेल से हुई जहां वो पिछले कई दिनों से नियाई किरासत में है। इस मामले में सीबी आई ने पिछले अफते उन से चे घंटे पूश्ताज भी की थी। खबरे की जाज एजनसी सुबएक के कविता को कोट में पेश कर सकती है। पश्यमंगाल में संदेश खाली मामले की जांच कर रही सीबी आई ने शिकायतों को दर्ज करवाने के लिए एक इमेल आईडी जारी कर दी। इसके साथ ही पीडितों से अपील की गई वो बिना डरे इस इमेल पर अपनी शिकायत दर्ज करा है। उजएन के महाकाल मंदर परिसर में खुदाई में मिला एक हजार साल पुराना मंदर जुलाई में पूरी तरह बन कर तयार हो जाएगा। बतागया कि इस शिब मंदर की उचाई 37 फीट होगी। इस प्राचीन मंदर के अफशेश जून 2021 में मिले थे। हर्याना के महिंदर गड़ में उस वक्त अफरा तफ्री मच गई जब वहाँ ईद की छुटी के दिन चात्रों से भरी एक स्कूल बस भीशन हादसे का शिकार हो गई। इस घटना में आठ बच्चों की जान चली गई। 15 से ज़्यादा बच्चे घायल हो गए। हादसे के बाद जजी एल पबिक स्कूल नाम के उ श्कूल की प्रिंसिपल को हिरासत में लिलिया गयां क्योंकि एद की सरकारी छुटी होने के बाद भी स्कूल को खुला रखा गया। और स्कूल जाते हुए वो बस हादसे का शिकार हो गया। गटना वाली जगह से आई तस्वीरों को देखकर ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि वो हादसा कितना खतरनाक रहा होगा क्योंकि उस्कूल बस के परकचे उड़े नजर आये उसके पीछे वाला हिस्सा पूरी तरह तूटा-पूटा दिखाई दिया और किड्कियों का एक-एक शीशा चकना चूर हो गया चश्मतीदों के मताबिक हादसे से पहले वो स्कूल बस बहुत तेज रफ्तार में दोड़ रही थी और एक रास्ते पर मुणने के दौरान ड्राइवर ने बस से कंट्रोल खो दिया इसके बाद वो बस सीधे एक पेड़ से जा भीड़ी और जोर्दार टक्कर के बाद वहीं पलट गे आरोप लगा कि हादसे के वक्त उस्कूल बस का ड्राइवर नशे में धुद था चश्मदीदों के मताबिक वुस्कूल बस उस पेड़ से इतनी तेज अरफ़तार में टगराई कि कुछ चात्रों की वहीं जान चलीगी आला कि सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस की टीम ने आसपास के लोगों की मदद से घायल हुए बच्चों को अलग-अलग असपतालों में भरती करवा दिया ताकि जल्द से जल्द उनका इलाज शुरू किया जा सके लेकिन इस घटना की खबर लगते ही उन लोगों के होश उड़ गए जिनके बच्चे हादसे का शिकार हुए और इसके बाद तो वो सीधे उन असपतालों की ओर दोड़ पड़े जहां घायल बच्चों को भरती करवाया गया वहां लोगों की भारी भीड जमा हो गई कुछ परिजन तो अपने घायल बच्चों को गोद में ही उठाकर इलाज के लिए इधर उधर भटकते दिखाई दिये जो बस हादसे का शिकार हुई वो महेंदरगड में मौझूद जी एल पबिक स्कूल नाम के प्राइबेट स्कूल की थी और घटना के वक्त उसमें करीब 40 चात्र मौझूद थी लेकिन सबसे हैरानी की बात ये रही कि ईद की सरकारी चुट्टी वाले दिन भी वो स्कूल खुला हुआ था हादसे के बाद हर्याना की शिक्षा मंतरी सीमा त्रिखा ने अस्पताल में जाकर गायल बच्चों का हाल जाना उन्होंने इस मामले में सक्त जांच के आदेश दिये और स्कूल प्रशासन के खिलाफ कारवाई की बात कही चुट्टी के दिन स्कूल चल रहा था जो पूरी तरह से ग्यार कनोनी रहे प्धान मंतरी नरेंद्र मोदी ने भी इस दर्दनाक हादसे पर दुख जताया और पीडित परिवारों को हर संभव मदद का भरोसा दिया क्योंकि इस भैंकर हादसे ने हर्याना ही नहीं बलकि पूरे देश में खलबली मचा दी यही वज़े रही कि हर्याना सरकार पौरन एक्शन में आ गई इस मामले में उस स्कूल की प्रिंसिपल पर भी गंबीर आरोब लगे और इसलिए पुलिस ने उन्हें हरासत में ले लिया क्योंकि दावा किया गया कि जो स्कूल बस हादसे का शिकार हुई उसका ड्राइवर नशे में था और बस चलाने की हालत में नहीं था लेकिन आरोब लगे कि इस बात की जानकारी होने के बाद भी जी एल पब्लिक स्कूल की प्रिंसिपल ने कोई कारवाई नहीं की यही वज़े रही कि पुलिस उन्हें पूश्टाज के लिए अपने साथ ले गई प्रिंसिपल को हिरासत में लेने के साथ ही पुलिस ने उनके दफ्तर से कुछ दस्तावेज भी जब्त किये इस दिल दहला देने वाले हाजसे को लेकर मचे बवाल के बीच हर्याणा का परिभहन मंत्राले भी अक्षन में आगया उसने पूरे प्रदेश में सभी स्कूल बसों की फिटनेस जांच कराने के आधेश दे दिये और संत्रे के रंग का जिक्र करते हुए बीजेपी परतंस का साथ इस वीडियो में महागटबंधन में उनके सयोगी और वियाइपी पार्टी के चीफ मुकेश सहनी फिर नज़र आए एक दिन पहले तेजस्वी के मचली खाने वाले वीडियो में भी मुकेश सहनी उनके साथ दिखे दे और अगले दिन आए इस नए वीडियो में भी मुकेश सहनी और तेजस्वी एक साथ संत्रा खाते दिखे इस नए वीडियो में तेज़स्वी से ज्यादा सन ओफ मल्ला कहे जाने वाले मुकेश सहनी बोलते दिखे उनोंने संतरे के रंग का जिक्र किया और आशंग का जताई कि उनके संतरा खाने को विरोधी धर्म से जोड सकते हैं मुकेर सहनी ने संत्रा घाने के बहाने पिछड़ा कार्ड भी खेल दिया इसके बाद तेजस्वी ने वीडियो में बताया कि उन्हें ये संत्रे बिहार के जमूई के लोगों ने दिया तेजस्वी और मुकेर सहनी का ये नया वीडियो ठीक उसी तरह बनाया गया जैसा एक दिन पहले आया मचली खाने का वीडियो था फर्क बस इतना था कि पहले वीडियो में दोनों ने ता बिहारी स्टाइल में मचली, रोटी, मिर्ची और प्यास खा रहे थे उनके पास पीने के लिए सत्तू, बेल का जूस और मठा थे और तूसरे वीडियो में उनके पास खाने के लिए केवल संत्रे थे और तेजस्वी आदब के मुताबिक वो संतरे भी उन्हें जनता ने दिये थे और उन्होंने वही संतरे खाते हुए नया वीडियो बनाया और बीजेपी पर निशाना साथा वीडियो में तेजस्वी के साथ दिख रहे हैं मुकेश सैनी ने भी यही बात दो राए आरजेटी ने जैसे ही संतरा खाने का वीडियो शेयर किया और भगवारंग के मुद्दे पर बीजेपी को घेरा बीजेपी ने भी पलटवार कर दिया ये तो इस देश की जनता का दबाव है जो तेजस्वी और उनका पूरा परिवार हरे से के सरिया की तरफ शिफ्ट होते दिख रहे हैं इससे पहले तेजस्वी के मचली वाले वीडियो पर भी बीजेपी ने सवाल उठाए थे कूकि वो वीडियो नवरात्र के दोरान आया था और इसके अगले ही दिन तेजस्वी ने बीजेपी पर نישाना साथते हुए एक और वीडियो शेयर किया और भगवा रंग पर बिहार का सियासी पारा चड़ गया इस बीच पश्चिम अंगाल के मुर्शिदाबाद में उस सुबक देशत फैल गई जब चुनाब प्रचार के दौरान टीमसी के ही दो गुट आपस में भिड़ गए मामला तब और भड़क गया जब उन दोनों गुटों ने एक दूसरे पर बम फेंकने शुरू कर दिये और उसके बाद तो वो पूरा इलाका धमाकों की आवाज से गुंजुटा तस्वीरों में टीमसी के दोनों गुट आमने सामने नज़र आए टीमसी के एक गुटने सड़क के दूसरी तरफ से बमों की बारिश कर दिये इसके बाद जब उस तरफ से भी बम फेंके गए तो वो लोग वहाँ से भागते दिखाए दिये एक के बाद एक हुए कई धमाकों से चारों तरफ धुआ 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 हो गया काफी देड़ तक हुई बमबारी से पूरे इलाके में चीख वुकार मच गई लोग इधर उधर भागते दिखाए दिखाए दिए बताय गया कि इस हमले में एक बच्चे और महिला समेथ पांच लोग बुरी तरा जखनी हो गया और ये सारा विवाद उस वक चुरू हुआ जब लोगसभा चुनाव के प्रचार के दौरान टीमसी के दो उम्मीदवारों के समर्ठक उस इलाके में पहुंच गया इसके बाद टीमसी के एक गुट ने दीवार पर अपने उम्मीदवार का नाम लिख दिया जिसकी वज़े से टीमसी का ही दूसरा गुट बढ़क गया कर दिया ये वीडियो सुल्तानपुर में समाजवादी पार्टी के आफिस के उधगाटन के दौरान का बताया गया उनके साथ इसौली विधानसभा सीट से समाजवादी पार्टी के विधायक मुहम्मद ताहिर खान भी नजर आए। तभी एक आदमी ने भीम निशाद के हाथों में पांसो पांसो रुपए के नोटों के बंडल धमा दिया। जैसे ही उनके हाथों में पैसों की घटिया आई उन्होंने वो पैसे ताहिर खान की तरफ बढ़ा दिया। लेकिन ताहिर खान ने नोटों के बंडल लेने से इंकार कर दिया हाला कि बाद में समाजवादी पार्टी ने लोगों के बीच पैसे बांटने की बातों से साफ मना कर दिया पार्टी के विधायक तब दिया जमो कश्मीर के उधंपूर में पीए मोदी की आज विशाल रैली होने वाली है आज सुबा दस बचे उधंपूर में विजय शंकनात रैली होगी वहीं राजस्थान की बाड मेर मेर में भी पीए मोदी रैली करने वाले है बाड मेर जैसल मेर लोकसबा सीट से भीजेपी के कैलाश चौधरी उमीदवार हैं वहीं शाम साड़े तीन बजे पीए मोधी दौसा जाएंगे और वहां रोडशो करेंगे अब दिया कि ये पैसा चंदे के तहट जमा किया गया था और वहीं पैसा भीम निशाद उन्हें रखने के लिए दे रहे थे इस बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल के नीजी सचिव पर विजलेंस विभाग ने आक्शन ले लिया रक्षा मंत्री राजनात सिंग ने आतंगवाद के मुद्दे पर पाकिस्तान को कड़ी चेतावनी दे दी और साथी ये पेशकश भी कर दी कि अगर पाकिस्तान इसे नहीं रोग सकता तो भारत इस काम में उसकी मदद के लिए तयार है काशी विश्वनात मंदिर के गर्ब ग्रह में तयनात रहने वाले पुलिस कर्मियों की ड्रेस में बदलाब कर दिया गया यहां शर्दालूओं के बीच खड़े पुलिस वाले अब पुजारियों की वेश भूशा में नजर आएंगे इन पुलिस कर्मियों के गले में रुत्राक्ष, माथे पर त्रिपुन और गेरुआ कपड़े होंगे इधर इद के जश्ट में शामिल हुई बंगाल के मुख्य मंतरी ममता बेनर जी ने दंगे की आशंका जता दी और लोगों से शांत रहने की अफील की इद के मौके पर कुलकता में एक कारिक्रम आयोजित किया गया और इस कारिक्रम में ममता बेनर जी और उनके भतीजे अभिशेक बेनर जी भी शामिल हुए मंच पर मौजूद ममता कुछ देर तक एक छोटे बच्चे को गोद में लेकर भी खड़ी रही इससे पहले उन्होंने लोगों को संबोधित किया और दंगे की आशंका चताते हुए लोगों से शान्त रहने के अपील कर डाली मौका एद का था लेकिन ममता बेनर जी ने दंगे का जिक्र किया यही नहीं उन्होंने वहां मौझूद लोगों को साथान करते हुए NIA पर भी निशाना साथा लोग सबाचुनाव से पहले दंगे से जुड़ा ममता का ये कोई पहला बयान नहीं है क्योंकि इससे पहले उन्होंने एक चुनावी रेली में राम नवमी पर दंगे की आशंका जताई थी उनकी ये रेली बंगाल की अलिपुर्द्वार में हुई थी 17 अपरेल को राम नवमी है उसके दो दिन बाद यानि 19 अपरेल को पहले चरण का मतदान होगा और ममता ने आशंका जताई थी कि पहले चरण के मतदान से दो दिन पहले यानि राम नवमी के दिन दंगा हो सकता है ममता का ये बयान आये ज्यादा वक्त नहीं बीता था कि उनका दंगों से जुड़ा एक और बयान आ गया बीजेपी ने ममता के इस तरह के बयानों को चुनाव में हार का डर माना और दावा किया कि इस बार बंगाल के नतीजे हैरान कर देंगे मैं एद के दिन कोई रज़्टिक बात नहीं करूंगा लेकिन बंगाल के नतीजे चौकाने वाले होंगे पिछले साल बंगाल के कुछ इलाकों में राम नौमी पर तंगे हो गए थे बंगाल सुलक उठा थे राम नौमी से पहले ममता बार बार उसी ओर इशारा कर रही है और तंगों की आशंका जता रही है इधर यूपी के कानपूर में समाजवादी पार्टी के विधायक अमित बाजपई की वहां के पुलिस वालों से ठीकी बहस हो गई उन्होंने आरोब लगाया कि पुलिस वालों ने इज़ के मौके पर नमाज बढ़ रहे लोगों के साथ बत्तमीजी की और जब इसका विरोध किया गया तो समाजवादी पार्टी के नेता समराट विकास यादव को पुलिस ने हिरासत में ले लिया और इसी के बाद माँ ऐसा बवाल हुआ कि बात बुरी तरह बिगड़ गए अपने कुछ समर्थकों के साथ विधायक अमित बाजपई ठाने पहुँचे और पुलिस वालों पर हल्ला बोल दिया इस बहस के दोरान वो कभी टेबल पर हाथ पटकते दिखे तो कभी उन्होंने गुस्से में पुलिस अधिकारी को उंगली दिखाते हुए पुलिस के मताबिक समाजबादी पार्टी के जिस समराथ विकास यादव को गिरफतार किया गया उन्होंने माहौल बिगाडने की कोशिश की थी उन पर ईद के मौके पर लोगों को बढ़काने क्या रोप लगे और पुलिस ने दावा किया कि इसी वज़े से उन्हें इरासत मिलिया गया पुलिस के मताबिक कानपुर के शाही इदगा में इदग के जश्न के दोरान समराध विकास यादव ने लसी बांटने के लिए एक स्टॉल लगा दिया था जब कि उन्हें इस बात की इजाज़त नहीं मिली थी पुलिस के मताबिक जब उन्हें रोका गया तो वो इदगाह के दर्वाजे पर ही धरने पर बैठ गया इससे आने जाने का रास्ता जाम हो गया इसके लाबा वहां पहुंचे कई और लोगों को भी जान भूच कर परिशान किया गया बताया गया कि इसके बाद पहले तो समाज़वादी पार्टी के कारकरताओं ने उसी इदगाह के बाहर नारेबाजी की और फिर विरोज जताने के लिए ठाने पहुंच गए उदर दिल्ली शराब गोटाला मामले में BRS नेता के कविता की मुश्किले और बढ़ गई दिल्ली शराब गोटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में ED के बाद BRS नेता के कविता को CBI ने गिरफतार कर लिया उनकी गिरफतारी तिहार जेल से हुई जहां वो पिछले कई दिनों से नियाई किरासत में है इस मामले में CBI ने पिछले अफ़ते उन से 6 गंटे पूश्टाज भी की थी खबरे की जांज एजिंसी सुबह के कविता को कोर्ट में पेश कर सकती है पश्टमंगाल में संदेश खाली मामले की जांज कर रही CBI ने शिकायतों को दर्ज करवाने के लिए एक इमेल आईडी जारी कर दी इसके साथ ही पीडितों से अपील की गई वो बिना डरे इस इमेल पर अपनी शिकायत दर्ज करा है उजेन के महाकाल मंदर परिसर में खुदाई में मिला एक हजार साल पुराना मंदर जुलाई में पूरी तरह बन कर तयार हो जाएगा बता गया कि इस शिव मंदर की उचाई 37 फीट होगी इस प्राचीन मंदर के अवशेश जून 2021 में मिले थे हर्याना के महिंदर गड़ में उस वक्त अफरा तफ्री मच गई जब वहाँ ईद की छुटी के दिन चात्रों से भरी एक स्कूल बस भीशन हादसे का शिकार हो गई इस घटना में आठ बच्चों की जान चली गई 15 से ज़्यादा बच्चे घायल हो गई हादसे के बाद जी एल पब्लिक स्कूल नाम के उस स्कूल की प्रिंसिपल को हिरासत में निलिया गया क्योंकि एद की सरकारी छुटी होने के बाद भी स्कूल को खुला रखा गया और स्कूल जाते हुए वो बस हादसे का शिकार हो गये गटना वाली जगह से आई तस्वीरों को देखकर ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि वो हादसा कितना खतरनाक रहा होगा क्योंकि उस्कूल बस के परखचे उड़े नजर आये उसके पीछे वाला हिस्सा पूरी तरह तूटा-पूटा दिखाई दिया और किड़कियों का एक-एक शीशा चकना चूर हो गया चश्मतीदों के मताबिक हादसे से पहले वो स्कूल बस बहत तेज रफ्तार में दोड़ रही थी और एक रास्ते पर मुणने के दौरान ड्राइवर ने बस से कंट्रोल खो दिया इसके बाद वो बस सीधे एक पेड़ से जा भीड़ी और जोर्दार टक्कर के बाद वहीं पलट गे आरोप लगा कि हादसे के वक्त उस्कूल बस का ड्राइवर नशे में धुद था चश्मदीदों के मताबिक वुस्कूल बस उस पेड़ से इतनी तेज अरफ़तार में टगराई कि कुछ चात्रों की वहीं जान चलीगी आला कि सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस की टीम ने आसपास के लोगों की मदद से घायल हुए बच्चों को अलग-अलग असपतालों में भरती करवा दिया ताकि जल्द से जल्द उनका इलाज शुरू किया जा सके लेकिन इस घटना की खबर लगते ही उन लोगों के होश उड़ गए जिनके बच्चे हादसे का शिकार हुए और इसके बाद तो वो सीधे उन असपतालों की ओर दोड़ पड़े जहां घायल बच्चों को भरती करवाया गया वहां लोगों की भारी भीड जमा हो गई कुछ परिजन तो अपने घायल बच्चों को गोध में ही उठाकर इलाज के लिए इधर उधर भटकते दिखाई दिये जो बस हादसे का शिकार हुई वो महेंदरगड में मौझूद जी एल पबिक स्कूल नाम के प्राइबेट स्कूल की थी और घटना के वक्त उसमें करीब 40 चात्र मौझूद थी लेकिन सबसे हैरानी की बात ये रही कि इध की सरकारी चुट्टी वाले दिन भी वो स्कूल खुला हुआ था हादसे के बाद हर्याना की शिक्षा मंत्री सीमा त्रिखा ने अस्पताल में जाकर गायल बच्चों का हाल जाना उन्होंने इस मामले में सक्त जांच के आदेश दिये और स्कूल प्रशासन के खिलाफ कारवाई की बात कही चुट्टी कि अच्छुट्टी कि संदेश खाली में महिलाओं के खिलाफ अपराद और जमीन कब्जा से जुड़ी शिकायतें दर्ज करने के लिए एक इमेल अड्रेस जारी किया है सिविए ने ये कदम कलकता आइकोट के आदेश के बाद उठाया है CBI का दावा है कि इमेल अड्रेस संदेश खाली अड्रेट cbi.gov.in संदेश खाली के लोगों के लिए महिलाओं के खिलाफ अपराद और जबरन जमीन हड़ापने की चिकायत दर्स कराने के लिए एक मंच की रूप में काम करेगा कलकता हाइकोट ने 10 अपरेल को संदेश खाली में महिलाओं के यौन उत्पीडन और जमीन पर कबजे के मामले में जाच थी वो cbi.gov.in संदेश खाली पर इमेल किया जा सकता है प्धान मंतरी नरेंद्र मोदी ने भी इस दर्दनाक हाज़से पर दुख जताया और पीडित परिवारों को हर संभव मदद का भरोसा दिया क्योंकि इस भैंकर हाज़से ने हर्याना ही नहीं बलकि पूरे देश में खलबली मचा दी यही वज़े रही कि हर्याना सरकार पौरन आक्शन में आ गई इस मामले में उस स्कूल की प्रिंसिपल पर भी गंबीर आरोब लगे और इसलिए पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया क्योंकि दावा किया गया कि जो स्कूल बस हादसे का शिकार हुई उसका ड्राइवर नशे में था और बस चलाने की हालत में नहीं था लेकिन आरोब लगे कि इस बात की जानकारी होने के बाद भी जी एल पब्लिक स्कूल की प्रिंसिपल ने कोई कारवाई नहीं की यही वज़े रही कि पुलिस उन्हें पूश्ताज के लिए अपने साथ ले गई पिंसिपल को हिरासत में लेने के साथ ही पुलिस ने उनके दफ्तर से कुछ दस्तावेज भी जब्त किये इस दिल दहला देने वाले हादसे को लेकर मचे बवाल के बीच हर्याणा का परिवहन मंतराले भी अक्शन में आ गया उसने पूरे पुरे प्रदेश में सभी स्कूल बसों की फिटनेस जांज कराने के आदेश दे दिये और संत्रे के रंग का जिक्र करते हुए बीजेपी परतंस का साथ इस वीडियो में महागटबंधन में उनके सयोगी और वियाइपी पार्टी के चीफ मुकेश सहनी फिर नज़र आए एक दिन पहले तेजस्वी के मचली खाने वाले वीडियो में भी मुकेश सहनी उनके साथ दिखे थे और अगले दिन आए इस नए वीडियो में भी मुकेश सहनी और तेजस्वी एक साथ संत्रा खाते दिखे इस नए वीडियो में तेजस्वी से ज्यादा सन आफ मला काइजाने वाले मुकेश सहनी बोलते दिखे उन्होंने संतरे के रंग का दिक्र किया और आशनका जताई कि उनके संतरा खाने को विरोधी धर्म से जोड सकते हैं मुकेर सेनी ने संत्रा घाने के बहाने पिछड़ा कार्ड भी खेल दिया इसके बाद तेजस्वी ने वीडियो में बताया कि उन्हें ये संत्रे बिहार के जमूई के लोगों ने दिया तेजस्वी और मुकेर सेनी का ये नया वीडियो ठीक उसी तरह बनाया गया जैसा एक दिन पहले आया मचली खाने का वीडियो था फर्क बस इतना था कि पहले वीडियो में दोनों ने ता बिहारी स्टाइल में मचली, रोटी, मिर्ची और प्यास खा रहे थे उनके पास पीने के लिए सत्तू, बेल का जूस और मठा थे और तूसरे वीडियो में उनके पास खाने के लिए केवल संत्रे थे और तेजस्वी आदब के मुताबिक वो संतरे भी उन्हें जनता ने दिये थे और उन्होंने वही संतरे खाते हुए नया वीडियो बनाया और बीजेपी पर निशाना साथा वीडियो में तेजस्वी के साथ दिख रहे हैं मुकेश सैनी ने भी यही बात दो राए आरजेटी ने जैसे ही संतरा खाने का वीडियो शेयर किया और भगवारंग के मुद्दे पर बीजेपी को घेरा बीजेपी ने भी पलटवार कर दिया ये तो इस देश की जनता का दबाव है जो तेजस्वी और उनका पूरा परिवार हरे से के सरिया की तरफ शिफ्ट होते दिख रहे हैं इससे पहले तेजस्वी के मचली वाले वीडियो पर भी बीजेपी ने सवाल उठाए थे पर बम फेंकने शुरू कर दिये और उसके बाद तो वो पूरा इलाका धमाकों की आवाज से गुंजुटा तस्वीरों में टीमसी के दोनों गुट आमने सामने नज़र आए टीमसी के एक गुट ने सड़क के दूसरी तरफ से बमों की बारिश कर दिये इसके बाद जब उस तरफ से भी बम फेंके गए तो वो लोग वहाँ से भागते दिखाई दिये एक के बाद एक हुए कई धमाकों से चारों तरफ धुआ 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 हो गया काफी देड़ तक हुई बंबारी से पूरे इलाके में चीख पुकार मच गई लोग इधर उधर भागते दिखाई दिये बताय गया कि इस हमले में एक बच्चे और महिला समेथ पांच लोग बुरी तरह जखनी हो गए और ये सारा विवाद उस वक चुरू हुआ जब लोगसभा चुनाव के प्रचार के दौरान टीमसी के दो उम्मीद्वारों के समर्थक उस इलाके में पहुंच गया इसके बाद टीमसी के एक गुट ने दीवार पर अपने उम्मीद्वार का नाम लिख दिया जिसकी वज़े से टीमसी का ही दूसरा गुट बढ़क गया और उन्होंने मार्पीट शुरू कर दी लेकिन थोड़ी देर में मामला इतना बढ़क गया कि दोनों तरफ से बंबारी शुरू हो गए इसर उत्तरप्रदेश के सुल्तानपुर में समाजवादी पार्टी के उम्मीद्वार भीम निशाद का नोटों की गड़ियों के साथ एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया उस वीडियो में वो अपनी ही पार्टी के एक विधायक को नोटों की गड़ि थमाने की कोशिश करते दिखाए दिये लेकिन उस विधायक ने कैमरे के सामने नोटों की गड़ियां लेने से मना कर दिया ये वीडियो सुल्तानपुर में समाजवादी पार्टी के उफिस के उधगाटन के दोरान का बताए गया सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे इस वीडियो में सुल्तानपुर लोकसवादी सीट से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार भीम निशाद अपने समर्थकों से गेरे दिखाई दिये जैसे ही उनके हाथों में पैसों की गटिया आई उन्होंने वो पैसे ताहिर खान की तरफ बढ़ा दिया लेकिन ताहिर खान ने नोटों के बंडल लेने से इंकार कर दिया हाला कि बाद में समाजवादी पार्टी ने लोगों के बीच पैसे बांटने की बातों से साफ मना कर दिया पार्टी के विधायक तारिखान ने दावा किया कि ये पैसा चंदे के तहट जमा किया गया था और वही पैसा भीम निशाद उन्हें रखने के लिए दे रहे थे इस बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल के नीजी सचिव पर विजलेंस विभाग ने आक्शन ले लिया रक्षा मंत्री राजनात सिंग ने आतंगवाद के मुद्दे पर पाकिस्तान को कड़ी चेतावनी दे दी और साथी ये पेशकश भी कर दी कि अगर पाकिस्तान इसे नहीं रोग सकता तो भारत इस काम में उसकी मदद के लिए तयार है काशी विश्वनात मंदर के गर्ब ग्रह में तयनात रहने वाले पुलिस कर्मियों की ड्रेस में बदलाब कर दिया गया यह श्रधालूं के बीच खड़े पुलिस वाले अब पुजारियों की वेश भूशा में नजर आएंगे इन पुलिस कर्मियों के गले में रुत्राक्ष माथे पर त्रिपुन और गेरुआ कपड़े होंगे इधर इद के जश्ट में शामिल हुई बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बेनर जी ने दंगे की आशंका जता दी और लोगों से शांत रहने की अपील की इद के मौके पर कुलकता में एक कारिक्रम आयोजित किया गया और इस कारिक्रम में ममता बेनर जी और उनके भतीजे अभिशेक बेनर जी भी शामिल हुए मंच पर मौजूद ममता कुछ देर तक एक छोटे बच्चे को गोद में लेकर भी खड़ी रही इससे पहले उन्होंने लोड़ी की आज विशाल रैली होने वाली हो और आज सुबा दस बचे उदंपूर में विजय शंकनाद रैली होगी वही राजस्थान की बाड़मेर में भी पीम मोदी रैली करने वाले हैं बाड़मेर जैसलमेर लोगसभा सीट से बीजेपी के कैलाश चौधरी उमीदवार हैं वही शाम साड़े तीम बजे पीम मोदी दौसा जाएंगे और वहाँ पीम नरेंद्र मोदी रोड़शो भी करेंगे तो जम्मो कश्मीर की उधंपूर में पीम मोदी की आज विशाल रैली होने वाली है और आज सुबाद दस बजे उधंपूर में विजेश अंकनाद रैली होगी पीम मोदी विशाल जंसभा को संबोद भी करेंगे भारी तादात में वीजेपी कारे करता और लोग इस रैली में शिर्कत करेंगे रैली की पूरी तयारियां कर ली गई है रैली के मद्दे नजर आज शाम पांच बजे तक लो फ्लाइंग जोन एरिया रहेगा और ऐसे में पूरी तयारियां यहाँ पर कर ली गई है उधंपूर में सबसे पहली रैली होने वाली है पीम नरेंद्र मोदी की और उसके बाद फिर बाडमेर जाएंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी वहाँ पर भी एक विशाल जंसभा को संबोदित करेंगे जंता के बीच पहुंचने की पूरी तयारी है और हर दिन प्रधान मुंत्री नरेंद्र मोदी लगबग दो से तीन रैलियां करते हुए नजर आ रहे है और आज का उनका सबसे पहला पढ़ाव होगा उधंपूर जमू कश्मीर जहां पर वो जाएंगे और ऐसे में पूरे एरिया को नो फ्लाइंग जोन घोशित कर दिया गया है सुरक्षा के मद्दे नजर उधंपूर में आज पियम मोदी का मेगा शो होने वाला है और इस सिलसले में बीजेपी के बड़े बड़े नेता उधंपूर पहुंच रहे हैं इस दौरान जम्मू उधंपूर हाइवे पर पढ़ने वाली चूले वाली चाय की दुकान सियासत दानू का पसंदीदा खिकाना बन गई है मौके का जाइजा लिया अमारी संबाद दाता कोमल सेंग में क्षमीर के लिए जाते हैं तो यहां पर चूले वाली चाय पी बिरा नहीं जाते हैं बिलकुल और आज जो एक भव्य रैली होने वाली है इसलिए हम यहाँ पर आएं कि आज मोदी के चाहने वाले यहाँ पर मजूद है और जितने भी गाड़ियां चोटी बड़ी गाड़ियां यहाँ से गुजर रही है वो यहाँ पर चुलहे वाली चाई की चुस्किया जो है वो लिये बिना नहीं रहे हैं, विजुल्स में आप देखिये कि बहुत बड़ा चुलहा है ये, और ये बहुत पुरानी दुकान है, बहुत सालों कुरानी दुकान है, और जितने भी हमारे जमु कुश्मीर के घड़े लेता है, वो यहां पर आए बिना नहीं रहते हैं, हाला कि अब च चाहे कोई ना पीए और मठी ना खाए ऐसा भलक ऐसे हो सकते हैं लोकसभा चुनाव 2024 के लिए जोर शोर से चुनाव प्रचार हो रहा है राजस्थान की बाड़मेर में पीम मोधी रैली करने वाले हैं पीम मोधी विजय शंकनाज रैली को संबोधत करेंगे बाड़मेर जैसल में लोकसभा सीट से बीजय पी के कैलाज चौधरी उमीदवार है और कैलाज चौधरी के समर्थन में वोट मांगेंगे विशाल जंसभा की तैयारियां पूरी कर ली गई है वहीं शाम साड़े तीन बजे पीम मोधी दोसा भी जाएंगे और बहाँ पर पीम मोधी का रोट शो भी होगा तो ऐसे में बाड़मेर का जो जाती समिकरन है उसको साधने के लिपदान मंत्री नरेंद्र मोधी पहुंच रहे है और ऐसे में जो पूरा खेल है त्रिकोनी होता हुआ नजर आ रहा है और आगे देखना होगा दिल्चस्प होगा कि आगे क्या होने वाला है क्योंकि पूरी तयारे यहाँ पर कर ली गई है और लोगसवा चुनाव नस्दीक है और ऐसे में यहाँ पर जब मद्दाता वोट डालेंगे तो आखिर उनकी ओर से किसका चुनाव किया जाता है इजपी नेभी कॉंग्रेस की पक्की माने जाने वाली सीट को आपने कबजे में लेने के लिए कमार कसली है कमनलाथ के लिए छिंदवाडा कितनी बड़ी चुनो थी क्या छिंदवाडा जीतेंगे या होगी अगनी परीक्षा क्या बीजपी कमनलाथ के गड़ में सेंद लगा पाईगी छिंदवाडा के दिल में कौन है ये दो तस्वीरें छिंदवाडा की सियासी लड़ाई को बया कर रही है बीजपी और कॉंगर्स दोनों जीजान से छिंदवाडा पर कबजा करने की कोशिश में जुटे हैं लेकिन छिंदवाडा में कमनलाथ की पकड़ ऐसी है जिसको भेद पाना बीजपी के लिए आसान नहीं होगा आई लव छिंदवाडा चुनाज़ का मसम है हर राजनितिक पार्टी को चिंदवाडा से प्यार है और चिंदवाडा की इसप्यार में कमनलाथ के लिए गर माहना जाता है तो लिए बीजपी भी इस भार छिंदवाडा को इतना प्यारा कर रही News 18 इंडिया की टीम छिंदवाडा की जनता का मन टटोल रही है लेकिन क्या कमलनात की गड़ में BJP सेंद लगा पाएगी? ये सवाल सभी के जहन में है नेता अपनी सियासी जमीन को मजबूत करने के लिए जनता के बीच है और News 18 इंडिया की टीम भी जनता से ये समझने में जुटी है कि आखिर उनके मन में कौन है कमलनात के बेटे नकुलनात या फिर बीजेपी के विवेक साहू कमलनात अपने बेटे को अपने सियासी गड़ को सौपने में कोई कोर का सर नहीं छोड़ना चाहते और जनता की नबस टटोलने के लिए कमलनात अपने बेटे नकुलनात के साथ जनता के बीच में है इस बार कमलनात की करीबी बिछड़ गए है इसलिए साख दाउं पर है न्यूज एटीन इंडिया ने नकुलनात से समझने की कोशिश की क्या आखिर वो कैसे जनता को फिर से साधने में काम्याब होंगे ऐसा नहीं है कि इस बार नरेंद्र मोदी की लोगप्रियता का असर नहीं देख रहा है लेकिन कमलात बार बार कह रहे हैं कि सरकार किसी की भी हो वो चिंदबाड़ा का विकास किसी कीमत पर रुकने नहीं देंगे एक तरफ परिवार की सियासी जमीन है तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के बंटी विवेक साहू चिंदवाड़ा के लिए नई उम्मीद बनकर उभरे हैं और इस बाद चिंदवाड़ा में कमलनाथ की सियासी जमीन को धाराशाही करने के लिए मदप्रदेश के सीम मोहन यादव भी खुद मैदान में उतर चुके हैं वो लोगों को चिंदवाड़ा के विकास के रोड मैप के साथ साथ पीम मोधी के विक्सित भारत का विजिन भी समझा रही है जो उनको प्रतारीत करते हैं तो इस बार शिंद्वाड़ा के दिल में कौन है इस पर उनीस अप्रैल को जनता अपनी मोहर लगाएगी और चार जून को पूरा देश्ट शिंदवाडा की दिल की बात सुनीगा जम्मू के अकनूर में बीजेपी से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही कॉंग्रेस के दो धड़े आपस में भिड़ गए लेकिन उन समर्तकों ने रमण भला के बजाए अपने अपने नेताओं के नारे लगाने शुरू कर दिए एक दूसरे को ताकत दिखाने के लड़ाई धक्का मुक्की में बदली और फिर नौबत मारपीट टका गे यह हंगामा सडक के बीचों बीच हुआ अपने प्रिक्तियाशी के लिए जम्मू की सडकों पर वोट मांगते कॉंग्रेस के कारेकरताओं की मारपीट को रास्ते से गुजर रहे लोगों ने भी देखा क्योंकि वहाँ इतना बवाल हुआ कि लोगों को शांत कराने के लिए पुलिस वालों को बीच में आना पड़ा आरोप लगा कि लड़ाई की शुरुवात इस बात से हुई कि कौन सा नेता अपने साथ कितने कारेकरता लेकर पहुंचा इसके बाद उनके बीच आपस में विवाद हुआ और फिर बात गाली गलोज तक पहुंच गई हालनकि बाद में पुलिस ने उन्हें किसी तरह शांत कराया और आगे रवाना कर दिया मद्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान ने कॉंग्रेस से बीजेपी में आये नेताओं की तुलना विभीशन से कर दी टिवराज सिंग चोहान मद्रदेश के विदिशा से लोगसबा चुनाव लड़ रहे हैं और उन्होंने इस सीट पर बूत कारे करता सम्मेलन किया और इसी सम्मेलन में उन्होंने उन नेताओं की विभीशन से तुलना कर दी जो कॉंग्रेस छोड़ कर बीजेपी में आये थी शिवराज ने उम्मी जिताई की दोनों नेता विदिशा में कॉंग्रेस की कमियों को बीजेपी को बताएंगे और चुनाव में अपनी एहमियत साबित करेंगे शिवराज सिंग जोहान विदिशा से लोगसभा चुनाव लड़ रहे हैं और इसलिए उन्होंने कारकरताओं का सम्मेलन किया और अपनी चुनावी तयारियों को धार दी वो विदिशा में लोगों से भी मिले और प्रचार के दोरान सड़क किनारे चाय पी और पान खाया अब बात माराज शुकी बारामती सीट की माराज शुकी बारामती सीट पर लोगसभा चुनाव बेहत दिल्चस्प हो गया है इस सीट पर कौन बाजी मारेगा ये चार जून को ही पता चलेगा लेकिन इस बार चुनाव में ननद और भावी के बीच कड़ी टकर देखने को मिल रही है अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार और शरत पवार की बेटी सुप्रिया सूले एक दूसरे के सामने है सुप्रिया सूले ने बारा मती में चुनाव जीतने के लिए एडिक चोटी का जोर लगा दिया है इस समय हम पूरे में हैं और NCP सब्वाज तकी तब से सुप्रिया थाई कैंपेरिंग कर देख सकते कि जो सुप्रिया सुले जी है एक स्कूटी पर बैक कर पूरे की सड़कों पर कैंपेरिंग करने हैं अभी यह जहां भी जा रहे हैं उनके साथ हम मौजूद रहेंगे उनसे बात करने की कोशिस करेंगे मैम स्कूटिंग रहे कैसी लग रही है घृतबर बल् Extension कर, तो पूर्णी आफ है मेस्टेजrings करते हसे पर बाते हैं भी जयाक के लख कैंपेरिंग आड़ली जकरते हैर्फ तो पूर्नी में देखा जैते हैं तो स्कूटी कमपिटेव भल जाते है हाँ ताइम बच जाता है ज़्यादा काम हो जाता है मैम अब चुनावों की बात करते हैं 2019 और मैम 2019 और 2024 पर क्याव डिफरेंसे हैं चुनाव में कोकि इस पर सिरेरियो पूरा चेंज है मेरे ख्याल से जो प्रॉब्लम है वो सबसे ज़्यादा किसानों की है मेंगाई बेरोजगारी और सबसे ज़्यादा करप्शन जिसके खिलाफ लड़के ये सरकार आई है जिन पर आरोप किये जिन चिन पर आरोप किये सारे आज बीजेपी में है तो वो करप्थ है या नहीं है तो ब्रश्चाचार था या नहीं था और भेंगाई तो बड़े जा रही है, भेंगाई बड़े जा रही है, और आप देख रहे हैं, बेरोजगारी, आई आई टी के बच्चों को नोखरी नहीं मिल रही है, यह तो आप ही के चैनल में दिखाए था। तो पहले देश, इसके बाद राज्य, इसके बाद पार्टी और इसके बाद इसाबली है। अजीद दादा की वाइफ लड़ रही है, आपके खिलाफ, इसके फैमिली मेंबर। इसके बाद राज्य के लिए बहुत बड़ी बात हो। अजीद दादा की वाइब यहां पर लड़नी है। और आप भी, फैमिली वर्सेस फैमिली, तो क्या लगता है, कुछ सिनेरियो चेंज होगा। हमने फैमिली वर्सेस फैमिली नहीं किया, उन्होंने किया। मेरा पहले से तह था कि मैं लोग सब अलड़ूंगी। मैं लेकिन अजीद दादा परवाज जी पहली बार पाटी छोड़के गए थे तो आपने कंवेंस किया, वह वापस आए। दूसरी बार फिर से गए, तो क्या अगर अजीद दादा परवाज फिर से शरत परवाज जी के साथ आते हैं, तो क्या डिसन होगा। अबी तो कोई नहीं, अभी तो लडाई हो रही है, अभी हमारे आए कहावत है, आधी लगना कोड़ान है चा, पहले जो हाथ में काम लिए है वो तो कूरा कड़े, अभी हमारे लिए देश की सिवा, आज किसानों पर जो अन्याय हो रहा है, वो ज्यादा माईने रखता है। मैं, इस वाल इंडिया का नहारा है, आपके बाद चार सो पार, इंडिया लाइन्स का नहारा क्या रहेगा? हमारी देश की सेवा और अन्याय के खिलास, तो स्वीट, तुतारी के लिए, हमारा सिम्बल भी किया है उन्होंने, वेरी नाइस, लोड़े च्छान के ले, दोन तुतार्या कार ले, अव स्वीट, इस वे लिए एक कोशन ये भी है, अभी सिम्बल अजडी दादा बाबार क इस वे आइशू होगा, जो लोग नहीं परचंबा रहे कंफुज होंगे, एक तो मैं एक बहुत लड़की हो, जो महनत करना जानती हूं, वो महनत करके, यह सब करना है क्योंकि देश की सेवा करना है, मैं कॉम्परमाईस लाइप नहीं जीपाते है,पिर इंडी आलांस के ब Mamta Benerji ji की बात के रहे हैं, वह भी उसमें नहीं है, तो कि या, Indie Alliance अलग, मनलब बैंगॉल में हैं चाथ ने हैं, तो यह अलग अलग क्या अधर है, कि पार्टी जो India Alliance की कमजोर परती जारी है पूरा अच्छा चार्ड़ रहा इंडीा लाइन्स का सबसे बात की और जिस तर से महावेकास अगाड़ी में अर्तालिस सीट है उनकी पूरी कोशिस रही कि जादा से ज्यादा सीट जो नवस्ते सुबगे आट बजे हैं मैं हूँ आपके साथ पंकज भार्गा स्वागत है आपका मौनिंग प्राइम में शुरू करते हैं खबरों के धुआधार बुलेटिन की जहां सिर्फ देश ही नहीं बलकि दुनिया की उन तबाम खबरों को आप तक पहुँचाने की कोशिश होगी जो आज दिन भर सुर्कियों में रहने वाली हैं जिनका आपसे सरुकार है जिन पर रहेगी आपकी नज़र स्पीड हंडर के साथ हैलिपेट से उतर कर कार से जा रही थी संदेश खाली में जियादती अत्याचार और जमीनों पर जबरन कारवाई की शिकायतों को दर्श कराने के लिए सीवी आई ने बनाई इमेल आई डी बिना डरे लोग शिकायत भेज सकेंगे पूर्णिया के निर्दलिया प्रत्याशी पपू यादव के कारहाले में फुलिस की चापेमारी डीजे परशार गाड़ी को जब्ध किया गया आफिस में फुलिस की चापे मारी को पपू यादव ने बताया राजमेटिक साज़ेश ट्वीट कर लिखा कितना नीचे गिरेगी सरकार पूर्णिया में पपू यादव के समरतन में उत्रेया राज़ेश टी के राश्टियो पाद्यक्ष देवेंद यादव पार्टी का खुलेया हमकिया विरोत्ते जस्वी पर घलत टिकट बाटने का आरोब भी लगाया पाटली पुत्र से आरजेडी उम्मीदवार मीसा भारती ने पीम मोदी के लिए दिया विवाला सुपत बायान बोली सत्ता में आए तो जेर जाएंगे पीम मोदी मीसा भारती के प्रदानमंत्री को लेकर दिये गए बायान पर बीजेपी का फलटवार बीजेपी अध्यक जेपी नड़ा ने का विपख्ष की हताशा चरम पर है बीजेपी नेतार अविशंकर प्रसाद का मीसा भारती पर फलटवार बोले क्या तानाशाहि लाने वाली है मीसा भारती शिराग पास्वान ने मीसा के बायान को बदले की भावना कहा तेजसी ने का जनता मुद्दे की बात धून रही है बीजेपी की लोग फिजूल की बात कर रहे हैं वंचित बहुजन आगाडी ने दस उमीदवारों की पांच मी लिस जारी की मुंबई की तीन सीटों पर वी बीए ने उतारे कैनिडेट्स भारत की पाकिस्तान को दो टूक, उत्राखन के रिशिकेश में फियम मोदी ने कहा देश में मदबूत सरकार है आतनक्योग को घर में गुजकर मारा जाता है फियम मोदी ने कहा भारत का तिरंगा युदक्षेतर में भी सुरक्षा गारंटी बन जाता है पाकिस्तान को राजनात सिंग की चेतावनी बोले भारत को अस्थिर करने की कोशिश की तो भुगतने पढ़ेंगे गंभीर नतीजे आतंगवाद को रोकने में भारत की मदद ले सकता है पाकिस्तान मदद पुदेश के मंडला से कॉंग्रिस बगर्जे अमिश शाप बोले पहले आतंगी धमाके करते थे और कॉंग्रिस कुछ नहीं मोलती थी अब घर में घुशकर आतंग्यों का सपाया होता चुनावी रैली में हमिश शाप का बयान बोले दुनिया में लहरा रा भारत की कुटनीती का पर्चम कश्मीर को भारत से कोई नहीं चीन सकता पियमोदी की जमो कश्मीर के उनंपूर में रैली प्रधानमंपूरी के दोरे के मद्दे नज़र ड्रोन और गुबारे उनाने पर बैंग्ट राजित्तां में दो जगां पर फियमोदी करेंगे चुनाप पर चार, बार्ड मेर में करेंगे रैली दोड़सा में होगा रोड़ शो ो मिन्स्रे हमिशाइख करेंगे तावर तोर प्रचार यूबी के मुरादवाद में रैली करेंगे शाम को तमिल्नाडू के मदूरई में होगा रोड शो यूबी के सारंपूर में चुनाब फ्रचार करेंगे सीएव योगी आजे तिनाथ शाम को गंगो और देवबंद में करें रह ली तमिलादों में कौंगरस नियता राउट गांदी का चुनावी अभ्यान शाम को तिरुन निल वल्ली और कौ्यम्बर टूर में करेंगे रह ली बिहार के सीम नितीश कुमार नवादा जाएंगे पहली बार नितीश कुमार बस से करेंगे चुनावी प्रचार 16 अप्रेल को बिहार में हुंकार भरेंगे प्रदान मंत्री नरेद मोधी गया और पूम्निया में जनसभा को संबोधित करेंगे बीजेपी सांसद, आरपी अन सिंग ने अखिले शादव राउल गांदी परसादा निशाना बोले एसी कमरों में बैठकर फॉलिटिक्स कन रहे हैं जीप का दावा मद्रदेश के सीम मोहन यादर ने कमलनाथ पर सादा निशाना बोले कमलनाथ का हो गया काम चिंद्वारा में जैशीर रां आरल डी अधिक्स जन चौधरी का कॉंग्रिस पर बड़ा हमला बोले चौधरी स्टरण सिंग को भारत रत्म देने वाले फैसले पर राजे सबा में कॉंग्रिस सांसदों ने की थी हंगामे की अगुआई हैदरबाद से ओवेसी के खिलाफ चौनाफ लड़नाईम बीजेपी प्रत्याशी मादवी लता का बड़ा बयान बोली इस बार बीजेपी हैदरबाद का खिला करेगी फत्ह तिलंगाना कॉंग्रिस प्रदेश महास्तियों मौहमद फिरोज खान का बयान बोले एाइमाएम और कॉंग्रिस पार्टी के बीच वासम जाता मैं दौर में नहीं हूँ आला कमान करेगा फैसला कॉंग्रिस का सद्दूती नोवेसी के समर्थन पर बीजेपी का पलडवार केंडरी मंत्रियों से लंगाना बीजेपी अधग जी किशन रेडी ने कहा हिंदू के खिलाप काम करती है कॉंग्रिस यूपी के गॉंड़ा में बीजेपी सांसर ब्रिजबूशन सारण सिंग को जिला पुर्शात उंगा नोटिस बिना अनुमती दरजनों गाड़ियों के खाफिले के साथ घूमते पाए गए इमाचल प्रिदेश के कैबिनेट मंतरी विक्रमा दित्य सिंग ने कंगना रनौट पर साधा निशाना का बगवान उनको सदबुदी दे आपड़ा के समय कंगना ने किशेतर के लिए क्या किया था बीजेपी से प्रत्याशी बनाए जाने के बाद पहली बार कुल्लू पहुंची खंगर अनौट बीजेपी नेताओं ने कुल्लू के पारम परिक परिदान पट्टू और किनौरी टोपी पहना कर किया उनका स्वागत 36 गड़ में लुन्डरा विदायक प्रबोध मिंज ने कौंग्रेस पर प्येम मोदी के खिलाफ साजी प्रचने का आरोफ लगाया कहा कौंग्रेसियों से प्येम मोदी की जान को खत्रा है मत्रा में वीजेपी उमीदवार हिमा मालीनी ने काटी गेहूं की फसल कड़ी धूप में खेतों में फसल काटते लिखी मद्वधेश के अशोग नगर में चुनाफरचार के दोरान जोतीरा जित्यसिंडिया का दिखा अला गंदाद अपने कैमपेंज स्रॉंग पर डांस करते नजर आए मद्वधेश के पूर्ट सीएम शिबरा सिंग चौहान ने स्वामी विवेका नंद से की प्रधान मंत्री की तुलना कहा विवेका नंद के बाद दूसरे नरेंद्र हुए जिनके लिटर्टर्श में हम भारत विश्वधिल के पत पर बैट पर बैट देख सकेंगे जमू से कौंग्रिस के उमीदवार रवन भला के चुनाव प्रचार में हंगामा अपरस में बिढगए कारिकरताओं ने महाशन भी नहीं देने दिया केरल में कौंग्रिस नहितार अमेश चेंधिला का पीम मोधी को लेकर बायान बोले मोधी कि जितने दोरे केरल में होंगे उतनी कौंग्रिस की स्तिती मजभूत होगी अमेठी में केंद्रिय मंत्री और प्रत्याशी सुमिती रानी ने राहूल गान्दी पर किया बड़ा दावा का वाइनाड में नामक्तन से पहले राहूल गान्दी ने मुस्लिम लीक से समर्थर लिया दिली में कई कॉंग्रस नेताओं ने ठामा बीजेपी का दामन, कॉंग्रस आईटी सेल के प्रमुक और एमदाबाद से प्रत्याशी रोन गुप्ता समेट काई राज्यों के कॉंग्रस नेता बीजेपी में हुए शामिल बीजेबी ने लोगसवा प्रत्याशी की 11 मिलस में यूबी के बदरवी सीट पर उमीदवार किया गोशित बीजेबी ने डॉक्टर विनूत कुमार बिंद को बनाया है कैडिडेट यूबी के बिजनौर से सांसद मलुक नागर आरेंडी में हुए शामिल टिकेट ना मिलने से नाराज मलुक नागर ने छोड़ी थी बियस्ट महराष्ट कॉंग्रेस में गमासा जारी, मुंबई कॉंग्रेस अदर्ष, वर्षाट आइकवार और कई अन्य पता दिकारिया जाएंगे दिल्बी, दिल्बी में हाई कमान के लिताओं से होगी उनकी मुलाखाद मुंबई में कॉंग्रेस को तीन सीते मिलने को लेकर वर्षाट आइकवार करेंगी कॉंग्रेस अलाखमान से बाद, सीच शेरिंग और नाना पट्रले को लेकर पहले केसी बिढ़ोपाल से शिकायत कर चुकी है काशी विश्वनात मंदिर में पुजारी के वेश में पैनात रहीगी पुलिस मंदिर में नोटा चुरूल लागू नहीं होगी कोई धका मुकी काशी विश्वनात मंदे में पुलिस को पुजारी के वेश में पैनाज करने के पैसले पर अखलेश आदम ने उठाए सवाल बोले ऐसा आदेश देने वालों को निलम्बित किया चाहर डिफेंस मिनिस्टर राजना सिंग का बयान बोले पाक अदिकरित कश्मीर हमारा था है और रहे माराश में अन्डिये के महायूती कड़मंदन में अभी भी साथ सीटों पर फंसा है पेज बोले देश की सम्विधानी संस्ताओं को कॉंग्रिस ने कुछला बीजेपी सम्विधान को मानती है सर्वो परी बीजेपी ने पचास फीज़ी का किया इस्तमाद बिली शराब भोटाले में सीब्याई ने किक कविता को गिरफ़तार किया जेल में छे घंटे पुछ साथ के बाद गिरफ़तारी हुई माराश्ट में बीजेपी का धुहादार चुना पर चार्ड जेपी में लिटा ने की गोंडिया में जनसबाद 14 अपरेल को इस अकॉली और बंदारा में अमिद शाकी रैली हो अर्विध केज़िवाल की अर्जीवर सुप्रिम कोड 15 अपरेल को सुनवाई करेगा केज़िवाल ने एडी की कारवाई को खैर खानों ने बताते हुए अपनी गिरफतारी को दी है चुनाथ चार्ड जून को काउंटिंग गे पर सबसे तेज सबसे सठीक नतीजे बारसों से जादा रिपोर्टर्स के साथ देखे ये देश के सबसे बड़े नेटवर्ग न्यूज एटीम इंडिया पर समाजवादी पार्टी के गोशनापत पर यूपी के डिप्टी सीम केशब उस्ताद मौरे निकसातंद बोले एसबी का घोशनापत भुचारी कनार सुर्थम में बने रहने का सिर्फ एक स्टन्ट है यूपी सरकार के मंत्री और मैंपुरी से बीजेपी प्रत्याशी जैवेश सिंग ने किया जीत का दावा बोले मैंपुरी की सीथ इसवार बीजेपी की जोली में आएक राजिस्तान की नागौर सीथ से बीजेपी कैनिडेट जोती मिर्दा का कॉंग्रेस बत्याशी हनुमान बेनिवाल पर बड़ा हमला बोली जीतने के लिए लोगों से जूट बोल रहा है हनुमान बेनिवाल तमिलाडू से बुलिट चलाकर यूबी के प्यागराज पहुंची राजलक्ष्मी मांडा प्रधान मद्री मोदी को 30 बार प्येम बनाने के लिए पुशार अभ्यान पर निकली है बीशन गर्मी से निपढ़ने के लिए आक्शन में के इन सरकार प्येम मोदी न लू और बीशन गर्मी से निपढ़ने के लिए तैयारियों की हाई लेवल मीटिंग सिक्के में 17,000 फीट की उन्चाई पर गर्जी, भार्टी मिसाईल, सेना ने चीनी टेंक और बख्र बंद गाड़ियों को जमी दोस करने के लिए अभ्यास भी किया पंजाब के मुखे मंद्री भगवंतमान की सुरक्षा गो लेकर ट्यार जियर में बनेगी एम रणनी टीसी अमर्विन के जिवाल से होनी है मुलाकार जैपुर में मौरिंग वाफ पर निगली यूटी से चेन स्नाचिंग हिम्मत दिखागर टीम बदमाशों के अकेले बिड़गे महीला सीसी टीवी में खायद हुई वार्टा माराश के पुडे में मामली विवाद में कार चालक के साथ बुई तरह से मार पीट हुई गुजराद के मौरवी में नए बस्टैंड के पास असमाजी कत्वों ने मचाया सबर्दस तरीके से हंगामा यूबी के सुनबर जिरे के गोरावल कोतावली क्षित में कोतवाली क्षित में दो बक्षों में जमकर मार पीट समजी के खेट सेट ट्रैक्टर ले जाने के बाद हुआ विवार चट्रीस गड़ के विलासपूर में लोन और इन्वेस्टमेंट के नाम पर की गई करोड़ों रुपे की दोका रड़ी पती गिरफदार पत्नी फराव 36 गड़ में A.C.B. और E.O.W. की टीम ने बारहां से जगोपर की चाप इमारी शराब कारोबारी से गुड़े C.A. के दफ़कर और आवास में टीम ने दबिश थी इन दोर हाई कोट के आदेश पर धार की बोच्छाला में सर्वे का काम लगा तारचारी 22 वेड़ी ने A.C.A. की टीम ने सर्वे किया 36 गड़ के बिलाई में स्टी रिथार्टी ओप इंडिया लिमित्विट के प्लांट में आग से कोहराम मच गया प्रोड़क्शन ठप हो गई दो घंटे की मशकच वराद आग पर पाए गया खाबूर राजिस्तान के उदेपूर में तेज अफ़तार का कहर कारसावार ने वज़ूर को रौना मदबदेश के उचेह में ईद के दौरान इसराइल के खिलाब नारे बाजी का वीडियो हुआ वाईरल हिंदू संटरुने ने कारवाई जिमान की जांच में जुटी पुलिस मदबदेश के सिंग्रॉनी में आदी वाजी वीवर्ट को नहीं मिला एंबुलिंस पत्री को कंदे बे लाद कर 10 किलो मिटर दूर अफॉस्पिकल लाया पत्री केरिल के वाईराइट में जंगलों में आग लगने से हरकम मच गया जंगलों का 20 किलो मिटर से जादा का इलाका दधखता हुआ नजर आया यूबी के जहासी में मकान में आग लगने से लाकों का नुकसान शॉट सर्कृट से लगी थी मकान में आग मदब देश की खनवा में दो अलग लग जों पर आग का तकहर एक मकान और एक तुखाद जलकर पूरी तरह से राक दिली में खंबे से ठकराई डीडीजी की इकला स्वा बस ड्राइवर समेथ 18 प्रसेंजर्स हुए खाया दिली के नंदनगरी में महिला को कार से कुचलने का आरोपी गिरिफता ती दिन पहले हुई ती घटना पाकिस्तान में इमरान खान को सताय देश के दो तुखले होने का डर और मौजूदा राजने तिक तक्रम की तुलना उनी से कट्र के बंगा देशी उट से कर दी मौसर विबान ने मौजूद जल्दी आने की संभावना जटाई जुलाई से सितंबर तक काई राजो में सामान ने से जादा वारिश होगी बिहार के गुपाल गंज में संपत्ती बटवारे के बिवाद में एक परिवार के तीन लोगों पर ठारदा रप्यार से हमना जालेवा हमले में पती पत्मी और बेती गंभी रूप से खायल हो गए बिहार के मुंगेर में बेखाफ हुए बदमाज दुकानदार से रंगडारी की मांग पर त्री जम करते जाई बिहार के गोपाल गंध में युबट में चाकु मारका तीन लोगों को जखमी कर दिया गटन के बाद आरूपी फरार हो गया यूबी के खाज़बुर में बक्से में महिला दुशा मिलने के मामले में फुलस की कारवाई एक महिला जमें तीन आरूपी गिरफदार यूबी के देवरिया में दो चात्राओं पर ऐसी डेटैक्से संसानी मोटर साइक और सवार यूब को निकितना को दिया अंजाँ बंद्बदेश के रतला में दो अपरेल को मिली यूब्टी की लाश मामले में परदाफाश अप्तिया मामले में आर्मी में सिपाई को दिरफटार किया दिया आईपेल में आज लखनों सूपर जाइंस और डिली कैपिटल्स के लीच मुझाबला लखनों के एकाना सेडिया में खेला जाएगा मैच आईपेल में मुंबे इंडियन्स की रॉयल चैलिंजस बेंगलूरू पर पड़ी ती साथ विकेट सेहराया जस्तूरी बुम्रा ने चिपके पांच विकेट वेगलूरू के खिलाब मुंबे इंडियन्स के इशान किशन और सूरे कुमार का चलाबला दोनों ने के लिए अच्छत की एफ़ारी आतन की हमलों की साथ विकेट सेहरे के दो संदीग दो कुमार के राया केनिया में पार्ट से भीशन तबाही दो हजार से जादा लोग हुए विस्था पे खजाकिस्तान में भीशन बार्ट से आठ हजाद से जादा जानवों के लौट से अधिसो से अधिक घर बार में डूबे हैं केरिबियाई देश हैती खादे संकट पर युएन की संस्था वर्ल्ट फूट प्रोग्राम का बयानी तो 2010 के भुकम के बाद से सबसे खराब खादे संकट का सामने कर रहा है थी लक्षिन कोरिया के राश्पदी यूंसुक यूओल की कंदरवेटी पार्टी का संसुदी एचिनाम में छटका विपक्षी पार्टी ने पढ़ी चीप इंटर चीए और अमेरिका की राश्पदी जो बाइटन ने चीन से फिलिपीन्स की रख्षा करने काशा़ वादा दक्षिन चीए सागर में किसी भी हमले सिर्फ फिलिपीन्स को बचाएगा अमेरिका और इस वक्त मॉनिंग फ्राइम में बड़ी खबर आपको बता दे इस वीडियो में हमिदलरह्मान लोगों से ये कह रहे हैं कि चुनाफ खत्म होने के बाद केंद्रियबल तो यहां से चला जाएंगा उसके बाद उनकी पुलिस के साथ लोगों को रहना होगा इसलिए वोट बर्माद न करें अब बंगाल बीजेपी ने इस वीडियो के आधाद पर इलेक्शन कमीशन से हमिदलरह्मान के खिलाफ काररवाई करने की मांग कर दी है उत्तर दिनाचपुर के चुपडा से हमिदलरह्मान विधाय के हमिले है और 2022 में विदान सबाद चुनाफ के दुरान भी इनके विवादास पत बयान ने खूब तूल पकड़ा था भी एक बात फिर से विवादास पत बयान दिया है और अब बीजे पीछ आती है कि चुनाफ आयोग इस पे दखल दे अब इस पर बीजे पी नेता शुबंदू अधिकारी ने तुर्मल कॉंगर्स विधायक हमिदलरह्मान का वीडियो पोस्ट करते हुए सोशल मीडिया प्लैटफॉम एक्स पर लिखा चुबडस टीमसी विधायक हमिदलरह्मान अपने खिलाफ दर जापरादिक मामलों के लिए जाने जाते है यहां उन्हें वोटरों और विपक्षी पार्टियों के कारेकरताओं को धंकाते हुए देखा जा सकता है उनका आदेश साफ है एक बार चुनाव खत्म हो जाने के बाद केंद्रिय बल चले जाएंगे और एक मातर बल जो रहेगा वो उनका यानि तर्मल कांगरिस का है मतदाताओं और विपक्षी पार्टियों के कारेकरताओं को उनसे निपटना होगा मैं चुनाव आयुक से चोपड़ा से टीमसी विदायक हमिदलरह्मान के ध्थम की बरे वीडियो पर संग्यान लेने का अग्रह करना चाहूंगा जो सपष्ट रूप से मतदाताओं को डराने की कोशिश कर रहे हैं ये एक्स पोस्ट किया है शुवेंदू अधिकारी ने मौनिंग प्राइम में बड़ी खबार पश्ची मंगाल की मुख्यमंत्री ममताब एनर्जी को गुरुआर को जल्पाई गुरी में आजीब स्थिती का सामना करना पड़ गया ममताब एनर्जी के खाफले के सामने जैश रिराम के नारे लगे जैसे ही उनका काफला चलसा इलाखे पहुँचा वहां मौझूद बीजेपी कारिकरता उन्हें जैश रिराम के नारे लगाए हलागी इस घटना पर ममताब एनर्जी ने कोई किसी तरह का रियाक्शन कोई प्रतिक्रा नहीं दी चलसा इलाखे में बीजेपी उमीदवार के समर्थन में बीजेपी की रोड मीटिंग चल रही थी इसी दोरान मुख्य मंत्री का खाफिला कौन वाए वहां से बुझरा बीजेपी कारिकरता वहां मौझूद थे बड़ी संक्या में जैश रिराम के नारे उन्होंने लगानी शुरू कर दिये सीम का खाफिला वहां पर कुछ सेकिंड्स के लिए रुका जरूर लेकिन बिना कुछ कहे फिर वहां से सीम आगे निकल गई किसी तरह का कोई रियाक्शन कोई प्रक्रिक गया मुख्य मंत्री की तरफ से नहीं दी गए जल पाई बुड़ी पच्छी मंगाल की दश्मीर हम आपको दिखा रहे हैं जहां लोगों ने बीजेपी कारकरताओं ने जैश्री राम के नारे लगा दिया अरुदर संदेश खाली में महिलाओं के खिलाफ अपराद और जमीन कबजा से जुड़ी शिकायते दर्श करने के लिए सी बी आई ने एक एमेल एड्रेस जारी किया है सी बी आई ने ये खदम कलकता हाई कोट के आदेश के बाद उठाया है सी बी आई का दावा है कि एमेल एड्रेस संदेश खाली at the rate cbi.gov.in संदेश खाली के लोगों के लिए महिलाओं के खिलाफ अपराद और जबरन जमीन हरपने की शिकायत दर्श कराने के लिए एक मंच के रूप में काम करेगा कलकता हाई कोट ने आपको बता दे 10 अपरेल को संदेश खाली में महिलाओं के यौन उत्पीडर और जमीन पर कबजे के मामले की जाँच सी बी आई को सौपी थी अब ये जो इमेल है वो इमेल आईडी जारी की गई है अनि लोग जो हैं संदेश खाली के किसी भी तरह की कोई शिकायत हो तो वो इस पर दर्ज करा सकते हैं तो आपको बता दें सी बी आई को कलकता हाई कोट ने ये जाँच सौपी थी और ये जो इमेल एड्रेस है उसमें संदेश खाली at the rate cvi.gov.in इस पर अपनी शिकायत लोग दर्ज करा सकते हैं मौनिंग प्राइम में बड़ी खबर प्रधानमंतुरी नरिंद मोदी पर दिये गए मीशा भार्टी के विवादा स्पत बयान पर सियासी खवासान मचा हुआ बीजेपी ने मीशा भार्टी के वायान को आड़े हातों लिया और उन पर सवालों की जड़ी लगा लिए बीजेपी अध्यक जेपी नड़ा ने भी मीशा भार्टी के वायान पर पलटवार किया उन्होंने का कि विरोधी पार्टी के नेता मोदी जी को गाली देते रहते हैं जेपिनड़ा ने कहा कि विपक्ष की हताशा अब चरम सीमा पर है और वो लोग निराशा की वज़े से ही ऐसी बायान बाजी कर रहे हैं जेपिनड़ा ने कहा कि जो लोग खुद बेल पर हैं वो आज मोदी जी को गाली दे रहे हैं अभी अभी मीजा भारती ने अभी इतने फ्रस्टेटड हो गए हैं आप बोलते हो मोदी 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 और ये मोदी जी को गाली देते रहते हैं कभी सांप कभी बिच्छू कभी क्या कभी क्या इनकी निराशा इनकी हताशा इनका फ्रस्टेशन चरम सीवा पर है अभी जिसने 23 साल तक सबसे सर्वोट पद पर रहकर के 12 साल से ज़्यादा चीफ निस्टर और अब 10 साल से ज़्यादा प्रधान मंत्री के रूप में मोदी जी ने देश के प्रधान प्रशासक के रूप में काम किया और एक भी दाग नहीं है ऐसे को मिसा भारती बोलती है मैं चुराओं के बाद जेल में भेड़े है ऐसा फ्रस्टेशन ऐसा निराशा ऐसी निराशा आप बताईए मैं फिर से बोलता हूं लालू सेहत के बेल पर है की नहीं है चारा घोटाले में इन्वार्ड है की नहीं है और लोगों से मिसा भारती पर अंजाम है की नहीं है जो खुद बेल पर हो जिनसे खुद पोच्टा छोरी हो वो आज मोदी जी को गाली दे रहे हैं दरसल लालू कुस्ता द्यादव की बेटी और आर्जेडी उपीदबार मिसा भारती ने प्रदान मंत्री नरेंद मोदी पर विबादा सपत बयान दिया था उन्होंने एक चुनावी कारिक्रम में कहा कि हम सत्ता में आए तो प्रदान मंत्री नरेंद मोदी जेल जाएंगे आर्जेडी ने मिसा भारती को पाटली पुत्र लोगसवा सीट से कैंडिडेट बनाया है और आप आपको बताते हैं मिसा भारती ने ये प्रदान मंत्री को लेकर बयान दिया कि अगर सत्ता में आए तो प्रदान मंत्री जेल में जाएंगे जो इंडिया गट बंधन है तीस लाख रोजगार दे रहा है उसमें उनको तुस्टी करन दिख रहा है किसानों की आए दुगनी करने की हम बात कर रहे हमें में MSP लागू करने की बात कर देंको तुस्टी करन नजर आ रहा है आज बेटे के लिए वोट मंगने गए थे काहे ने परिवार वात पे बूल ले पुबंध हो गया प्रदान मंत्री जी का अगर देश की जंता ने कहीं हमें मौका दे दिया इंडिया गट बंदन को परदान मंत्री से लेकर के जितने भी भाजपाने था हैं जेल के अंदर बंदो और मीसा भारती के बायान पर आरजेटी की अब प्रतिक्रिया सामने आई है उन्होंने इसे बेफजूल का मुद्दा बता दिया तो वहीं चिराग पास्वान ने बदले की भावना से दिया गया बयान बताया है मीसा भारती के बायान को ये विंडिक्टिव पॉलिटेक्स है ये बदले की भावना अगर आपके पास कोई आरोप है आप आरोप लगाई है ना दो हजार चार का समय ऐसा था युपिया की सरकार का जब एक के बाद एक घोटाले हम लोगों ने देखे थे और जितनी भी कारवाई हुई है उन घोट पॉर्णिक प्राइम में ब्रेकिंग न्यूज आपको देदें लोगसबा चुनाव की बोटिंग से पहले कॉंग्रेस के लिए नई मुश्किल खड़ी हो गई है क्योंकि इस बार टिकट बटवारे को लेकर महराश कॉंग्रेस और मॉंबई कॉंग्रेस की भीच ठंग गई कॉंग्रेस को मॉंबई में तीन सीटे मिलने के उमीद थी और खुद वर्शाग आइकवार्ट दक्षण मध्य मॉंबई से इलेक्शन लड़ना चाहती थी नाराज हैं और अब इस बात को लेकर उन्होंने शिकायत भी की है नाना पटोले के तो आपको बता दें कि अभी भ भी की है खुद भी चुनाव लड़ना चाहती है दक्षन मध्य मॉंबई से वर्शाग आइकवार्ट और अपनी शिकायत को लेकर मॉंबई कॉंग्रिस के नेता अच दिल्ली भी पहुंचेंगे मॉंबई कॉंग्रिस की अध्यश वर्शाग आइकवार्ट के साथ कई नेता दिल्ली ने में पार्टी आला कमान से मुनाखात करने वाले हैं इस दोरान मुंबई में कॉंग्रिस को तीन सीटिये जाने के मुद्धे पर भी चर्चा होनी है और मॉर्णिंग प्राइम में अब रुख करते हैं बिहार का बिहार के पूर्णिया से इंडिपेंडेंट कैंडिडेट पपू यादव के कारयाले में पुलिस ने चापे मारी बड़ी संख्या में पुलिस बल लेकर SDPO वहां पहुँचे थे घटना की जानकारी जब पपू यादव को मिली फॉरण वह अपने चुनाफ कारयाले पहुचे इस दोरान उनकी पुलिस अधिकारी के साथ महां बहस भी हो गई उन्होंने पुलिस किस कारवाई को साज़िश बताया साथी साथ उन्हें परिशान करने का आरोप भी लगाया गया वहीं पुलिस ने अपनी कारवाई के दोरान पपोई आदव की प्रचार गाड़ी को जब्ट भी कर गया पुलिस का ऐसा दावा है कि बिना किसी पर्मिशन के गाड़ी प्रचार में लगी थी इस दोरान पपोई आदव की जो सपोर्टर्स हैं उन्होंने चम कर वहाँ नारे बाजी भी थी दंगे की आशंका जताते हुए लोगों से शान्त रहने के अपील कर डाली मौका ईद का था लेकिन ममता बिनट जी ने दंगे का जिक्र किया यही नहीं उन्होंने वहाँ मौझूद लोगों को साथान करते हुए एनाईये पर भी निशाना साथा लोग सबा चुनाव से पहले दंगे से जड़ा ममता का ये कोई पहला बयान नहीं है क्योंकि इससे पहले उन्होंने एक चुनावी रेली में राम नवमी पर दंगे की आशंका जताई थी उनकी ये रेली बंगाल की अलिपुर्द्वार में हुई थी 17 अप्रेल को राम नवमी है उसके दो दिन बाद यानि 19 अप्रेल को पहले चरण का मतदान होगा और ममता ने आशंका जताई थी कि पहले चरण के मतदान से दो दिन पहले यानि राम नवमी के दिन दंगा हो सकता है ममता का ये बयान आए ज्यादा वक्त नहीं बीता था कि उनका दंगों से जुड़ा एक और बयान आ गया बीजेपी ने ममता के इस तरह के बयानों को चुनाव में हार का डर माना और दावा किया कि इस बार बंगाल के नतीजे हैरान करतेंगे पिछले साल बंगाल के कुछ इलाकों में राम नौमी पर दंगे हो गए था बंगाल सुलक उठा था राम नौमी से पहले ममता बार बार उसी ओर इशारा कर रही है और दंगों की आशंका जता रही है इधर यूपी के कानपूर में समाजवादी पार्टी के विधायक अमित बाजपई की वहां के पुलिस वालों से ठीकी बहस हो गई और उन्होंने आरोब लगाया कि पुलिस वालों ने ईद के मौके पर नमाज बढ़ रहे लोगों के साथ बत्तमीजी की और जब इसका विरोध किया गया तो समाजवादी पार्टी के नेता समराथ विकास यादव को पुलिस ने हिरासत में ले लिया और इसी के बाद महां ऐसा बवाल हुआ कि बात बुरी तरह बिगड़ गए अपने कुछ समर्थकों के साथ विधायक अमित बाजपई थाने पहुँचे और पुलिस वालों पर हल्ला बोल दिया इस बहस के दोरान वो कभी टेबल पर हाथ पटकते दिखे तो कभी उन्होंने घुस्से में पुलिस अधिकारी को उंगली दिखाते हुए हद में रहने की चेतावनी भी ती जब पुलिस वाले समराट विकास यादव को छोड़ने के लिए राजी नहीं हुए तो समाजवादी पार्टी के वो सभी कारे करता खुद को भी गिरफतार करने की मांग करने लगे पुलिस के मताबिक समाजवादी पार्टी के जिस समराट विकास यादव को गिरफतार किया गया उन्होंने माहौल बिगाडने की कोशिश की थी उन पर ईद के मौके पर लोगों को बढ़काने के आरोप लगे और पुलिस ने दावा किया कि इसी वज़े से उन्हें इरासत मिलिया गया पुलिस के मताबिक कानपुर के शाही ईदगा में ईद के जश्न के दोरान समराट विकास यादव ने लस्सी बांटने के लिए एक स्टॉल लगा दिया था जब कि उन्हें इस बात की इजाज़त नहीं मिली थी पुलिस के मताबिक जब उन्हें रोका गया तो वो ईदगाहक के दर्वाजे पर ही धरने पर बैट गया इससे आने जाने का रास्ता जाम होगे इसके अलाबा वहां पहुंचे कई और लोगों को भी जान पूच कर परिशान किया गया बटाए गया कि इसके बाद पहले तो समाजवादी पार्टी के कारेकरताओं ने उसी ईदगा के बाहर नारेबाजी की और फिर विरोज जताने के लिए ठाने पहुंच गए उद्धर दिल्ली शराब गोटाला मामले में BRS सनेता के कविता की मुश्किले और बढ़ गई दिल्ली शराब गोटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में ED के बाद BRS सनेता के कविता को CBI ने गरफतार कर लिया उनकी गिरफतारी तिहार जेल से हुई जहां वो पिछले कई दिनों से नियाई किरासत में है इस मामले में CBI ने पिछले अफ़ते उन से 6 गंटे पूश्टाज भी की थी खबरे की जांज एजिंसी सुबह के कविता को कोट में पेश कर सकती है पश्ट मंगाल में संदेश खाली मामले की जांज कर रही CBI ने शिकायतों को दर्ज करवाने के लिए एक इमेल आईडी जारी कर दी इसके साथी पीडितों से अपील की गई वो बिना डरे इस इमेल पर अपनी शिकायत दर्ज करा है जैन के महाकाल मंदर परिसर में खुदाई में मिला एक हजार साल पुराना मंदर जुलाई में पूरी तरह बन कर तयार हो जाएगा पताएगे कि इस शिव मंदर की उचाई 37 फीट होगी इस प्राचीन मंदर के अफशेश जून 2021 में मिले थे हर्याना के महिंदर गड़ में उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब वहाँ ईद की छुटी के दिन चात्रों से भरी एक स्कूल बस भीशन हादसे का शिकार हो गई इस घटना में आठ बच्चों की जान चली गई 15 से ज़्यादा बच्चे घायल हो गई हादसे के बाद जी एल पब्लिक स्कूल नाम के उस स्कूल की प्रिंसिपल को हिरासत में लिलिया गया क्योंकि ईद की सरकारी छुटी होने के बाद भी स्कूल को खुला रखा गया और स्कूल जाते हुए वो बस हादसे का शिकार हो गई गटना वाली जगह से आई तस्वीरों को देखकर ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि वो हादसा कितना खतरनाक रहा होगा क्योंकि उस्कूल बस के परखचे उड़े नजर आये इसके बाद वो बस सीधे एक पेड़ से जा भीड़ी और जोरदार टक्कर के बाद वहीं पलट गई आरोप लगा कि हादसे के वक्त उस्कूल बस का ड्राइवर नशे में धुद्थ था चश्मदीदों के मताबिक वो स्कूल बस उस पेड़ से इतनी तेज अरफ़तार में ठगराई कि कुछ हात्रों की वहीं जान चली गई आला कि सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस की टीम ने आसपास के लोगों की मदद से घायल हुए बच्चों को अलग-अलग अस्पतालों में भरती करवा दिया ताकि जल्द से जल्द उनका इलाज शुरू किया जा सके लेकिन इस घटना की खबर लगते ही उन लोगों के होश उड़ गए जिनके बच्चे हादसे का शिकार हुए और इसके बाद तो वो सीधे उन अस्पतालों की ओर दोड़ पड़े जहां घायल बच्चों को भरती करवाय गया वहाँ लोगों की भारी भीड जमा हो गई कुछ परिजन तो अपने घायल बच्चों को गोध में ही उठाकर इलाज के लिए इधर उधर भटकते दिखाई दिये जो बस हादसे का शिकार हुई वो महिंदरगड में मौझूद जी एल पब्लिक स्कूल नाम के प्राइबेट स्कूल की थी और घटना के वक्त उसमें करीब 40 चात्र मौझूद थी लेकिन सबसे हैरानी की बात ये रही कि ईद की सरकारी चुट्टी वाले दिन भी वो स्कूल खुला हुआ था हादसे के बाद हर्याना की शिक्षा मंतरी सीमा त्रिखा ने अश्पताल में जाकर गायल बच्चों का हाल जाना उन्होंने इस मामले में सक्त जांच के आदेश दिये और स्कूल प्रशासन के खिलाफ कारवाई की बात कही चुट्टी के दिन स्कूल चल रहा था जो पूरी तरह से गैर कनोनी देए पधान मंतरी नरेंद्र मोद में भी तेजी देखी गई है तेल की खिम्तों में भी तेजी देखी गई है और स्यादा जानकारी के लिए Money Control Pro पर लॉग इन करें आपनाक हादसे पर दुख जताया और पीडित परिवारों को हर संभव मदद का भरोसा दिया क्योंकि इस भैंकर हादसे ने हर्याना ही नहीं बलकि पूरे देश में खलबली मचा दी यही वज़े रही कि हर्याना सरकार पौरन आक्शन में आ गई इस मामले में उस स्कूल की प्रिंसिपल पर भी गंबीर आरोब लगे और इसलिए पुलिस ने उन्हें हरासत में ले लिया क्योंकि दावा क्या गया कि जो स्कूल बस हादसे का शिकार हुई उसका ड्राइवर नशे में था और बस चलाने की हालत में नहीं था लेकिन आरोब लगे कि इस बात की जानकारी होने के बाद भी जील पबिक स्कूल की प्रिंसिपल ने कोई कारवाई नहीं की यही वज़े रही कि पुलिस उन्हें पूश्टाज के लिए अपने साथ ले गई प्रिंसिपल को हिरासत में लेने के साथ ही पुलिस ने उनके दफ्तर से कुछ दस्तावेज भी जब्त किये जिस जिसने कानून तोड़ा उन सब के खिलाव कानूनी कारवाई होगी इस दिल दहला देने वाले हादसे को लेकर मचे बवाल के बीच हर्याना का परिवहन मंत्राले भी आक्शन में आ गया और संत्रे के रंग का जिक्र करते हुए बीजेपी परतंस का साथ इस वीडियो में महागटबंधन में उनके सयोगी और वी आईपी पार्टी के चीफ मुकेश सहनी फिर नजर आए एक दिन पहले तेजस्वी के मचली खाने वाले वीडियो में भी मुकेश सहनी उनके साथ दिखे थे और अगले दिन आए इस नए वीडियो में भी मुकेश सहनी और तेजस्वी एक साथ संत्रा खाते दिखे इस नए वीडियो में तेजस्वी से ज्यादा सन ओफ मल्ला कह जाने वाले मुकेश सहनी बोलते दिखे उन्होंने संतरे के रंग का जिक्र किया और आशंका जताई कि उनके संतरा खाने को विरोधी दर्म से जोड सकते हैं मुकेर सेनी ने संत्रा घाने के बहाने पिछड़ा कार्ड भी खेल दिया इसके बाद तेजस्वी ने वीडियो में बताया कि उन्हें ये संत्रे बिहार के जमूई के लोगों ने दिया तेजस्वी और मुकेर सेनी का ये नया वीडियो ठीक उसी तरह बनाया गया जैसा एक दिन पहले आया मचली खाने का वीडियो था फर्क बस इतना था कि पहले वीडियो में दोनों ने ता बिहारी स्टाइल में मचली, रोटी, मिर्ची और प्यास खा रहे थे उनके पास पीने के लिए सत्तू, बेल का जूस और मठा थे और तूसरे वीडियो में उनके पास खाने के लिए केवल संत्रे थे और तेजस्वी आदब के मुताबिक वो संतरे भी उन्हें जनता ने दिये थे और उन्होंने वही संतरे खाते हुए नया वीडियो बनाया और बीजेपी पर निशाना साथा वीडियो में तेजस्वी के साथ दिख रहे हैं मुकेश सैनी ने भी यही बात दो राए आरजेटी ने जैसे ही संतरा खाने का वीडियो शेयर किया और भगवारंग के मुद्दे पर बीजेपी को घेरा बीजेपी ने भी पलटवार कर दिया ये तो इस देश की जनता का दबाव है जो तेजस्वी और उनका पूरा परिवार हरे से के सरिया की तरफ शिफ्ट होते दिख रहे हैं इस से पहले तेजस्वी के मचली वाले वीडियो पर भी बीजेपी ने सवाल उठाये थे क्योंकि वो वीडियो नवरात्र के दौरां आया था और इसके अगले ही दिन तेजस्वी ने बीजेपी पर निशाना सागते हुए एक और वीडियो शेयर किया और भगवा रंग पर बिहार का सियासी पारा चड़ गया इस बीच पश्चिम अंगाल के मुर्शिताबाद में उस वक्ट देशत फैल गई जब चुनाब प्रचार के दौरान टीमसी के ही दो गुट आपस में भिड़ गए मामला तब और भड़क गया जब उन दोनों गुटों ने एक दूसरे पर बम फेंकने शुरू कर दिये और उसके बाद तो वो पूरा इलाका धमाकों की आवाज से गुंजुठा तस्वीरों में टीमसी के दोनों गुट आमने सामने नज़र आए टीमसी के एक गुटने सड़क के दूसरी तरफ से बमों की बारिश कर दिये इसके बाद जब उस तरफ से भी बम फेंके गए तो वो लोग वहाँ से भागते दिखाए दिये एक के बाद एक हुए कई धमाकों से चारों तरफ धुआ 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 हो गया काफी देड़ तक हुई बमबारी से पूरे इलाके में चीख फुकार मच गई लोग इधर उधर भागते दिखाए दिये बताय गया कि इस हमले में एक बच्चे और महिला समेथ पांच लोग बुरी तरा जखनी हो गये और ये सारा विवाद उस वक चुरू हुआ जब लोगसभा चुनाव के प्रचार के दौरान टीमसी के दो उम्मीदवारों के समर्ठक उस इलाके में पहुंच गया इसके बाद टीमसी के एक गुट ने दीवार पर अपने उम्मीदवार का नाम लिख दिया जिसकी वज़े से टीमसी का ही दूसरा गुट बढ़क गया और उन्होंने मार्पीट शुरू कर दी लेकिन थोड़ी देर में मामला इतना बढ़क गया कि दोनों तरफ से बंबारी शुरू हो गए इधर उत्तरप्रदेश के सुल्तानपूर में समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार भीम निशाद का नोटों की गड़ियों के साथ एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया उस वीडियो में वो अपनी ही पार्टी के एक विधायक को नोटों की गड़ी थमाने की कोशिश करते दिखाई दिये लेकिन उस विधायक ने कैमरे के सामने नोटों की गड़ीयां लेने से मना कर दिया ये वीडियो सुल्तानपुर में समाजवादी पार्टी के उफिस के उधगाटन के दोरान का बताये गया सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे इस वीडियो में सुल्तानपुर लोकसबा सीट से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार भीम निशाद अपने समर्थकों से गेरे दिखाई दिये। जैसे ही उनके हाथों में पैसों की कट्डिया आई उन्होंने वो पैसे ताहिर खान की तरफ बढ़ा दी लेकिन ताहीर खान ने नोटों के बंडल लेने से इंकार कर दिये। इस बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल के नीजी सचिव पर विजलेंस विभाग ने आक्शन ले लिया दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल के नीजी सचिव विभव कुमार को विजलेंस विभाग ने उनके पद से हटा दिया विभाग के मुताबिक विभव कुमार की न्युक्ति अवैद और अमान्य थी हाली में एडी ने शराब घोटाला मामले में उनसे पूर्टाज भी की थी रक्षा मंत्री राजनात सिंग ने आतंगवाद के मुद्दे पर पाकिस्तान को कड़ी चेतावनी दे दी साथ ही ये पेशकर्ष भी कर दी कि अगर पाकिस्तान इसे नहीं रोग सकता तो भारत इस काम में उसकी मदद के लिए तयार है यह दि पाकिस्तान को लगता है कि वह आतंगवाद पर काबू पाने में और समर्थ हैं तो भारत कासा योग प्राप्त करें इदर इद के जश्ट में शामिल हुई बंगाल के मुक्य मंतरी ममता बैनर जी ने दंगे की आशंका जता दी और लोगों से शांत रहने की अपील की इद के मौके पर कुलकता में एक कारिकरम आयोजित किया गया और इस कारिकरम में ममता बैनर जी और उनके भतीजे अभिशेक बैनर जी भी शामिल हुए मंच पर मौजूद ममता कुछ देर तक एक छोटे बच्चे को गोद में लेकर भी खड़ी रही इससे पहले उन्होंने लोगो टीमसी विदायक हमिदलरह्मान पर वोटरों को धमकाने का रोप केंद्रिय सुरक्षबल 26 तक है इसके बाद सबको हमारी फुलिस के रात रहना है धमकी का वीडियो वाइरल बीजेपी नेताश विंदु अधिकारी ने हमिदलरह्मान का वीडियो किया ट्वीट चुनाव आयोक से हमिदलरह्मान के खिलाप एक्षण लेने की मांग की पश्चिमंगाल के जलपाई गुडी के चालसा में मुक्हमंत्वी मम्ता बनर जी की खाफिले के सामने लगे जैश्री डाम के नारे मम्ता चलसा इलाखे में हली पैट से उतर कर कार से जा रही थी पुर्णिया में पप्पु यादव के सपोर्ट में उतरे आरजेडी के राष्टियों पाध्यक्ष देवें द्रियादव पार्टी का खुले आम विरोत किया तिजस्वी पर खलक टीकट बाटने का आरूप भी लगाया प्यम मोदी की जमु कश्मीर के उधंपुर में रैली प्रधानमंत्री के दोरे के मदे नज़र ड्रोन और गुम्बारे उडाने पर बैयान पाटली पुत्र से आर्जे डी उमीद्वार मीज़र भारती ने प्रधानमंत्री नरिंद मोदी के लिए दिया विबाद आस्पत बायान बोली सट्था में आए तो जेज जाएंगे पی-एम मीसा भार्टी के प्रदान मंत्री को लेकर दिये गए बायान पर बीजेपी का पलटवार बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड़ा ने कहा विपक्ष की हताशा चरम पर है बीजेपी नेदार अविशंगर परसाथ का मीसा भार्टी पर फलटवार बोले घोटाला करने वाले प्यम को दे रहें धंकी लेकिन रच्टाचारियों के खिलाफ कारवाई जारी रहेगी शिराग पासवा ने कहा बदले की भावना से ग्रसित है मीसा भार्टी अगर मीसा भार्टी के पास मोधी सरकार के खिलाफ कोई आरोप है तो पहले आरोप लगाएं राजिस्तान में दो जग़ों पर पीम मोधी करेंगे चुनाप परचार बाड़ मेर में करेंगे रैली दौसा में होगा रोट शुब तिलंगाना कॉंगरिस प्रदेश महासाजी मौमद फिरोज खान का बयान कहा AIMIM और कॉंगरिस पार्टी के बीच हुआ समझाता मैं दौड में नहीं हूँ आला कमान करेगा फैसला कॉंगरिस का सद्दी नोवेसी के सपोर्ट पर बीजेपी का पलटवार हेंडरी मंतरी और तिलंगाना बीजेपी अध्यर्च भीकिशन वेड़ी ने कहा हिंदों के खिलाफ काम करती है कॉंगरिस ग्रे मंतरी अमिच शाक करेंगे तावर तोर प्रचार यूपी के मुरादबाद में करेंगे रैली शाम को तमिलनाडू के मदुरई में होगा रोट शूँ यूपी के गॉंडा में बीजेपी सांसर ब्रिजबूजन शारणा सिंग को जिला अफ्रशासन का नोटिस बिना अनुमती धरजनों गाडियों के खाफिले के साथ घूमते पाए गए गए थे निमाचर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री विक्रमा दित्ति सिंग ने कंगना रनौट पर सादा निशाना कहा बगवान उनको सद्गुद्धी दे आपदा के समय कंगना ने क्शेतर के लिए क्या किया था उत्रप्रदेश के साहरनपूर में चुनापरचार करेंगे सीमयोग यादतिनाथ शाम को गंगो और देवबंद में करेंगे रैली 36 गड़ में लुन्डरा विदायक प्रबोध मिंज ने कॉंग्रेस पर पियम मोदी के खिलाफ साजू शचने का लगाया आरोब बोले कॉंग्रेसियों से पियम मोदी की जान को खत्रा है मत्रा में बीजे की उमीदवार हिमा मालीनी ने काटी गेहूं की फसल कड़ी धूप में खेतों में फसल काटती दिखी मद्रबदेश के अशोक नगरे में चुनापरचार के दोरान जियोतिर अधित्यसिंद्या का दिखा अलग अन्दाज अपने कैंपेन सौंग पर डांस करते नजर आए तमिलाडू में कॉंग्रस नेता राउल गांदी का चुनावी अभ्यान शाम को तिरुनेल वल्ली और कोयमबटूर में करेंगे रह लिए मद्यपदेश के पूफ सीम शिवरा सिंग चौहान ने स्वामी विवेका नंद सकी पीम मोदी की तुन्ना का विवेका नंद के बाद दूसरे नरेंदर हुए जिनके नितृत्व में हम भारत बिश्व गुरू के पत पर बैठते हुए देख पाएंगे जम्मू से कॉंगरिस के उमीदवार रमन भला के चुना परचार में हंगामा आपस में बिढगए कारकरताओं ने भाषण भी नहीं देने दिया केरल में कॉंगरिस नेता रमेश शेनित्थला का पियेम मोधी को लेकर बायान का मोधी के जितने दोरे केरल में होंगे कॉंगरिस किस्तिऴ उतनी मद्भूत होगी माराश कॉंगरिस में घवासा जारी, मुंबई कॉंगरिस अध्यक्ष, वर्श्रा गायकवार और तैयन ने परादिकारी आज जाएंगे दिल्ली, दिल्ली में हाई कमान के नेताओं से होगी उनकी मुलाकात डिफेंस मिनिस्टर राज़ना सिंग का बयान, बोले पाक अधिक्रित कश्मीर हमारा था, है और रहेगा मौरिंग प्राइम में बड़ी ख़बर, मद्द्रदेश का चिन्वारा जिला कमलनाथ का गड़ है और उनके बेटें नकुलनाथ एक बार फिर से कांग्रिस की तिकश पर अपने खिसमत आजमा रहे हैं लेकिन इस बार बीजेपी की भी पूरी तैयारी है बीजेपी ने भी कॉंग्रेस की पक्की माने जाने वाली सीट को अपने कबजे में लेने के लिए पूरी तरहां से कमर कसली है कमनलाथ के लिए छिंदवाडा कितनी बड़ी चुनो थी क्या छिंदवाडा जीतेंगे या होगी अगनी परीक्षा क्या बीजेपी कमनलाथ के गड़ में सेंद लगा पाईगी छिंदवाडा के दिल में कौन है ये दो तस्वीरें छिंदवाडा की सियासी लड़ाई को बया कर रही है बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों जीजान से छिंदवाडा पर कबजा करने की कोशिश में जुटे हैं लेकिन छिंदवाडा में कमनलाथ की पकड़ ऐसी है जिसको भेद पाना बीजेपी के लिए आसान नहीं होगा आई लव चिंदवाडा चुनाओ का मुसम है हर राजनितिक पार्टी को चिंदवाडा से प्यार है और चिंदवाडा की इस प्यार में कमनलाथ के चुकी गढ़ माना जाता है का मन टटोल रही है लेकिन क्या कमलनाथ की गढ़ में बीजेपी सेंद लगा पाएगी ये सवाल सभी के जहन में है नेता अपनी सियासी जमीन को मजबूत करने के लिए जनता के बीच है और न्यूज 18 इंडिया की टीम भी जनता से ये समझने में जुटी है कि आखिर उनके मन में कौन है कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ या फर बीजेपी के विवेक साहू कमलनाथ अपने बेटे को अपने सियासी गढ़ को सौपने में कोई कोर का सर नहीं छोड़ना चाहते और जनता की नबस टटोलने के लिए कमलनाथ अपने बेटे नकुलनाथ के साथ जनता के बीच में है इस बार कमलनाथ की करीबी बिछड़ गए हैं इसलिए साख दाउं पर है न्यूज 18 इंडिया ने नकुलनाथ से समझने की कोशिश की कि आखिर वो कैसे जनता को फिर से साधने में काम्याब होंगे ऐसा नहीं है कि इस बार नरेंद्र मोदी की लोग प्रियता का असर नहीं देख रहा है लेकिन कमलनाथ बार बार कह रहे हैं कि सरकार किसी की भी हो वो चिंदबाडा का विकास किसी कीमत पर रुकने नहीं देंगे एक तरफ परिवार की सियासी जमीन है तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के बंटी विवेक साहू चिंदबाडा के लिए नई उम्मीद बनकर उभरे है और इस बार चिंदबाडा में कमलनाथ की सियासी जमीन को धारा शाही करने के लिए मतप्रदेश के सीम मोहन यादव भी खुद मैदान में उतर चुके हैं वो लोगों को चिंदबाडा के विकास के रोड मैप के साथ साथ पीम मोदी के विक्सित भारत का विजिन भी समझा रही है और बाराइस पुद में कमल का वो रोग प्रतारित करते हैं नकुलनाथ जी के मन में दिल में आदीवास्थ नफरत ए जहर है तो इस बार छिंदबाड़ी के जनता भारती जनता पार्टी के साथ है चिंदवाडा की दिल में कौन है इस पर 19 अपरेल को जनता अपनी मुहर लगाएगी और 4 जून को पूरा देश्ट चिंदवाडा की दिल की बात सुनेगा मौनिंग प्राइम में अब बाद डिम्पल यादव की समाजवादी पार्टी ने मैंनपुरी लोकसवा सीट से डिम्पल यादव को कैंडिडेट बनाया है दिंपल यादव जय जान से चुनाव प्रचार में जुटी हैं और उन्हें मैंनपुरी सीट से समाजवादी पार्टी की जीट का दावा भी किया साधी साथ मौझूदा सरकार पर कई सवाल भी उठा दे इस वक्त हमारे साथ मैंनपुरी की लोपरी सांचत दिंपल यादव जी मौझूद है जिससे हम बात करेंगे मैंन चुनाव शुरू हो गया है किन मुद्दों को लेकर आप जनता के भी जा रहे हैं मैं समझती हों कि जो मुद्दे हैं वो जनता समझ रहे क्या मुद्दे हैं जहां प्रस्टर चार भी बहुत बड़ा मुद्दा है रोजगार भी बहुत बड़ा एक मुद्दा है महला सुरक्षा मुद्दा है किसानों की बधाली मुद्दा है महंगाई मुद्दा है इस बीच बीज़ेपी लगातार ये दावा कर रही है कि उत्रपदेश की 80 में से 80 सीटे वो जीतेगी और पूरे देश में बात करें तो 400 पार का दावा किये जा रही है आप देख लेंगे कि विपक्ष से चूक तो नहीं हो रही है लेकिन कहीं ना कहीं जो मौझूदा सरकार है वो किस तरह CB, CBI का और ED का प्रयोग कर रही है और हमें देखा और पूरे देश ने देखा कि किस तरह का भ्रष्टाचार बॉंड्स के माध्यम से किया गया है और पूरी पार्टी एक्सपोज़्ड है वे इस टाइम पर दूदू मुख्यमंत्रियों को जिल भेजा गया है और लगातार क्या डरा है अपने या दमखाने का प्रयास किया जाए ये इंडिकेशन है और हम सब को समझना होगा पूरे देश को ये बात समझनी होगी कि यही मौका है जब अपने मत्तधिकार का प्रयोग करें और सही दिशा में प्रयोग करें और मैं समझती हूँ काफी लोग जो एकदम खुल के सामने नहीं आ रहे हैं वो भी भाजबा के अगेंस में कह रहे हैं कि वोट करेंगे आपका और समाजवादी पार्टी का और कांग्रेस का एक गडबंधन हुआ है इंडिया गडबंधन क्या लगता है कितना असर होगा इस बार समाजवादी पार्टी ने अपनी भूमे का बहुत भगूभी निपाई है गडबंधन कर लगी तो गड़बंधन मजबूत है और सब अपना काम अगा ठीक से करेंगे तो भाजपा को राना बहुत मुश्किल नहीं होगा क्या उमीद जताई जाए कि जल्दी आप लोगों की संयुक्त रहलिया होंगे सब लोग अपने छेत्र में पूरी मजबूती के साथ लड़ेंगे एक अंतिम सवाल मैम कि क्या नहीं लगता है कि समाजवादी पार्टी टिकट बाटने में कुछ देर कर रही है या टिकट करने का क्या करना नहीं देरी नहीं हो रही है आप देखेंगे कि भाजपा वालों की भी टिकट और सभी पार्टियां एकदम एंड मुव्मेंट में आती है इस बार टिकट वित्रन हो रहा है क्योंकि बहुत सोच समझ के चनाव लड़ने वाला चनाव है तो इसमें मैं नहीं समझती कोई गलत बात है परेटन मंतरी जैवीर को यहां से उमीद्वार बनाया गया है कितनी बड़ी चुनोती होगा मैं समझती हूँ पूरा मेनपूरी छेतर उन्हें जानता है और आप देखेंगे कि लोग किस तरह वो डालेंगे आपको समझ आएगा बाद में जैसा कि आपने सुना यती डिमपल यादो जी जोकी मैनपूरी की सांसद है और आप से कुछ देर पहले सपा मुख्या अखले स्यादो ने भी उमीद्वार बनाया जाने पर कमेंट किया कि जैवीर सिंग पहले समाजवादी पार्टी को ही जिताते थे और क्योंकि कोई मंत्री सांसदी नहीं लणना चाहता कहीं ने कहीं उन पर दबाओ है और डिमपल जी का भी ये दावा है कि वो लगातार ये उनका गल रहा है और आने वाले समय में भी मैनपूरी एक बार फिर से समाजवादी पार्टी को भारी मतों से जिताते हुए नजर अधनाद रैली होगी वहीं राजिस्तान के बार मेर मेर में भी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी रैली करने वाले हैं बार मेर जैसल मेर लोगसभा सीच से बीजेपी के कैलाश चौधरी कैनिडेट हैं वहीं शाम साड़े तीन बजे प्रधान मंत्री मोदी दौसा प्रधान मंतरी नरिन मोडी और आज राजस्तान के अलावा जम्मु कश्मीर के उदमपुर में भी प्रधान मंतरी की रैली होने वाली है तो जम्मु कश्मीर के उदमपुर में प्रधान मंतरी मोडी की आज विशाल वैली होने है आज सुबह दस बजे उदंपुर में विजे शंकनाद रैली होगी प्रधान मंतरी विशाल जन्रसवा को यहां समूदित करेंगे भारी तादाद में वीजे बी कारकरता और लोग इस रैली में शिरकत करने वाले हैं रैली की पुरी तैयारियां कर ली गई हैं रैली के मंदे नजर शाम पांच बजे तक नो फ्लाइ जोन बना दिया गया है इस पूरे के पूरे इलाके को चपे चपे पर सुरक्षा कर भी तैयनात हैं बड़े बड़े होडिंग्स प्रधान मंतरी के लगे हैं विजे शंकनात रैली प्रधान मंतरी की होने वाली है जमुकश्मीर के उधंपुर में और तस साल में प्रधान मंतरी की ये तीसरी रैली हो रही है और उनके इस दोरे के मद्दे नजर सुरक्षा के तगड़े इंतजाम कर दिये गए हैं और बीजे पी के कारे करता उसके रावा बड़ी संक्या में लोग प्रधान मंतरी को सुनने के लिए यहां एक अत्रित होंगे और सुबह से ही यहां पर सुरक्षा के सबरदस्त बंदोबस्त कर दिये गए हैं बड़े-बड़े होडिंग्स प्रधान मंतरी के लग गए हैं दस बजे प्रधान मंतरी यह रैली करने वाले हैं प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी आजुदुमपूर के बटल वालियां इलाके में एक बड़ी जनसभा को संबोधित करने वाले हैं कड़ी सुरक्षा के बीच उनकी रैली की तैयारियां जोरो शोरों पर है, हाला कि चपे चपे पर ड्रोन से भी निगरानी रखी जा रही है, त्री लियर सुरक्षा अजेंसियां यहां पर मौझूद है, जम्मो कश्मीर पुलिस हो, CRPF और भारती सेना की जो जवान है, वो य सुरक्षा अजेंसियां यहां पर मौझूद है, और चपे चपे पर निगरानी रखी जा रही है, करीब 11 बजे परधार मंतरी श्री नरेंदर मोधी यहां पर लैंड करेंगे, और 12 बजे के करीब वो वापिस लोट जाएंगे, वीडियो जालिस राजीव के साथ, कॉमल सिं रखा है, जो अंदाज है, वो निराला है, चुनाब पर चार के दौरान, किरोडिलाल मीरा ने न्यूज 18 इंडिया से कई मुद्धो पर बातचीत भी किया महावला आपके सामने है, जो उसमें भार्जय जन्ता पार्टी के कारेकरता, आप मोटर साइकल से ले जा रहे हैं, एक जबे नुकड सबा है, उस नुकड सबा में, अंबीदवार के बारे में, हम भी विचार रखेंगे, हमारे MLS आपें, रामोतार जी बहर्याजु बहर्य समाज के लोगों ने मेरों का स्वागत किया है, और करनल पैसरा के किताब भी मेरों को बेंट किये, इस प्रकार से आप अंदाज लगा सकते हो, कि सब जाती वर्ग मोधी जी के साथ है, मोधी जी को बोड़ देना चाहता है, इस माहोल से आप आसानी से कहा जा सकता है, कि हमा लेकिन राजसान में कई सीटे आपकी फसी हुई है, यह खुपरचार है, यह भ्रामक है, कॉंग्रेस गुम्रा करके वोट लेना चाहती है, कोई सीट नहीं फसी हुई, यह तो इनका, मेरों को भी मेरी सीट भी जम में लडा था, सवाई मादो पृतो उसको फसी हुई बता दिया था, लेकिन में साधा 22,000 से चीट कर रहे हैं, क्या आपको आप लेकिन आपके समझत कह रहे हैं, कि लोग साब ने मेहनत बहुत की लेकिन इतना इनाम लोगा करता है, यह कितना अच्छा नाम है, कि कारकरता हिर्दे से, अंतर मंच से मेरे नारे लगा रहे हैं, मेरे को प्यार दे रहे हैं, इससे बड़ा कोई पद नहीं होता, मेरा कद इनों ने इतना बढ़ा दिया, कि उसके सामने पद कुछ भी मैतनी रहे हैं, लेकिन जो आपके समर्थक उमीद कर ले थे, डॉक्टर किरोरी लाल मीना को जिस तरह से आपके समर्थक, उमीद करेते हैं, मैं करमेणवादी कारेशू, माप फलेशू, कदाचने, भगवान कृष्ट्र के उप्देश में बरुसा करता हूं, कि समत में होगा, तो ठीक हैनी जो मिला है, इसको लेके जलता कि सेवा करेंगे। समर्थक कुछ डियास होंगे, आपको लगता नाराजगी का क्या नुकसान होगा बीज़ेटी का? मैं जितने भी नाराज समर्थक हैं, नाराज समाज हैं, उसको मैं मतदान पढ़ने तक 19 अप्रेल को मतदान होगा, तब तक सब को खुश करनूँगा, प्रसंद करनूँगा, और वैसे ही बोट दुलाऊँगा, जैसे मेरे को बोट दिया था। अशो के लोट के रहे हैं, यह जो आप 400 पार का नारा दे रहे हैं, इसका मकसद यह है कि आ पहुमत नानार आरक्षन खतम करना है। मोदी है, तब तक किसी प्रकार की छेड़का निकी जाएगी। और क्या इस बार सब्ता में आएंगे, यू-सी-सी लागू करेंगे। बिलकुल, यह हमारे एजेंटा में है, यह हमारी वचार धारा का मुख किस्सा है, अब की बार मोदी सरकार 400 पार करेगी, तो यू-सी-स मोदी लागू करेंगे। AI, MIM के बीच में, कॉंग्रस ने अपना कैडिडेट ना उतारने का फैसला कर दिया। मिले हुए हैं और यह हिंदूों के खिलाफ काम करते हैं। बड़ी बात यहां कैडी है, बीजेपी ने जीकिशन डीडी जो की केंद्रे मंत्री भी है, सीधे-सीधे निशाना साधा है, उन्हें का कि यहां तीनों बिले हुए AI, MIM, कॉंग्रस और BRS और यह हिंदों के खिलाफ काम करते हैं। यह तीनों कांग्रेस पार्टिय हो, MIM पार्टिय हो और BRS पार्टिय हो, तीनों एकी पार्टिय है, एकी ग्रूप है, तीनों का DNA एकी है, तीनों मिलके काम करते हैं। तीनों मिलके पुराने शेर के हिंदुओं के किलाव बात करते हैं, हिंदुओं का अलग-अलग 100-32 slums खाली करवाते हैं मजलिस पार्टी, कांग्रेस पार्टी सत्ता में तो कांग्रेस पार्टी समर्दन करते हैं M.A.M. पार्टी को, बियारस पार्टी सत्ता में तो बियारस करते हैं पूरे इम एम के इशारप पर नाचने वाले पूलिस को लगाते हैं पूरे हिंदुएं के किलाफ काम करते हैं मजलिस पार्टी उनका समर्दन में सरकार ठाइडती हैं और इदर उत्तरप्रदेश की पीली भीट लोकसवा सीट से उमीदवार जितिन परसाद का बड़ा बयान सामने आया है इंडिया अलाइंस के मैनिफेस्टो पर मुस्लिम लीग की छाप है ये उन्होंने कहा है जितिन परसाद ने ये भी काया कि देश की जनता से दूर हो चुकी है कॉंग्रेस सासाथ उन्होंने एक और बड़ी बात की कि सीए से पीली भीट में बंगाली समाज को फायदा मिलेगा ये बड़ी बाते कहीं है विपक्ष के मैनिफेस्टो पर मुस्लिम लीग की छाप है यानि जो मैनिफेस्टो है कॉंग्रेस का उसको लेकर सवाल उठा लें देश की जनता से दूर हो चुकी है कॉंग्रेस पार्टी खुद कॉंग्रेस में थे बीजेपी जॉइन की अब कैंडिडेट है पीली भीट से तो ये बड़ी बाते उन्होंने कहीं है पीली भीट से उमीदवार है जितिन परसाद बड़ा बयान उन्हों लिया है उन्होंने का कि सीए से पीली भीट में बंगाली समाज को फाइदा मिलेगा मेरे साथ जितिन परसाद जी मौझूद है वो पीली भीट से प्रत्याशी है अब की बार भाजपा के जितिन जी जब प्रधान मंतरी यहां आए थे तो उन्होंने सीए की काफी बात करी यहां पे सीए का पूरा मेसेज फैलाया जा रहा है उन्होंने बात करी क्यों सीए की जरूरत थी क्यों जो पाकिस्तान अफगानिस्तान से जो हिंदू लोग आ रहे हमारे भाई भेन के समान है मैंने देखा कि बिली भीट में काफी मुस्लिम पॉपुलेशन भी है तो आपको किया लगता है कि वो मसीए का मेसेज यहां पर कैसे लैंड करेगा कि सीए का मेसेज यह है कि यहां जिसे पधान मंतुजी ने भी कल अपने विचार रखे और बताया हिंदू और सिख भाई जो हमारे हैं जो किसी कष्ट में है उनके लिए भारत में दरवाजे खुले है और यहां बहुत बड़ी एक समस्या इसलिए आपको मैं बताना चाहता हूँ खास तोर से इसलिए रखी गई थी CAA की बात यहां बहुत बड़ी आबादी पंगाली समाज की जो एक समय में आजादी के बाद यहां पुनरस्थापत किये गए थे उन लोगों के अभी तक आज तक सतर साल बात तक उनके सिटिजन शेप उनकी पूर्णतनर कागज पूरे नहीं हुए है और वो उनको आज यह सरकार ने और पीली भीत में जो इती बड़ी संख्या है उसको हम लोगों को लाब मिलेगा जो मोधी सरकार ने सिटिजन अमेंट में नाट लाए है उसके तेहत यहां बहुत बड़ी अबादी होगी जो उसका लाब उठाएगी उनको अधिकार मिलेंगे और आने वाले समय में उनका पूरी तरीके से भारत में समयोजन हो जाएगा जो ऑपोजिशन है समाजवादी पार्टी हैं इंडिया अलाइंस की पार्टी हैं वो बहुत अपोस कर रहे हैं आज भी सिए को आपने कॉंग्रेस का मैनिफेस्टो भी देखा होगा उन्होंने बात करी है कि सिए टाइप 370 की बात करते हैं प्रधान मंत्री और आप 370 हो CEO लेजिसलेशन को वापस लिया गया है ऐसा है प्रधान मंत्री जी ने किया दिया ना कि जो इंडिया लाइंस का और वाकी लोग का मैनिफेस्टो है उसमें लगता कि मुस्लिम लीक की छाप है और आप जनता देखिएगा क्या फैस्ता लेती है कभी ऐसे बरदाश्ट ने करे हैं और किसी तरह की वोटों के लिए नहीं है देश के लिए कर रहे है और मॉर्निंग प्राइब में बड़ी खबार बंगाल में बीजे पी नेता शुविंदू अधिकारी ने तिर्मुल कॉंग्रिस विधायक हमिदुल रह्मान का एक वीडियो सोशल मीडिया प्लैटफॉम एक्सपर जारी किया है इसमें टीमसी विधायक हमिदुल रह्मान लोगों को धंकाते दिखाई दे रहे हैं इस वीडियो में हमिदुल रह्मान लोगों से ये कह रहे हैं कि चुनाफ खत्प होने के बाद केंद्रिय बल यहां से चला जाएगा उसके बाद उन मिले हैं और 2022 में विधान सबाद चुनाफ के दोरान भी इनके विवादा स्पत बायानों ने खूब तूल पकड़ा था अब एक बार फिर धंकाने के अंदाज में उनका ये बायान आया जरा सुनिए क्या कहा है उन्होंने लोगों से अब कर दो है जैंट्राल गॉंडेंटर फोर्स्स जोब इसतरीक पर्जुन्त ठागवे तार्बरे आमादरे इप फोर्स्ते शंग थाक दो बैए और बीजेबी निता शुबेंदू अधिकारी ने त्रिमिल कॉंग्रिस विधायक हमिदुल रह्मान का वीडियो पोस्ट करते हुए सोचल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्स पर लिका चोपडा से टीमसी विधायक हमिदुल रह्मान अपने खिलाफ दर्ज आपराधिक मामलों के लिए जाने जाते हैं यहां उन्हें वोटरों और विबक्षी पार्टी के कारेकरताओं को धमकाते हुए देखा जा सकता है उनका आदेश साफ है एक बार चुनाव खत्म हो जाने के बाद केंद्रे बल चले जाएंगे और एक मातर बल जो रहेगा वो उनका यानि तर्णमल कॉंग्लिस का है मतदाता और विबक्षी पार्टी के कारेकरताओं को उनसे निपटना होगा मैं चुनाव आयोक से चोपड़ा से टीमसी विदायक हमिदुल रह्मान के धमकी भरे वीडियो पर संग्यान लेने का अग्रह करना चाहूंगा जो सपष्ट रूप से मतदाताओं को डराने की कोशिश कर रहे हैं शुविंदु अधिकारी ने ये एक्सपोस किया है और इसमीच पष्टिमंगाल की मुख्यमंत्री ममतब अनरजी को गुरुआर को जलपाई गुड़ी में एक अचीब से हालात का सामना करना पड़ गया ममतब अनरजी की खाफिले के सामने जैश्री राम के नारे लग गए जैसे उनका खाफिला चालसा इलाके पहुंचा रेक्शन उनकी तरफ से नहीं आया मुख्यमंग इस तरह की जब भी कोई वाक्या होता है पेश आता है उनके सामने तो रियाक्ट जरूर करती है चालसा इलाके में बीजेपी उमीदवार के समर्थन में बीजेपी के एक रोड मीटिंग चल रही थी इसी दोरान महां से मुख्यमंग का ताफिला घुज़रा तो बीजेपी कारकरताओं ने जैश्री राम के नारे लगाने शुरू कर दी है मुख्यमंद्र का काफिला वहाँ पर कुछ सेकिंड्स के लिए रुका जरूर लेकिन ममताब एनर्जी ने कुछ कहा नहीं बिना कुछ कहे वो वहाँ से आगे बढ़ गए किसी तरह का कोई रियाक्शन कोई प्रकित गया उनकी तरफ से नहीं आई यहां से उनका काफिला गुजर रहा था कि अचानक वाज जैशी राम के नारे बीजे पी कारकरताओं ने लगाने शुरू कर दी मौनिंग प्राइम में बड़ी खबर संदेश खाली में महिलाओं के खिलाफ अपराद और जमीन कफ़े से जोड़ी शिकायत दर्श कराने के लिए सीबी आई ने अब एक एमेल एडरिस जारी किया है सीबी आई ने खदम कलकता हाई कोट के आदेश के बाद उठाया है सीबी आई का ये दावा है कि एमेल एडरिस यानी संदेश खाली at the rate cbi.gov.in संदेश खाली के पीडितों को शिकायत दर्श कराने के लिए एक प्लैटफॉर्म के रूप में, एक मंच के रूप में काम करेगा कलकता हाई कोट ने 10 सपरेल को संदेश खाली में महिलाओं के यहान उत्पीडन और जमीन पर खब्जे के मामले की जाँच cbi.gov.in और इस पे जो भी शिकायत है, किसी भी तरह की शिकायत है संदेश खाली के लोग इस पर अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं तो यह cbi.gov की तरफ से एक्शन लिया गया अभी cbi.gov.i को जाँच का जिमा सौपा था, कलकता हाइकोट ने उसके बाद cbi.gov.i ने यह खदम उठाया है, यानि अगर आप किसी भी तरह की कोई शिकायत है किसी के साथ बुरा वहवार वहाँ पर हो रहा है, वो महिला हो, पुरुश हो, या कोई भी हो वो जाकर इस एड्रेस पर ये इमेल एड्रेस जो है, cbi.i की तरफ से जो जारी किया गया है, उस पर अपनी शिकायत दर्च करा सकता है उदर बंगाल में बीजेपी नेता दिलीब घोष ने ममताव एनरजी पर बड़ा हमला बोल दिया अर्दवान में चाय पर चर्चा कारेगरम में हिस्सा लेने के बाद दिलीब घोष ने ममताव एनरजी को निशाने पर लिया मॉनिंग प्राइम में अब बात मीसा भारती के बायान की प्रदाम्तों नरिन मोधी पर दिये गए मिसा भारती के विमारतस भायान पर jeśli सियासी घमा Three चांप ग्षाण हुआ का बी जेपी बिज़्पी निद्धा ने भी खिख्यों की बायान पर प्लटवार किया जेपी नड़ा ने ये भी का कि जो लोग खुद बेल पर हैं वो आज मोदी जी को गाली दे रहे हैं अभी अभी मीसा भारती ने अभी का ये इतने frustrated हो गए हैं आप बोलते हो मोदी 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 और ये मोदी जी को गाली देते रहते हैं कभी सांप कभी बिच्छू कभी क्या कभी क्या इनकी निराशा इनकी हताशा इनका frustration चरम सीवा पर हैं अभी जिसने 23 साल तक सबसे सर्वोट पद पर रहकर के बारा साल से जादा चीफ निस्टर और अब दस साल से जादा प्रधान मंत्री के रूप में मोदी जी ने देश के प्रधान प्रशासक के रूप में काम किया और एक भी दाग नहीं है ऐसे को मिसा भारती बोलती है मैं चुराओं के बाद जेल में भेजूँ एसा frustration ऐसा निराशा ऐसी निराशा आप बताईए मैं फिर से बोलता हूँ जहां? लालू सेहत के कारण बेल पर है कि नई है? चारा घुटाले में इन्वार्ट है कि नहीं है? और लोगों से मिसा भारती पर अंजाम है कि नहीं है? जो खुद बेल पर हो जिन से खुद पोचता चोरी हो वो आज मोदी जी को गाली दे रहे हैं दरबसर आपको बता दें लारू परसाद यादव की बेटी और आरजेडी कैंडिडेट मीसा भार्टी ने प्रधान मंतुरी नरियंद मोदी पर विबादा सपर पायान दिया था उन्होंने एक चुनावी कारकरम में कहा था कि हम सक्ता में आए तो प्रधान मंतुरी नरियंद मोदी जेल जाएंगे और जेडी ने मीसा भार्टी को पार्टी पुत्र लोकसवा सीच से कैंडिडेट बनाया है और अब ये बात उन्होंने कही है कि सक्ता में यदि आ गए तो प्रधान मंतुरी मोदी जेल जाएंगे ये प्रेस को उन्होंने बात कही है मीडिया से मुखातिब होकर उन्होंने जो इन्डिया गट बंधन है दीर ऊजब हुआ है उसका उनको तुस्टिकरन दिख रहा है इसानों की आए दुगनी करने की हम बात करें हमें में एमस्टी लागू करने की बात करने को तुस्टिकरन नजरा रहा है आज बैटे के लिए वोर्ट मंगने गए थे काहीं ने पर प्रधान मंतरी को लेकर मीसा भारती ने जो बयान दिया है उसके बाद आरजेडी की प्रतिक्रिया सामने आई है उन्होंने इसे बेफजूल का मुद्दा बता दिया है तो महीं चिराक पास्वान ने बदले की भावना से दिया गया बयान इसे बताया है अगर का आपके पास कोई आरोप है आप आरोप लगाई है ना दो हजार चार का समय ऐसा था उप्रतिय की सरकार का जब एक के बाद गोटाले हम लोगों ने देखे थे और जितनी भी कारवाई हुई है उन गोटालों के आधार पर ही हुई है पर आप बिना किसी आरोप के ये एक सरकार ऐसी है जिसमें कोई गोटाला ने दगना था उसके बाद अगर आप ये कहते हैं तो कहीं ना कहीं बदले की भावना इसमें दिखाई देती है विन डेटा इसमें दिखाई देता है विन डिक्ति पॉलिटिक्स इसमें दिखाई देती है ये गलत है जबाब देने के बजाए जो इमंदारी के साथ 140 करोड जनता जो महाभारती का संता ने उसको अपना पडिवार मानता है और जिसके इमंदारी पर कोई दाग नहीं लगा है आप उसको जील भेज दीजिएगा यह सपना भूल जाईए यह जंगल राज को गुंडाराज में तबदील करना चाहते थे गुंडाराज में तबदील देश के प्रदानमंती नरंद मोदी जी नहीं होने दिया है इसबीच बीजेपीनेता संजे बेऊक ने मीसा भार्ती के बैयान पर निशाणा साधा ॉन्होंने कहा कि चुनाम में बिहार की जनता पूरी तरह से उन्हें नकार देखुआ सरकार उनकी बन नहीं रही है। लेकिन जील में क्या ताना साही लाने वाली हैं। क्या करने वाली है। बिहार की जनता उन्हें पोंध का नकार देगी। कौन रूप से नकार देगी और असल वात इनने तो संगत का आफर है ना कॉंग्रेस का संगत है इन्हीं लोगों ने आपात काल लाया था जिस कारण माना नियाब बरी भेन मिशा भारती जी का नाम मिशा रहा तो कम से कम कॉंग्रेस की संगती है तो नाम उनको जरूर अपना बदर लेना चाहिए आरोप लगाया है आज दिल्ली आ रही है और आला कमान से नाना पटोले की शिकायत करने वाली है उनके साथ कुछ और नेता भी दिल्ली आ रहे है और इस वीश लोगसवा चुनाव की वोटिंग से पहले महाराश में कॉंग्रेस के लिए नई मुश्किल खड़ी हो गई है इस बार महाराश कॉंग्रेस और मुंबई कॉंग्रेस की बीश ठन गई मुंबई कॉंग्रेस झद्यश वर्शाग आईकवाड ने नांणा पटोले पर मुंबई में लोगसवा सीटों के बटवारे पर मुंबई कॉंग्रेस इकाईस से चर्चा ना करने का आरोप लगाया है कॉंग्रिस को मुंबई में तीन सीटे मिलने की उमीद थी खुद वर्षा गायकवार डक्षिन मद्य मुंबई से चुनाब लड़ना चाहती थी और अब वो सीट पटवारा जो हुआ उसको लेकर खासी नाराज है नाना पटोली के खिलाफ शिकायत करने के लिए आज वो दिल्ली पहुँच रही है जो आला कमानी के नेता हैं उनसे वो भेट भी करने वाली है इसमीच सूत्रों के हबाले से खबर मिल रही है दावा किया जा रहा है नौट सेंट्रल मॉंबई और नौट मॉंबई लोगसभा सीट पर कॉंग्रेस को उमीदवार नहीं मिल रहे है नौट सेंट्रल मॉंबई कॉंग्रेस की परंपरागत सीट है जबकि नौट मॉंबई सीट MBA के बटवारे में इस बार Congress को दे दी गई है सुत्रों के मताबि Congress दोनों ही सीटों पर उमीदवार उनकी तलाश करने में जुटी हुए यानि Candidates ही नहीं मिल रहे हैं महाविकास अगाडी एक तरफ तो seat sharing formula बड़ी मुश्किल से बना लेकिन अब दो जगा से, दो constituency से candidate Congress को नहीं मिल रहे हैं उनकी तलाश करने में स्वक्ट Congress पार्टी जुटी हुई है और ये दो seatे बेहद important हैं एक Central Mumbai उसके अलावा North Mumbai की seat जो है MBA बटवारे में इस बार Congress के खाते में आई है तो यहां इन दोनों ही seatों पर Congress को candidates नहीं मिल रहे हैं मौनिंग प्राइम में बड़ी खबार बिहार के पूर्णिया से independent candidate पपू यादव के कारयाले में पुलिस ने चापे मारी करते बड़ी संख्या में पुलिस बल लेकर SDPO पहुँचे थे घड़ना की जानकारी जब पपू यादव को मिली फौरण वो अपने चुनावकारयाले पहुचे इस दोरान उनकी पुलिस अधिकारी के साथ वहां बहस भी हो गई उन्होंने पुलिस की इस कारवाई को अपने खिलाफ साजश बताया साथी साथ परिशान करने का भी उन्होंने आरोब लगा दिया वहीं पुलिस ने अपनी कारवाई के दौरान पपू यादव की परचार गाड़ी को भी जबत कर लिया पुलिस का दावा कि बिना परमीशन के गाड़ी को परचार में लगाया गया था इस दोरान पपू यादव की जो तमाम सपोर्टर्स वहां पर मौजूद थे उन्होंने पुलिस के खिलाव वहां जमकर नारे बाजी भी की परचार गाड़ी को जबत कर लिया पुलिस ने और उसकी परमीशन नहीं लिए थी ये कहा गया पपू यादव को जैसे ही ये खबर मिली आनन फानन में पपू यादव वहां पहुँचे उनकी पुलिस दिकारियों से वहां जड़ब भी हुई और पपू यादव ने पुलिस की इस कारवाई को राजने तिक साज़िश बता दिया जबकि पुलिस का दावा है कि पुपू यादव बिना किसी पर्मिशन के प्रचार के लिए गाड़ियों का इस्तेमाल कर रहे थे पता नहीं हम तो छेतर में थे एद और सरूर वाले में आप लोगों ने देखा होगा अभी जानकारी मिली कि कुलिस फोर्स यहां आई हुआ है और गारी को कह रहा था जबरदस्तिया लगा हुआ महादेव नहीं जो पर्मिशन है कुछ गारियों की जो निकली इसकी ब्रांडिंग रोड पर हो रही थी पर्मिशन के लिए वह ते ना कभी बज आ ना ध्वानी है ना कुछ है उसके बा जो जिसका मुझे पहले भी संका थी की जो मानसिक्ता बनी है जैसे दिली में एदी सीवियाई की मानसिक्ता होती है वैसे चुनों भर ये लोग जो बड़े अपने को समझते मैं आगरा करूंगा डीम साहिब और स्की साहिब से किसी भी प्रकेडिया के पहले आपका ओडर हो अिलिरा के न्हीं है चाहिए गाड़ी रोड पर ठाथ तो परमिशन के लिए था हिन्होंने बता है कि परमिशन के लिए घया था उसका हमने लिया है कागज उसको हम ऐसे जू साहिब के बिज़ेंगे सिंगिल विण बेर्ड़्ड़ किया लगा हुए है जाच किया दर प्राइंट सोयबी नॉयल चुनो सही लालो यादव की बेटी और पाठली पुत्र से आरजेडी उम्मीदवार मिसा भारती ने पीम मोदी के लिए दिया विबादा स्पत बयान बोली हम सत्ता में आए तो जेल जाएंगे पीम मोदी बीजबी का पलटवार कहा जो भी भरष्टाचारी उसकी जगह जेल में महाकोश कच्ची घानी सरसु तेल और रिफाइंट सोयाबी नॉयल चुनो सही और दंगे की आशंका जताते हुए लोगों से शांत रहने के अपील कर डाली मौका ईद का था लेकिन ममता बिरंटची ने दंगे का जिक्र किया यही नहीं उन्होंने वहां मौझूद लोगों को साथान करते हुए एनाईये पर भी निशाना साथा लोग सबा चुनाव से पहले दंगे से जुड़ा ममता का यह कोई पहला बयान नहीं है क्योंकि इससे पहले उन्होंने एक चुनावी रैली में राम नवमी पर दंगे की आशंका जताई थी उनकी यह रैली बंगाल के अलीपुर द्वार में हुई थी 17 अपरेल को राम नवमी है उसके दो दिन बाद यानी 19 अपरेल को पहले चरण का मतदान होगा और ममता ने आशंका जताई थी कि पहले चरण के मतदान से दो दिन पहले यानी राम नवमी के दिन दंगा हो सकता है ममता का ये बयान आये ज्यादा वक्त नहीं बीता था कि उनका दंगों से जुड़ा एक और बयान आ गया बीजेपी ने ममता के इस तरह के बयानों को चुनाव में हार का डर माना और दावा किया कि इस बार बंगाल के नतीजे हैरान कर देंगे मैं एद के दिन कोई रज़ितिक बात नहीं करूंगा लेकिन बंगाल के नतीजे चौकाने वाले होंगे पिछले साल बंगाल के कुछ इलाकों में राम नौमी पर तंगे हो गए थे बंगाल सुलक उठा थे राम नौमी से पहले ममता बार बार उसी ओर इशारा कर रही है और तंगों की आशंका जता रही है इधर यूबी के कानपूर में समाजवादी पार्टी के विधायक अमित बाजपई की वहां के पुलिस वालों से ठीकी बहस हो गई उन्होंने आरोब लगाया कि पुलिस वालों ने ईज़ के मौके पर नमाज बढ़ रहे लोगों के साथ बत्तमीजी की और जब इसका विरोध किया गया तो समाजवादी पार्टी के नेता समराट विकास यादव को पुलिस ने हिरासत में ले लिया और इसी के बाद महां ऐसा बवाल हुआ कि बात बुरी तरह बिगड़ गए अपने कुछ समर्थकों के साथ विधायक अमित बाजपई थाने पहुँचे और पुलिस वालों पर हल्ला बोल दी इस बहस के दोरान वो कभी टेबल पर हाथ पटकते दिखे तो कभी उन्होंने गुस्से में पुलिस अधिकारी को उंगली दिखाते हुए पुलिस के मताबिक समाजबादी पार्टी के जिस समराथ विकास यादव को गिरफतार किया गया उन्होंने माहौल बिगाडने की कोशिश की थी उन पर ईद के मौके पर लोगों को भढ़काने क्या रोप लगे और पुलिस ने दावा किया कि इसी वज़े से उन्हें इरासत मिलिया गया पुलिस के मताबिक कानपुर के शाही इदगा में इदग के जश्न के दोरान समराध विकास यादव ने लस्सी बांटने के लिए एक स्टॉल लगा दिया था जब कि उन्हें इस बात की इजाज़त नहीं मिली थी पुलिस के मताबिक जब उन्हें रोका गया तो वो इदगाह के दर्वाजे पर ही धरने पर बैठ गया इससे आने जाने का रास्ता जाम हो गया इसके लाबा वहां पहुंचे कई और लोगों को भी जान भूच कर परिशान किया गया बताया गया कि इसके बाद पहले तो समाज़वादी पार्टी के कारकरताओं ने उसी इदगाह के बाहर नारेबाजी की और फिर विरोज जताने के लिए ठाने पहुंच गए उधर दिल्ली शराब गोटाला मामले में बियारेस नेता के कविता की मुश्किले और बढ़ गई दिल्ली शराब गोटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में E.D. के बाद बियारेस नेता के कविता को CBI ने गिरफतार कर लिया उनकी गिरफतारी तिहार जेल से हुई जहां वो पिछले कई दिनों से नियाई किरासत में है इस मामले में CBI ने पिछले अफ़ते उन से 6 गंटे पूश्टाज भी की थी खबरे की जांज एजिंसी सुबह के कविता को कोर्ट में पेश कर सकती है पश्टमंगाल में संदेश खाली मामले की जांज कर रही CBI ने शिकायतों को दर्ज करवाने के लिए एक इमेल आईडी जारी कर दी इसके साथ ही पीडितों से अपील की गई वो बिना डरे इस इमेल पर अपनी शिकायत दर्ज करा है उजेन के महाकाल मंदर परिसर में खुदाई में मिला एक हजार साल पुराना मंदर जुलाई में पूरी तरह बन कर तयार हो जाएगा पता गया कि इस शिव मंदर की उचाई 37 फीट होगी इस प्राचीन मंदर के अवशेश जून 2021 में मिले थे हर्याना के महिंदर गड़ में उस वक्त अफरा तफ्री मच गई जब वहाँ ईद की छुटी के दिन चात्रों से भरी एक स्कूल बस भीशन हादसे का शिकार हो गई इस घटना में आठ बच्चों की जान चली गई 15 से ज़्यादा बच्चे घायल हो गए हादसे के बाद जी-ल पब्लिक स्कूल नामके उस स्कूल की प्रिंसिपल को हिरासत में लिलिया गया और स्कूल जाते हुए वो बस हादसे का शिकार हो गया गटना वाली जगह से आई तस्वीरों को देखकर ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि वो हादसा कितना खतरनाक रहा होगा क्योंकि उस्कूल बस के परकचे उड़े नज़र आये उसके पीछे वाला हिस्सा पूरी तरह तूटा-पूटा दिखाई दिया और किड़कियों का एक एक शीशा चकना चूर हो गया चश्मतीदों के मताबिक हादसे से पहले वो स्कूल बस बहुत तेज रफ्तार में दोड़ रही थी और एक रास्ते पर मुणने के दौरान ड्राइवर ने बस से कंट्रोल खो दिया इसके बाद वो बस सीधे एक पेड़ से जा भीड़ी और जोर्दार टक्कर के बाद वहीं पलट गई उसने एक सबीस की सुड़िये बगा लियों जैसे उसने मोड़ान बैलेंस भीड़ गड़ गया आरोप लगा कि हादसे के वक्त स्कूल बस का ड्राइवर नशे में धुद्थ था जश्मतीदों के मताबिक उस स्कूल बस उस पेड़ से इतनी तेज रवतार में टकराई कि कुछ चात्रों की वहीं जान चली गई आला कि सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस की टीम ने आसपास के लोगों की मदद से घायल हुए बच्चों को अलग-अलग अस्पतालों में भरती करवा दिया ताकि ज सरकारी भीड जमा हो गई कुछ परिजन तो अपने घायल बच्चों को गोद में ही उठाकर इलाज के लिए इधर उधर भटकते दिखाई दिये जो बस हादसे का शिकार हुई वो महेंद्रगड में मौजूद जी एल पब्लिक स्कूल नाम के प्राइबेट स्कूल की थी औ हादसे के बाद हर्याना की शिक्षा मंतरी सीमा त्रिखा ने अस्पताल में जाकर गायल बच्चों का हाल जाना उन्होंने इस मामले में सक्त जांच के आदेश दिये और स्कूल प्रशासन के खिलाफ कारवाई की बात कही चुट्टी के दिन स्कूल चल रहा था जो पूरी करन से गयर कनोनी ने भी इस दर्दनाक हादसे पर दुख जताया और पीडित परिवारों को हर संभव मदद का भरोसा दिया क्योंकि इस भैंकर हादसे ने हर्याना ही नहीं बलकि पूरे देश में खलबली मचा दी यही वज़े रही कि हर्याना सरकार पौरन आक्शन में आ लेकिन आरोब लगे कि इस बात की जानकारी होने के बाद भी जी एल पबिक स्कूल की प्रिंसिपल ने कोई कारवाई नहीं की यही वज़े रही कि पुलिस उन्हें पूछताज के लिए अपने साथ ले गई प्रिंसिपल को हिरासत में लेने के साथ ही पुलिस ने उनके दफ्तर से कुछ दस्तावेज भी जब्त किये इस दिल दहला देने वाले हादसे को लेकर मचे बवाल के बीच हर्याना का परिवहन मंत्राले भी आक्शन में आ गया क्योंकि आरजडी नेता तेजस्वी आदव ने संत्रा खाने वाला वीडियो शेयर कर दिया और संत्रे के रंग का जिक्र करते हुए बीजेपी पर तंस कसा इस वीडियो में महागटबंधन में उनके सयोगी और वियाइपी पार्टी के चीफ मुकेश सहनी फिर नजर आए एक दिन पहले तेजस्वी के मचली खाने वाले वीडियो में भी मुकेश सहनी उनके साथ दिखे थे मुकेर सहनी ने संत्रा खाने के बहाने पिछड़ा कार्ड भी खेल दिया इसके बाद तेजस्वी ने वीडियो में बताया कि उन्हें ये संत्रे बिहार के जमूई के लोगों ने दिया तेजस्वी और मुकेर सहनी का ये नया वीडियो ठीक उसी तरह बनाया गया जैसा एक दिन पहले आया मचली खाने का वीडियो था फर्क बस इतना था कि पहले वीडियो में दोनों ने ता बिहारी स्टाइल में मचली, रोटी, मिर्ची और प्यास खा रहे थे उनके पास पीने के लिए सत्तू, बेल का जूस और मठा थे और तूसरे वीडियो में उनके पास खाने के लिए केवल संत्रे थे और तेजस्वी आदब के मुताबिक वो संत्रे भी उन्हें जनता ने दिये थे और उन्होंने वही संत्रे खाते हुए नया वीडियो बनाया और बीजेपी पर निशाना साथा। ये वीडियो शेयर करते हुए तेजस्वी ने अपनी पोस्ट में लिखा कि हेलिकॉप्टर में नारंगी पार्टी की। लेकिन इसके साथ ही तेजस्वी ने बीजेपी पर हमला भी किया और सवाल बुचा कि विरोधी नारंगी रंग से तो नहीं चड़ेंगे। वीडियो में तेजस्वी के साथ। अब बाड़ मेर जैसल में लोकसवा सीट पर निर्दली यानि फिर से इंडिपेंडेंट उमीदवार के तौर पर ताल ठोक रहे हैं। और आपको बता दें कि प्रधान मंतरी आज बाड़ मेर मेर में हैं और यहां स्टूडियो में रविंद सिंग भाटी मेरे साथ मौझूद हैं। बहुत बहुत स्वागत आपका रविंद सिंग भाटी से बहुत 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 अनिवार। रविंद सिंग भाटी में आपके बारे में पढ़ रहा था, ABBP चुनाव लड़ना चाहते थे लेकिन आपको टिकेट नहीं मिला, फिर आपने BJP से टिकेट मांगा MLA का, वो नहीं मिला, क्या कारण था, जब इतने लोग आपके साथ थे, स्टूडिन काइम से ही आप पॉल अच्छा ज़र ये बताईए कि आपने हमने सुनाए नाक में दम कर रखा है, BJP के भी, कॉंग्रेस के भी, और यहां तक की भजनलाल शर्मा जो हैं खुद, डिप्टी, सीम और आज तो प्रधान मंतरी भी बार्ड मेर पहुँच रहे हैं, ऐसा क्या कर रहे हैं आप? सब मैं सब का स्वागत करता हूँ, बार्ड मेर की उस धन्य धरा पे थार की धरती पे, पर मैं मेरे काम कर रहा हूँ, जनता की बीच में रहके मुझे जो काम करने हैं, मैं वो काम कर रहा हूँ, बाकी सब लोग अपने अपने काम कर रहे हैं, सब को सब काम नहें देता हूँ अच्छा जरा ये बताईए एक master stroke के बारे में आपकी बात हो रही है कि ये constituency छोड़कर आप गुजरात और महराश्ट का दौरा करके लोटे हैं उसके वो master stroke जो है जिसके बारे में चर्चा हो रही है जरा वो हमारे दर्शकों को बताए मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं बेसिकली मारवाड छेतर से आता हूँ जांके मारवाडी देश के अलग लग कोने में अपने वैपार कर रहे हैं मैं उन तमाम भाईयों से आसरवाद लेने के लिए गया था कि हम आने वाले समय में आपके साथ पूरे तरीके से लगेंगे और आप पर आसरवाद भाटी सब बताइए आपके यहां के एक MP है वो तो बड़ी बात कह रहे हैं हमारा लड़का बिगड़ गया है वापस आएगा कही ना कहीं उन्हें उमीद है जरा उनका नाम भी बता दीजिए और वो कौन है जो आपके बारे में ऐसे ख्लेम करें देखी वो बड़ी लोग हैं मैं कुछ नहीं कह सकता मैं उमर में काफी चोटा हूँ मेरी जितनी उमरी नहीं है उनसे ज़्यादा उनको पॉलिटिकल एक्सपिरियंस है तो वो जो कहें उनको ठीक लगे वो करें अच्छा तो यह बताईए जो जनता का अदेस रहेगा रविंदर उस पर ख़रा उतरेगा अच्छा तो ये बताई है ना कि ऐसी क्या नाराजगी है आपने हमने ये भी सुना कि अशोग गहलोत की भी नाक में दम करके रखा था 70% reservation कि आपने बात लगा तार उनको चैन से सोने नहीं दिया तो Congress में आपको ऐसी क्या लगता है कि आपने Congress का दामन नहीं थामा और बीजेपी चुकिया पहले आना चाहते थे कोशिश भी आपने की अपने student दौर में किया लेकिन independent आप जीते और फिर से आप जब MLA बने तो independent जीते तो क्या नाराजगी थी कुछ ने ऐसी कोई नाराजगी नहीं थी मैं पहले विद्यारती परिस्तित का कारे करता था हम हमारी demands लेके सुबे के मुख्या के पास नहीं जाएंगे तो किसके पास जाएंगे और उसमें पेपर लीक से लेके और कई सारी अशी घटना है भी फीज का एक बहुत बड़ा मुमेंट टाइम में जब मैं अद्देक्स था तो हुआ उसमें मुख्यमंत्री जी असो गेलो साब थे तो हमने हमारा काम किया वो अपना काम कर रहे थे अच्छा ये बताए ज़रा आज कुछ इस तरह के अटकले हैं यहां वो बीजेपी में शामिर हो सकते हैं तो आपको लगता है उससे कहीना कहीं चुनाव में प्रभाव पड़ेगा आप पर कुछ किसी तरह का प्रभाव कह रहे हैं कि अशोग गहलोद भी आपके बड़े हैं प्रधान मंतरी का स्वागत है बाड़ मेर में आप ये कह रहे हैं तो नहीं लगता आपको कि अगर किसी पार्टी से आप चुनाव लड़ते हैं तो ज़्यादा बल मिलता है और ज्यादा आप काम कर पाएंगे पाक्स और विपक्स को एक हद तक कहीं न कहीं रुकना पड़ सकता है और निर्दलिय मजबूती से बात रख सकता हैं हर पार्टी का कोई ना कोई मैनिफेस्टो होता है, उसमें बड़ी-बड़ी बाते हैं, बड़े-बड़े दावे किये जाते हैं, और कुछ पार्टीयां तो क्लेम भी करती हैं, जब चुनाव आते हैं कि हमने यह यह वादे पूरे किये, आप किन-किन मुद्दों को लेकर चल तो युवाओं की रोजगार के लिए, साथ ही साथ वो तमाम मूलबू सुईदा है, जिनसे अभी तक हमारा थार वंचित है, वो तमाम चीज़ें उस जनता तक पहुंचाना, यह मेरा मैनिफेस्टो मेरे उद्दे से रहे हैं प्रधान मंतरी देखिए स्टार प्रचारक हैं बीजेपी के और जहां भी जाते हैं वो बाजी पलट कर रख देते हैं उनका जो जादू की चड़ी है जब वो चलती है, तो कहीना कहीन डर है इस बात का कि जो युवा जब उनको सुनने आएंगे तो प्रधान मंतरी की बात आपके लगता है प्रधान मंतरी जिस तरह से देश पिछले 10 सालों में आगे बढ़ा है बीजेपी बाते करती हैं, प्रधान मंतरी को लेकर बाते होती हैं और बहुट सारे काम हुए है बीजेपी के राग में, आप उससे एगरी करते हैं कहीना करी देश के अंदर कई सारे तो रविंद सिंग भाटी से जब हम पूछें कि रविंद सिंग भाटी की सबसे बड़ी ताकत स्ट्रेंथ क्या है तो वो अपने बारे में क्या कहेंगे तो आपको योगा सुम्रा न्यूज 18 के ज़रे बिल्कुल ये 36 कौम के लोग जिनका सायोग मेरे साथ में जिनका एक विश्वास मेरे साथ में और हर संबब मैं कोसिस करता हूँ कि इनके विश्वास पे पूरी तरीके से खरा उतर सकूँ उस वंचित और सोसित की आवाज को मजबूती से रख सकूँ जो आज तक जिसकी आवाज को सुना नहीं कया हमेशा दबाया गया अच्छा फिर मैंने शुरुआत में आपसे पूचा था रविंद जी कि आप इंडिपेंडेंट लड़ रहे हैं बाड मेर जैसर मेर आपकी सीट है लेकिन दौरा करके आए आप गुजरात का महराष्ट का वहाँ एनराइस से जो हैं उनसे भी आपने मुलाकात की इसकी वज़ा क्या है यहां क्या हम इससे सेंस करें जी मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैं मारवाड छेतर से आता हूं और मेरे तमाम जो वैपारी भाई हैं जो देश के अलग-अलग कोनों हैं उन सभी से मिलने गया था आसिरवाद लेने गया था और जिस संक्या में वो आये और उन्होंने आसिरवाद दिया मैं आपको विश्वास के साथ कह सकता हूँ यह तमाम भाई आने वाले 26 तारीक को मारवाड आके अपने गाउं आके एक इस बदलाव के लिए वोट जरूर करेंगे मुझे आसिरवाद जरूर देंगे अच्छा चलिया आकर में हमारी तरफ से शुब कामदा हैं आपको आप चुनाव लड़ने जा रहे हैं और युवा कंदों पर इतनी बड़ी जिम्हदारी आपने उठाई है लेकिन 4 जुन को जब नतीज्या आएंगे तो बाड मेर जैसल मेर की जनता का फैसला क्या होगा आपको क्या लगता है मुझे पूरा बरोसा है बाड मेर जैसल मेर और बालोतरा की जनता मुझे विश्वास जताएगी अपने बेटे अपने भाई रविंदर को सेवा करने का एक मोका जरूर देगी और आने वाले पांच साल बाद की इस्तती में आपको आज भी बता दू कि हमें एक लिष्ट लेके मैं बताओंगा किसाब ये इस्ततियां थी और वर्तमान समय में मैंने ये काम करवा है चलिए रविन सिंग भाटी हमारी तमाम शुब कामना है आपको और न्यूज 18 इंडिया मॉनिंग प्राइम में आप हमारे महमान बनकर आए बहुत बहुत शुब कामना है और बहुत दो शुक्रिया आए यहां आने आए अब देने भी यही बात दो रहा है आरजेटी ने जैसे ही संत्रा खाने का वीडियो शेयर किया और भगवा रंग के मुद्दे पर बीजेपी को घेरा बीजेपी ने भी पलटवार कर दिया यह तो इस देश की जनता का दबाव है जो तेजश्वी और उनका पूरा परिवार हरे से किसरिया की तरफ शिफ्ट होते दिख रहे हैं इससे पहले तेजश्वी के मचली वाले वीडियो पर भी बीजेपी ने सवाल उठाए थे अधरे पर बम फेंकने शुरू कर दिये और उसके बाद तो वो पूरा इलाका धमाकों की आवाज से गुंज उठा तस्वीरों में टीमसी के दोनों गुट आमने सामने नज़र आए टीमसी के एक गुट ने सड़क के दूसरी तरफ से बमों की बारिश कर दिये इसके बाद जब उस तरफ से भी बम फेंके गए तो वो लोग वहाँ से भागते दिखाई दिये एक के बाद एक हुए कई धमाकों से चारों तरफ धुआ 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 हो गया काफी देड़ तक हुई बंबारी से पूरे इलाके में चीख पुकार मच गई लोग इधर उधर भागते दिखाई दिखाई दिये बतागया कि इस हमले में एक बच्चे और महिला समेथ पांच लोग बुरी तरह जखनी हो गए और ये सारा विवाद उस वक चुरू हुआ जब लोगसभा चुनाव के प्रचार के दौरान टीएमसी के दो उम्मीदवारों के समर्थक उस इलाके में पहुंच गया इसके बाद टीएमसी के एक गुट ने दीवार पर अपने उम्मीदवार का नाम लिख दिया जिसकी वज़े से टीएमसी का ही दूसरा गुट बढ़क गया और उन्होंने मारपीट शुरू कर दी लेकिन थोड़ी देर में मामला इतना बढ़क गया कि दोनों तरफ से बंबारी शुरू हो गई इधर उत्तरप्रदेश के सुल्तानपुर में समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार भीम निशाद का नोटों की गड़ियों के साथ एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया उस वीडियो में वो अपनी ही पार्टी के एक विधायक को नोटों की गड़ि थमाने की कोशिश करते दिखाई दिये लेकिन उस विधायक ने कैमरे के सामने नोटों की गड़ियां लेने से मना कर दिया ये वीडियो सुल्तानपुर में समाजवादी पार्टी के आफिस के उध़ाटन के दोरान का बताये गया सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे इस वीडियो में सुल्तानपुर लोकसवादी सीट से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार भीम निशाद अपने समर्थकों से गेरे दिखाई दिये जैसे ही उनके हाथों में पैसों की कटिया आई उन्होंने वो पैसे ताहिर खान की तरफ बढ़ा दिया लेकिन ताहिर खान ने नोटों के बंडल लेने से इंकार कर दिया हाला कि बाद में समाजवादी पार्टी ने लोगों के बीच पैसे बांटने की बातों से साफ मना कर दिया पार्टी के विधायक तारिखान ने दावा किया कि ये पैसा चंदे के तहट जमा किया गया था और वही पैसा भीम निशाद उन्हें रखने के लिए दे रहे थे इस बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल के नीजी सचिव पर विजलेंस विभाग ने आक्शन ले लिया रक्षामंत्री राजनात सिंग ने आतंगवाद के मुद्दे पर पाकिस्तान को कड़ी चेतावनी दे दी और साथी ये पेशकश भी कर दी कि अगर पाकिस्तान इसे नहीं रोक सकता तो भारत इस काम में उसकी मदद के लिए तयार है काशि विष्वनात बंदिर के गर्ब ग्रिह में तयनात रहने वाले पुलिस कर्मियों के ड्रेस में बतलाब कर दिया ग्या पर कुलकता में एक कारिक्रम आयोजित किया गया है। पर भी निशाना साथा। ममता का ये बयान आये ज्यादा वक्त नहीं बीता था कि उनका दंगों से जुड़ा एक और बयान आ गया। बीजेपी ने ममता के इस तरह के बयानों को चुनाव में हार का डर माना और दावा किया कि इस बार बंगाल के नतीजे हैरान कर देंगे। पिछले साल बंगाल के कुछ इलाकों में राम नौमी पर दंगे हो गए था। बंगाल सुलग उठा दी। राम नौमी से पहले ममता बार बार उसी ओर इशारा कर रही है और दंगों की आशंका जता रही है। इस बहस के दोरान वो कभी टेबल पर हाथ पटकते दिखे तो कभी उन्होंने घुस्से में पुलिस अधिकारी को उंगली दिखाते हुए हद में रहने की चेतावनी भी दी। जब पुलिस वाले समराट विकास यादव को छोड़ने के लिए राजी नहीं हुए तो समाजवादी पार्टी के वो सभी कारे करता खुद को भी गिरफतार करने की मांग करने लगे। पुलिस के मताबिक समाजवादी पार्टी के जिस समराट विकास यादव को गिरफतार किया गया उन्होंने माहौल बिगाडने की कोशिश की थी। उन पर ईद के मौके पर लोगों को बढ़काने के आरोप लगे। अनकि समाजवादी पार्टी के कारिकरताओं ने आरोप लगाया कि पुलिस वालों ने वहाँ पहुचकर साज़िश के तहट समराट विकास यादव को गिरफतार किया इसके लाबा वहां पहुचे कई और लोगों को भी जान बूच कर परिशान किया गया। इदगा के बाहर नारेबाजी की और फिर विरोध जताने के लिए ठाने पहुच गए। उदर दिल्ली शराब गोटाला मामले में बी आरेस नेता के कविता की मुश्किले और बढ़ गई। दिल्ली शराब गोटाले से जुड़ी मनी लॉंडरिंग मामले में एडी के बाद बी आरेस नेता के कविता को सीबियाई ने गिरफतार कर लिया। उनकी गिरफतारी तिहार जेल से हुई जहां वो पिछले कई दिनों से नियाई किरासत में है। इस मामले में सीबियाई ने पिछले अफ़ते उन से 6 गंटे पूश्टाज भी की थी। खबरे की जांज एजिंसी सुबह के कविता को कोट में पेश कर सकती है। पश्चि मंगाल में संदेश खाली मामले की जांज कर रही सीबियाई ने शिकायतों को दर्ज करवाने के लिए एक इमेल आईडी जारी कर दी। इसके साथी पीडितों से अपील की गई वो बिना डरे इस इमेल पर अपनी शिकायत दर्ज करा है। पुझेन के महाकाल मंदर परिसर में खुदाई में मिला एक हजार साल पुराना मंदर जुलाई में पूरी तरह बनकर तयार हो जाएगा। पता गया कि इस शिब मंदर की उचाई 37 फीट होगी। इस प्राचीन मंदर के अफशेश जून 2021 में मिले थे। हर्याना के महिंदर गड़ में उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब वहाँ ईद की छुटी के दिन चात्रों से भरी एक स्कूल बस भीशन हादसे का शिकार हो गई। इस घटना में आठ बच्चों की जान चली गई। 15 से ज़्यादा बच्चे घायल हो गई। हादसे के बाद जी एल पब्लिक स्कूल नाम के उस स्कूल की प्रिंसिपल को हिरासत में लिलिया गया। रक्षा मंतरी राजना सिंग की पाकिस्तान को दो टू कहा पहले आतंकवाद पर खाबू पाए पाकिस्तान भारत स्योग के लिए तैयार चीन को दिया कड़ा संदेश बोले किसी को नहीं लेने देंगे जमीन का एक इंच जमीन पर भी कोई कबजा नहीं कर सकता और एक अपनी जाने नहीं देंगे कार्रवाई किमा ग्रिह मंत्री अमित्शा का विपक्ष की महाराश्ट विकास आगाडी पर हमला नांदेड की रैली में कसा तंज कहा तीन आधी पाटिया मिलकर नहीं कर सकती महाराश्ट का भला बढ़ती गर्मी को लेकर केंसरकार अलर्ट पियम मोदी ने हीट वेफ को लेकर की हाई लेवल बैठक भायानक गर्मी के अलर्ट पर तैयारियों के लिया जाज पियम मोदी ने एक मीडिया हाउस को दिये इंटर्व्यू में कहा देश के लोगों का हक चीनने वालों के खिलाफ नहीं रुके की कारवाई दस सालों में एडी ने बाइस सो करोर रुपे जप किये पाटली पुत्र से आरजेडी उमीदवाद मीशा भारती ने पियम मोदी के लिए दिया विवाद अस्पत बयान बोली सत्ता में आए तो जेल जाएंगे पियम मोदी मीशा भारती के प्रदान मंतरी को लेकर दिये गए बयान पर बीजएपी का पलटा भार बीजएपी अध्यक्ष जेपी नड़्डा ने कहा विपक्ष की हताशा चरम पर है शिराग पास्वान ने कहा बदले की भावना से ग्रसित है मीसा भारती अगर मीसा भारती के पास मोधी सरकार इंखिलाफ हो कोई आरोप तो पहले आरोप लगाए रक्षा मंतरी राजना सिंग ने पाकिस्तान और चीन को दिया कड़ा संदेश बूले किसी को नहीं लेने देंगे जमीन का एक इंच पाकिस्तान को दिया आतिकवाद खत्म करने की सलाः टीमसी विदायक हमिदलरह्मान पर वोटरों को धमकाने का आरोप केंद्रिय सुरक्षाबल 26 तक हैं उसके बाद सबको हमारी पुलिस के दात रहना है धमकी का वीडियो वाइरल बीजेबी नेता शुबिन्दु अधिकारी ने हमिदलरह्मान का वीडियो किया ट्वीट चुनावायुक से हमिदलरह्मान के खिलाफ एक्शन लेने की मांगते पश्चि मंगाल के जल्पाई गुडी के चालसा में मुक्यमंत्री मम्ता बनरजी के खाफले के सामने लगे जैश्री राम के नारे मम्ता चालसा इलाखे में हैली पैट से उतर कर कार से जा रहीं थी मंगाल बीज़बी की नेता दिलीब गोश ने ममताब अनर्जी पर साधा निशाना बोले मुसल्मानों को ममता दिखा रही है दंगे का डर मुसल्मानों को देखकर ममताब अनर्जी करती है दंगे का जिक्र पूर्णिया में पप्पो यादव के समर्तर में उत्रे आरजेडी की राश्टी अपादी हक्ष देवे अद्रियादव पार्टी का खुले हम किया विरोत ते जस्वी पर खलत टिकट बांटने का आरोब भी लगाया पियम मोदी की जमू कश्मीर के उधंपूर में रैली प्रदान मंत्री के दोरे के मदे नज़र ड्रोन और गुबारे उड़ाने पर बैंक राजिस्तान में दो जगों पर पियम मोदी करेंगे चुनापर चार बाड़वेर में करेंगे रैली दौसा में होगा रोट शो तिलंगाना कॉंग्रिस प्रदेश महाज़र जी मौमद फिरोज खान का बायान बोले ए-ाइ-म-ा-इम और कॉंग्रिस पार्टी के बीच हुआ समझाता मैं दौर में नहीं हूँ आला कमान करेगा फैस्दा कॉंग्रिस का सद्दी नोवैसी के समर्थन पर बीजेपी का फलट वार के हिंद्री मंत्रियों तिलंगाना बीजेपी अध्यक जी किशन रेडी ने कहा हिंदों के खिलाप काम करती है कॉंग्रिस ग्रिय मंत्रिया मिच्शा करेंगे ताबर तोड प्रचार यूपी के मुरादाबाद में करेंगे रैली शाम को तमिलनाडू के मदुराई में होगा रोट शो प्यार की सीवान सीट को लेकर आरजेडी में मुश्किल शाब बुद्दीन की पत्मी हिना साब और पूर विदान सबाद्यक्ष अवद बिहारी चौधरी के वीच फसा पेच महराश में कांगरिस को नहीं मिल रहे चुनाव लड़ने के लिए फ्रतियाशी उत्तर मद्दे मुंबई और अटरी मुंबई के लिए कौंगरिस में प्रतियाशी को लेकर बन थराइड पुल्डोजर पर सवार होकर निकाली रेली यूपी के सहारनपुर में चुनाप परचार करेंगे सीम योग याद इतनाथ शाम को गंगो और देवबंद में करेंगे रेली और केरल में कांग्रिस नेता रमेश चैनितला का पिएम मोदी को लेकर बायान बोले मोदी के जितने दोरे केरल में होंगे कांग्रिस की स्कती उतनी ही मसबूत हो बॉर्णिंग प्राइम में ब्रेकिंग न्यूज एक अफ़वार को दिये इंट्रिव्यू में प्रधान बंतुी नरिंद मोदी ने भरच्चाचार और एडी के आक्शन पर विपक्ष के आरूप को करारा जवाद दिया उन्होंने का कि भरच्चाचार के खिलाफ लड़ाई नहीं रुकेगी भरच्च लोगों के खिलाफ प्रधान बंतुी ने का सकत कारवाई जारी रहे देश के पैसे को चुराने वालों के खिलाफ भी कड़ी काररवाई की जाएगी तो प्रधान मंतुरी ने बार को इंटिजू दिया और इसमें प्रधान मंतुरी ने बड़ी बाते कही उन्होंने कहा ब्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई रुकने वाली नहीं है ब्रश्ट लोगों के खिलाफ सक्ट सक्ट आक्शन जारी रहेगा, काररवाई जारी रहेगी साथी साथ प्रधान मंत्री ने एक और बड़ी बात की कि देश के पैसे को चुराने वाले जो लोग है उनके खिलाफ कड़ी काररवाई की जाएगी इडी के सिर्फ तीन पर्सेंट मामले राजनीती से जुड़े हुए हैं प्रधान मंत्री ने ये भी कहा, एक اخوار को प्रधान मंत्री ने इंट्रू sociology दिया, ब्रष्टा चार इडी एक्शन पर प्रधान मंत्री ने खिलकर अपनी बात कही, उन्हों ने कहा कि ब्रष्टा चार के खिलाफ जो लड़ाई है के इन सरकार की वो रुखने वाली नहीं है जो भरष्ट लोग हैं जिन्होंने भरष्टा चार किया है उनके खिलाफ सक्त अक्शन सक्त कारवाई लगातार चलती रहेगी और देश के पैसों को जिन्होंने चुराया है जिन्होंने देश को लूटन आपको बता दे, 19 अपरेल को पहले चरण के मत्दान से पहले प्रधान मंतरी आज ताबर तोड तीन रैलियां करने वाले है कुछी देर में जम्मू कश्मीर के उधंपूर पहुंचने वाले हैं प्रधान मंतरी यहां उटी विशाल रैली होनी है इसके बाद सीधे वो राजिस्थान जाएंगे जहां बाड मेर में वो फिर रैली करेंगे और दौसा में रोड शो करने के लिए सड़क पर भी प्रधान मंतरी उतरेंगे तीन तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं प्रधान मंतरी के बड़े बड़े होर्डिंग्स लग गए हैं सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम जमो कश्मीर के उदमपूर में कर दिये गए हैं जहां अब से कुछ देर बाद ही प्रधान मंतरी एक रैली को सम्बोदित करने वाले हैं फिर राजस्थान का प्रधान मंतरी का दौरा है बाड मेर में राजस्थान के जनर्सभा करने वाले हैं प्रधान मंतरी और फिर उसके बाद दौसा में रोड शो भी होना है प्रधान मंतरी का स्टार प्रचारक सबसे बड़े स्टार प्रचारक बीजेपी के हैं प्रधान मंतरी और उनके बारे में कहा जाता है जहां भी हो जाते है फिर उनका जादू की छड़ी है वो चलती है और फिर अपने पक ओपर प्रधार मंतरी जनिता को संबोधित करने वाले हैं जिसमें उदमपूर कुछी देर में महां एड्रिस करेंगे प्रधार मंतरी एक रैली को और उसके बाद फिर प्रधार मंतरी राजिस्तान में को देखा जाए है और उदमपूर सीट बीजेपी के लिए कितनी एहम है इस बात का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि भीते दस सालों की बात करें तो नरेंद मोडी आज तीसरी बार उदमपूर में रैली करने जा रहे हैं इसी के मदे नजर एडमिनिस्टेशन में शाम पांच बजे तक उदमपूर को नो फ्लाई जोन घोशित कर दिया किसी बी तरह के ड्रोन गुबारे उडाने पर पूरी तरह से प्रतिबंध है और प्रधान मंतरी का अब इंतजार हो रहा है किसी बेवाल प्रधान मंतरी उदमपूर पहुंचेंगे बड़े-बड़े पोस्टर्स, वोडिंग्स प्रधान मंतरी के लग चुके हैं और यहां रैली को संबोधित प्रधान मंतरी करेंगे और ऐसी उमीद लगा रहे है ये बीजेपी दो लाख लोग जुट सकते हैं प्रदान मंतरी को सुनने के लिए तो दस साल में तीसरी बार प्रदान मंतरी यहां आए हैं जितेन सिंग यहां से बीजेपी के जो हैं दो बार से वो संसन हैं और अब एक बार फिर से चुनावी मैदान में हैं और ऐसे में सीट बचाना एक बड़ी प्रात्मिक्ता है बीजेपी के लिए प्रदान मंतरी यहां आप से कुछ दिर में पहुँचेंगे जितेन सिंग बीजेपी के कैंडिडेट है और अगर इस बार भी वो चुनाव जीत जाते हैं तो यह उनकी हेक्ट्रिक होगी यानि लगातार तीसरी बार जीत होगी क्योंकि 2014 फिर 2019 में भी उदमपुर की लोगसवासी जिते थे 2014 में उन्होंने जमो कश्मीर के पूर मुखे मंतरी और तब कांगरिस में रहे घुलाम नभी आजाद को 60,000 से जादा वोटों से हराया ता तो आप अंदाजा लगा सकते कितना बड़े मार्जन से शिकस दी थी उन्होंने घुलाम नभी आजाद को चुके हैं और दो सांसद एक पूर सांसद और जो हैं वो पूर में लड़ चुके हैं उदमपूर से और इस बार जिते इन सिंग के सामने वो खड़े हैं दो चुनाव उन्होंने नहीं लड़े तो तो ये काफी दिल्चस्प होने जा रहा है मुकामदा और यहाँ आपको ये भी बताते हैं कि उदमपूर के बाद प्रधान मंतरी राजस्तान की बार मेर जैसल मेर लोकसवा सीथ पर मोदी मैजिक चलाने के लिए उतरने वाले हैं पंदरा साल में नरेंदर मोदी की बार मेर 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 ये सिक्स्त यानी चटी रैली है पि-म की ये रैली कितनी एहम है खुद मुख्यमत्री भजन लाल शर्मा ने वहां मोचा संभाल रखा है वो रैली की तैयारी का जाहिजा लेने के लिए दो बार बार मेर का दोरा भी कर चुके हैं रैली में लोगों की भीर जुटाने के लिए वो रोड शो और सभाई भी कर चुके हैं बार मेर जैसल में लोगसबा सीट से बीजेपी के कैलाश चौधरी कैंडिडेट है अब तक उनकी लड़ाई सिर्फ कॉंग्रस ही थी लेकिन इस बार मकाबला त्रिकोनिय हो गया है क्योंकि इंडिपेंडेट कैंडिडेट है रविंदर भाटी उन्होंने मैदान में उतर कर पूरा का पूरा समिकरन ही बिगार दिया में बीजेपी की पूरी उमीद कि अब पीम मोदी की इस रेली पर ये टिकी हुई है रेली के बाद शाम को प्रधान मंतरी दौसा जाएंगे वहाँ वो रोड़ शो भी करने वाले है मौरिंग प्राइम में बड़ी खबार डिफेंस मिनिस्टर राजणा सिंग ने एक बार फिर से पाकिस्तान पर बढ़ा हमला की और कहा भारत आतंग के खिलाफ कार रवाई करता रहे पाकिस्तान को भी उन्होंने आतंग पर खाबू करने की सला दिया और कह दिया कि अगर पड़ोसी को कोई सहयोग चाहिए कोई हेल्प चाहिए तो भारत आतंग के खात्मे के लिए सहयोग भी करने को तयार है साथी साथ राजनाज सिंग ने ये भी कहा कि P.O.K को भारत का अभिन भारत का हिस्सा था है और रहेगा ये भी कहा है राजनाज सिंग अभादी नहीं कहा है कि हमने वहाँ पर उनके घर में घुसकर मारा है आपने भी कहा कि हम घुसकर मारेंगे प्रधानमंत्री भी कह रहे हैं तो इससे क्या हो रहे है कि सभी पत्रकार हो जाएं या फिर इंटरनाशनल एजनसी वो कह रहे हैं कि पुष्टिकरन हो गई है स्टोर तो इसका खाम्याज भुगतना पड़ेगा आतंकवात पर काबूपाए पाकिस्तान ज़िक पाकिस्तान को लगता है कि वा आतंकवात पर काबू पाने में और समर्थ है नहीं कर सकते हैं तो परुशी देश भारत है उसका भी सहयोग प्राप्त करना चाहते हो तो भारत का सहयोग प्राप्त करें आतंखवाद को रोखने के लिए भारत सहयोग करने को तयार है आपने ये भी कहा था कि मूँ तोड जवाब देंगे अगर किसी ने हमारी जमीन का कोई हिस्सा लिया क्या हमारी जमीन का कोई हिस्सा गया है चीन को ऐसा मैं नहीं मानता हूँ जी ऐसा नहीं मानता हूँ इस सब्सक्राइब दोनों चानिया और भारत के बीच वे कमांडर्स लेवल पर बाचीत चल लए है जी कुछ इसूज हैं कुछ इसूज 2013 के भी हैं जिनकों कि रिजाल्व कर करने की आवश्यक्ता है और वो ठीक तरीके से भी बाचीत चल लए है बाचीत का सिलसिला तूटा नहीं है और मैं तो यहीं उमीड करता हूं कि बाचीत कर वारा इसका कोई न कोई समाधान निकलेगा तो समाधान कब तक और बाचीत कितने और दौर देखिए जब बाचीत चलती है दो देशों के भीच तो उसकी कोई समय चिमाने अधारीद नहीं की जा सकती है कि कब तक इसके प्रणाम आएगए जी लेकिन इसी विस्वास के साथ बातशीत वही कर रहे हैं इसी विस्वास के साथ हम भी बातशीत कर रहे हैं इसका समय-धान निकले तेखेज मैंनए कहना चाहता कि उनकी हुकुमत के समय क्या हुआ था कितने हजार स्क्वाइर किलो मिटर जमीन जो है चीन के कब्जे में गई है हाले कि इतना मैं विस्वाफ देशवासियों को दिलाना चाहता हूं कि मोदी जी की नित्रतु की गौवर्मेंट के रहते हुए एक इंच जमीन पर कारवाई 10 सालों में एडी ने 2200 क्लोर रुपे जब्त किये भारत को विक्सित बनाने पर बोले पियमोदी बीजेपी की परात्मिक्ता देश को मदबूत करना है 2047 तक देश विक्सित होगा चीन से जमीनी विबात पर राजना सिंग का कॉंगर्स पर हमला बोले कॉंगर्स स शामिल होने वाले नेताओं को पता है कि कॉंगर्स में उनका भला नहीं होगा सनातन विरोधियों पर डिफेंस मिनिस्टर राजना सिंग का निशाना बोले सनातन सब के खल्यान की बात करता है पियमोदी की पाकिस्तान को दो टूप बोले देश में मजबूत सरकार है वातं क्यों को घर में घुसकर मारा जाता है पियमोदी ने कहा भारत का तिरंगा युदक्षेत्र में भी सुरक्षा गारंटी बन जाता है साथना शक्वाद जमू कश्मीर से अनुचे 370 ने रस्त किया दिया पियमोदी की आद जमू कश्मीर के उदंपूर में रैली प्रधान मं में बीजेपी उमीदवार अनिल बलूनी के लिए सिंगर जबी नौटियाल ने प्रचार के तौरान गाया गाना पियमोदी पर गाना था गड़वाल सीट से चुनाब लड़ रहे हैं अनिल बलूनी हरियाना के मुख्यमंचरी नावसी शेनी की आज उत्रा खंड में रहली हरी दौर में जन्न समा को करेंगे संबूर पश्चि मंगाल के जलपाई गूरी के चालसा में मुख्यमंचरी ममताब एनर्जी के ठाफ़ले के सामने लगे जैश्रीराम के नारे मम्ता चालसा इलाखे में हली पैट से उतर कर कार से जा रही थी बंगाल बीजेपी के नेता देलीव गोश्ट ने मम्ता बेनरजी पर सादा निशाना बोले मुसल्मानों को मम्ता दिखा रही हैं दंगे का डर वीजेपी नेता शुविंदु अधिकारी ने हमिदु रह्मान का वीडियो किया ट्वीट चुनाव आयोक से हमिदु रह्मान के खिलाप एक्शन लेने की मांग करती संदेश खाली में जियादती अत्याचार और जमीनों पर जबरन कारवाई की शिकायतों को दर्श कराने के लिए इमेल आईडी बिना डरे लोग शिकायते भेज सकेंगे संदेश खाली एड़रेट cvi.gov.in ये है इमेल आईडी एमसी मले हमिदु रह्मान की वोटरों को धंकी देने का रहों कहा केंद्रियस सुरक्षाबल 26 तक है उसके बाद सबको हमारी पुलिस के साथ विहार में आच चिराख पास्वान की दो चुनावी रैली गया और शिख पुला में जर्णसवा को करेंगे संबोद रहे विहार की सीम नितिश कुमार नवादा जाएंगे पहली बार नितिश कुमार बच से करेंगे चुनावट परचार वियार की सीवान सीट को लेकर आरजेडी में मुश्किल शाहपुद्दीन की पत्नी हिनास साव और पूर विदानसवाद धक्ष अवद वियारी चौजरी के बीच फंसाथ पेच पूर्णिया के निद्री अप्रत्याशी पपूई आदफ के कारहले में पुलिस की चापेमारी बीच प्रचार गारी को दपत किया گیا ओफिस में पुलिस की चापेमारी को पपूई आदफ ने बताया राजडेतिक सादिश चूीच कर लिखा कितना नीचे गिरेगी सरकार पूर्णिया में पप्पु यादव के सपोर्ट में उत्रे आर्जेडी के राश्टियो पदेक्ष देवें रियादव पार्टी का खुले आम कि अविरोत तेजस्टी पर खलक टिकट बांटने का आरोब भी लगाया अर्जेडी उमीदवार मीशा भार्टी ने पियम मोधी पर दिया विवादस पत बयान मीशा भार्टी के प्रदान्मंत्री को लेकर दिये गए बयान पर बीजेपी का पट्वार्ट बीजेपी अध्यक्ट जेपी नडडा ने कहा विपक्ष की हताशा चरम पर है बीजेपी नेतार अभीशंकर प्रसाद का मीसा भार्टी पफालटवार बोले क्या ताना शाहिल आने वाली है मीसा भार्टी फिराग पास्वान ने मीसा के बयान को बदले की भावना कह दिया तेजस्री ने का जनता मुद्दे की बात धून रही है बीजेपी के लोग फुजूल की बात कर रहे है सोला अफ्रेल को बिहार में हुंकार बनेंगे प्रदान मंतरी नरेंद मोधी गया और पूर्णिया में जनसभा को संबोधित करेंगी गुजरात के आनंद में दिखा चुनाव प्रचार का नोखा अंदार बीजेपी उमीरवार, मिखेश पतेल ने बुल्डोजर पर निकाली रह ली महाराश में कॉंग्रेस को नहीं मिल रहे चुनाव लड़ने के लिए कैंडिडेट्स, उत्तर मद्य मुंबई, उत्तरी मुंबई के लिए कॉंग्रेस में पत्रयाश्यों को लेकर मंतर जारी महाराश में बीजेपी का दुआधार चुनापर चार, जेपी लंडा की बूलिया में जनसवा, 14 अपरेल को साकोली और भंडार में अमिच शाकी रहे पाकिस्तान को राजनाथ सिंग की चेतावनी बोले भारत को अस्थिर करने की कोशिश की तो भुगतने पढ़ेंगे गंभी नतीजे, आतंगबाद को रोकने में भारत की मदद ले सकता है पाकिस्तान कॉंग्रस पर जमकर बरसे ग्रेवन्तुय अमिच शाह बोले पहले आतंगी धमाके करते थे और कॉंग्रस कुछ नहीं बोलती थी, अब घर में गुसकर आतंग्यों का होता है सापाया हो मिनिस्टर आमिच शाह करेंगे तावड तोर पर चार, यूपी के मुरादाबाद में करेंगे रैली, शाम को तमिलाडू के मदुरई में होगा रोडशू उत्रप्रदेश के सारणपुर्ट में चुनापर चार करेंगे सीमयोग यादितनाथ, शाम को गंगो और देवबंद में करेंगे रैली बीजेपी सांसदार पियन सिंग ने अखिलेश यादव और राहूल गांदी पर सादा निशाना बोले एसी कमरों में बैट कर राजनीती करने वाले कर रहे हैं जीज का दावा मतवर्देश के सिएम मोनी आदव ने कमलनाथ पर सादा निशाना बोले कमलनाथ का हो गया काम चिंदवारा में जैशुरी राम आरेल डी धक्ष जैन चौदी का कॉंग्रिस पर बराहमला बोले चौदी चरण सिंग को मारत रत्म देने वाले फैसले पर राजसमा में कॉंग्रिस सांसर्थों ने की थी हंगामे क्या गुआई हैदरबाद से ओवेसी के खिलाफ चुनाब रड़ नहीं बीजेपी प्रत्याशी मादली लटा का पराबायान बोली इस बार बीजेपी हैदरबाद का खिला करेगी फतह उतरब्रदेश की गोंडा में बीजेपी सांसर्थ बिजबूशन चरण सिंग को डिस्टिक्ट अड्मिनिस्ट्रेशन का नोटिस बिना अनुमती दरजनों गाडियों के साथ लिए के साथ घूंग के पाए गए थे हिमाचर प्रदेश के कैबिनेट मंतरी विक्रमा धित्ते सिंग ने कंगना रनौत पर साधा निशाना बोले भगवान उनको सब्गुद्धी दे आफदा के समय कंगना ने क्शेतर के लिए क्या किया था बीजेपी से प्रत्याशी बनाए जाने के बाद पहली वार कुलू पहुंची कंगना रनौत बीजेपी नेताओं ने कुलू का पारंपरिक परिदान फट्टू और किनौरी टोपी पहना कर उनका स्वाकत लिया 36 गड़ बे लुन्डरा विदाइक प्रबोद मिंज ने कॉंगरेस पर पीम मोडी के खिलाफ साजिश रचने का अरूप लगाया कहा कॉंगरेस के पीम मोडी की जान को खत्रा मत्रा में बीजेपी उम्मीद्वार रहिमा मालीनी ने काटी गेहूं की फसल कड़ी दूप में खेतों में फसल काटते नदर आए मत्रपदेश के अशोप नगर में चुनाफ रचार के तोञाँ जियोति रादी सिंधिया का दिखा अलग अंदाज अपने केमपेन चौंवर्ट डांस करते नजरा है जियोति रादी सिंधिया मदपदेश के पूर सीम शिवरा सिंग चोहान ने सोहामी विवेका नंद से की पीम मोदी की तुलना का विवेका नंद के बाद दूसरे नरेन हुए हैं जिनके देखेंगे हम भारत को विश्व गुरूग के पत पर बैठते देखेंगे जम्मू से कॉंग्रेस के उमीदवार रमन भला के चुनाव परचार में हंगामा आपत में बढ़ गए कारिकरताओं ने मार्शन भी नहीं देने दिया दिले में कई कॉंगरेस नेताओं ने थामा बीजेपी का दामन कॉंगरेस आई टी सेल के प्रमुक और एम्दाबार से प्रत्याशी रोन गुँपता समैठ कई राज्यों के कॉंगरेस नेता कहिं भीजेपी में हुए शामल बीजेपी ने लोगसभा प्रत्याशी की ग्यार में लिस्ट में यूपी की बदोई सीट पर उमीदवार किया गोशिद बीजेपी ने डॉक्टर बिनोत कुमार भिंद को बनाया है कैडिडेट गाशी विश्वनाद मंदिर में पुजारी के वेश में तैनात रहेंगी पुलिस मंदिर में नोता चुरूल लागू नहीं होगी कोई धका मुक्की काशी विश्योनाद मंदिर में पुलिस को पुजारी के वेश में तैनाच करने के फैस्टे पर अखिलेश आदम ने उठाए सवाल बोले ऐसा आदेश देने वालों को निलम्दित किया जाए डिफेंस मिनिस्टर राजना सिंग का बायान बोले पाक अदिकृत कश्मीर हमारा था है रहे तमिलाडू से बुलिट चलाकर यूबी के प्रियागराज पहुंची राजलक्ष्मीर मांडा प्रधान मंदिर मोधी को तीसरी वाफ टीम बनाने के लिए चुनाव प्रचार अभियान पर निकली है पंजाब के मुख्यमंदरी भगवंतमान जिस रक्षा को लेकर प्यार दिन में बनेगी एम रणनी थी सीम अरविन के जिवाल से होनी है मुलाकार चार्जून को काउंटिंग डे पर सबसे तेस सबसे सठीक नतीजे फारा सो से ज़ादा रिपोर्टर्स के साथ देखिए गुजरात के मुर्वी में नई बस्टैंग के बाज असमाजिक तत्वों ने चम कर मचाया हंगा माद उत्तव देश के सौन मदर जिले के गोरावल कोटवाली क्षित में दो बक्षों में जम कर माती सबजी के खेस से ट्रेक्टर ले जाने के बाद हुआ विवाद 36 गड़ के बिलासपुद में लोन और इन्वेस्टमेंट के नाम पर की गई करोन रुपए की धोकाद़ी पती गिरफतार पत्नी फराः 36 गड़ में A.C.B. और E.O.W. की टीम में बारहां से जगोबर की चापे मारी शराफ कारोबारी से जुड़े C.A. के दफ्तर और आवास में टीम ने दबिश दी इंदोर हाई कोट के आदेश पर धार की बोर्शाला में सर्वे का काम लगातार जारी 22 दिन A.S.I. की टीम ने सर्वे करने शुरू किया 36 गड़ के भिलाई में स्टील अथार्टी ऑफ इंदिया लिमिटिट के प्लांट में आग से कौराम मच गया प्रोड़क्शन ठप हो गई दो गेंटे की मशक्कत बाद आज तर पाया गया खाबू राजिस्तान के उदेपुर में तेज सरफतार का कहर कार सावान में बज़ू को रौना मदबदेश के उजएन में ईड़ के दोरान इसरेल के खिलाब नारेबाजी का वीडियो हो वाइरल हिंद्यू संगटोनों ने कारवाई किमांग की जांशी यूपी कुलिस मदबदेश के सिंग्रॉली में आदिवासी यूवर को नहीं मिली अंबूलेंस पत्नी को कंदे पे लाज कर 10 किलोमीटर दूर अस्पतार ले गया पती केरिल के वाइनार्ट में जंगलों में लगी आख से हरकम जंगलों का 20 किलोमीटर से जादा इलाका धटक्तान नजर आया यूपी के जासी में मकान में लगी आख से लाकों का नुकसान शौट सर्टिप से लगी थी मकान में आख मदब देश की खंडवा में दो अलग लग जवाँ पर आख का कहर एक मकान और इस दुकान फूरी तरह से जलकर राख दिल्ली में खंबे से तकराई डीटी सी की क्लास अबस गाईवर समेत अठारा यात्वी हुए खायर दिल्ली की नन्नगरी में महिला को कार से कुचलने कारों की गिरफ़तार तीन दिन पहले हुई थी घटा सिक्के में 17,000 फीटी उन्चाई पर गर्जी भार की मिसायर सेना ने चीनी चैंक और बखतर बंग गाड़ियों को जमिदोस करने के लिए प्प्यास किया चैत्र नवरात के चौते दिन प्रधानती नरिन मोदी ने दी बठाई तीन के लिखा देवी कुश्मानदा के आराधना के दिन सभी भक्तों के लिए प्राथना करता चैत्र नवरात का चौता दिन प्राधराज के देवी मंदिरों में उमड़ी भक्तों के भारी फीर जम्मो में त्यूलिप गार्ण बना, तुरिस्ट के लिए आकश्वन का केंद डेश बंसे परेकर ट्यूलिप ट्यूलिप पक्टने पोँचई इमांग पर भी जम कर पिटाई यार के गोपाल गज में एक यूवक में चाकू मारकर ती लोगों को फिया जखमी घट्नाजबाद आरोपी हुआ फ़राई यूपी के घाजीपूर में बखसे में महिला के शब मिलने के मामने में पुलिस की कारवाई एक महिला समय तीन आरोपी गिरिफ्तार यूपी के देवरिया में दो शात्रों पर ऐसी टेक्स संसनी मोटर साइकल सबार यूफो ने घट्ना को दिया अन्जांग मदर्पदेश के रतला में दो अपरेल को मिली यूपी की लाश मामने में परदाफाश अत्या मामने में आरनी में सिपाही को ग्रिफतार किया गया आईपेल में आज लखनों सूपर जाइंस और दिली कैपितल्स के बीच मुखाबला लखनों के इकना स्टेडियम में खेला जाएगा मैच आईपेल में मुंबई इंडिन्स की रॉयल चैलेंजिस रंगलूर पर बड़ी चीज़ साथ रिकेट सेहरा है जसलिए गुम्रा ने शक्ते पांच जीट है गंगलूर के खिलाफ मुंबई इंडिन्स के ईशान, किशन और शूवे कुमार का चला बला दोनों ने खेली अज़शक के अपारी राजिस्तान रॉयल्स की कप्तान संजी सेंसन पर लगा बारान लाख मुपैका जुर्माना, गुज़़ा टाइटिन्स के खिलाफ स्लो ओवर रेट की वज़़े से फाइन लगा पाकिस्तान में इमरान खान को सताया देश के दो टुकले होने का डर, मौदूदा राजमेती कतना करम जितुन्ना उन्निस्टे के बंगन देश्यूट से कर दी मद्दे, भूमद्दे, सागर में इटली के तक्रक्षक का बड़ा आक्शन दो अलग लग अटनाओं में उन सक्ट लोगों को बचाया नौ के शम बराबर रूस की सेना की कारवाई आतन की हमलों की साज़िश रचने के तो संदिक्ड़ों को मार गिराया केनिया में बार्ट से भीशन तबाही 2,000 से जादा लोग हुए विस्थापर खजाकिस्तान में भीशन बार्ट से 8,000 से जादा जानवों की मौत पैंटीस सो से अधिक खरबार में दूबे है केरिवियाई देश हैती में खादे संकट पर यूएन की संस्था वर्ल्ट फूट प्रोग्राम का बायान 2010 के भुकम के बाद से सबसे खराब खादे संकट का सामना कर रहा है थी दक्षिन कोरिया के राश्पदी यूंसुक येओल की कंदरवेटी पार्टी को संसलिये चुनाव में लगा जगता विपक्षी पार्टी ने बड़ी जीत दर जाए और अमेरिका के राश्पदी जो बाइडन ने चीन से फिलिपीन्स की रक्षा करने का क्या बादा दक्षि पर लड़ाई दल्चस्पोती दिखाई दे रही है बीजेपी कैंडिडेट कंग्रा ननौर के खिलाब मोर्शा खोल दिया गया है उमीद जताई जा रहे है कि कंग्रेस इस सीट पर मौझूदा सांसत प्रतिवा सिंग के बेटे और हिमाचल के मंतरी विक्रमा दित्य सिंग क कैंडिडेट बना सकती है अलाकि विक्रमा दित्य सिंग के नाम की घोषणा के पेले ही दोनों के बीच आरोग प्रत्यारोग का सिलसला शुरू हो गया है बीफ खाने के बिबाद के बाद अब कंग्ना ने विक्रमा दित्य सिंग को कॉंग्रेस का छोटा पपू बतला दिया कंगना ने का कि हिमाचल किसी की चागीर नहीं है दूसरी तरफ विक्रमादित्य सिंग ने कंगना के बयान पर पलट वार कर दिया आई आपको सुनाते हैं दोनों ने एक दूसरे के सिलाफ क्या का रहे है कि एक बड़ा पत्पू है दिली लेकिन हमारे यहां में भी एक छोटा पत्पू है जो कहता है कि मैं गव मास खाती हूँ और उसके पास एक वीडियो है तो वो वीडियो दिखाता क्यों नहीं है उसके पास कोई तो इस चीज का प्रमाण होगा कि उसने मुझे गव मास खाते हूँ एक कहा देखा कोई रेस्टोरेंट का बिल होगा कोई फोटो होगा कोई इंट्रव्यू होगा जूठा और एक नमबर का परितुबाद है यह ठोड़ा मख्वू बाठी आ्योगा कुछ के लिए जिस तरीके की भाषा शहली का प्रियोग उन्हों ने किया है शब्दवली का प्रियोग उन्हों ने किया है खास करके हमारे लिए कॉंग्रेस पार्टी के लिए हिमाचल प्रदेश के लिए उसके लिए मैं उनको कोटी कोटी उनका नमन करता हूँ आज तक इस तरीके की भाशा शैली का प्रियोग हिमाचल जैसी पवित्र देव भूमी में नहीं हुआ होगा खेर मैं ये कहना चाहता हूँ कि वो जिस मनाली के मंच पर थी अगर उन्होंने इस शब्दावली के बजाए अगर मनाली के मुद्दों की बात करीब होती आपको याद है कि कुछी दिनों पहले कुछी महीनों पहले सदी की सबसे बड़ी आपदा मनाली में आई हिमाचल में मंडी में आई और आप कहती हैं कि मेरा घर मनाली के अंदर है मैं मनाली बासी मगर क्या आप आप आपदा के समय में एक दिन भी मनाली में गई देखंड़ी में बड़ी खबर बंगाल में बीजे बी नेता शबिंदू अधिकारी ने तर्मृल कॉंग सिदाय्व हामिद रराइमान का एक वीडियो सोचल मीडिया प्लाटपॉमłemtinृ एप प्लापैक्स पर चारी है जिसमें तर्मिल कॉंगर्स विदायत हमि तुर्मातों टॉमाटोंसे दिखाई दिखाई दे रहे हैं इस वीडियो में हमिद तुर्माफ खत्म होने के बाद केंद्डियों यहां से चला जाएगा इसके बाद उनकी फुलिस के साथ लोगों को रहना होगा इसलिए वो अपना वोल परमाद न करें अब बंगाल बीजेपी ने इस वीडियो के आधार पर चुनाव आयोग से हमिद रह्मान के खिलाफ काररवाई की मांग कर दी है उत्त दिनाजपूर के चोपड़ा से हमिद रह्मान हैं और 2022 में विदान सबाचुनाव के दुरान भी इनके विबादा सपद पयान ने खूब दूल पकड़ा था अब एक बात फिर उन्हें इस तरह का पयान दिया है जिसको लेकर अब बीजेपी हमलावर हो गई है अब इस तरह के सेंडल भाई नी चुलिया भे तर बुरे आमाद ने सेंडल भाई ने रहा थाक भे तो अखनो भी जो कॉर्बेन ना यहां हमार की हो लो बीजेपी नेता शुवेंदू अधिकारी ने तर्मल कॉंग्रिस विदायक हमिदू रह्मान का वीडियो पोस्ट करते हुए सोशल मीडिया प्लैटपॉम बैक्स पर लिखा चोपड़ा से टीमसी विदायक हमिदू रह्मान अपने खिलाब दर्ज आपरादिक मामलों के लिए जाने जाते हैं यहां उन्हें वोटरों और विपक्षी पार्टी के कारेकरताओं को धमात थमकाते हुए देखा जा सकता है उनका आदेश साफ है एक बार चुनाव खत्म हो जाने के बाद केंद्री बल चले जाएंगे और एक मातर बल जो रहेगा वो उनका यानि तर्मुल कांग्रेस का है मतदाता और विपक्षी पार्टी के कारेकरताओं को उनसे निपटना होगा मैं चुनाव आयुक से चोपड़ा से टीमसी विधायक हमिदुल रह्मान के धंकी भरे वीडियो पर संग्याल लेना का अग्रह करना चाहूंगा जो सपश्ट रूप से मतदाताओं को डराने की कोशिश कर रहे हैं ये एक्सपोस किया है शुविंदू अधिकारी ने मॉनिंग प्राइम में अगली खबर भी पश्चिमंगाल से बीजेपी नेता दिलीब गोश्ट ने मुख्यमंत्वी मम्ता बेनर जी पर बड़ा हमला वोगा वर्दमान में चाय पर चर्चा खारेकर में हिस्सा लेने के बाद गोश्ट ने मम्ता बेनर जी को निशाने पर लिया कहा कि नमास पढ़ने के बाद मम्ता बेनर जी दंगे की बात करती हैं तो क्या मुसल्मान दंगे करते हैं उन्होंने पूछा कि मम्ता बेनर जी मुस्लमानों को बार बार दंगे का खौफ क्यूं दिखा रही हैं। अर्शपीच पश्रमंगाल की मुख्यमंत्री मम्ता बेनर जी को गुरुबाद को जल्पाई गुरी में एक आजीव हालात का सामना करना पड़ जी। मम्ता बेनर जी के खाफले के सामने जैश्रम के नारे लगाने लगाने जैसे ही उनका खाफला चलसा इलाके पहुचा वहाँ जो बीजेपी कारकरता मौजूद थे उन्होंने जैश्रम के नारे लगाने शुरू कर दी। हलाकि इस घटना पर ममताब एनरजी ने ना कोई प्रस्ट्रिया दी ना किसी तरका उनकी तरफ से कोई रियाक्शन आया चालसा आलाके में बीजेपी कैंडिडेट के समर्थन में बीजेपी की रूर मीटिंग चल रही थी तो इसी दोरान महां से मुख्यमेंशी का काफिला गुजरा बीजेपी कारकरता महां मौझूद थे उने जेश्यराम के नारे लगाने शुरू कर दिये सीएम का काफिला वहाँ पर कुछ सेकंड्स के लिए रुका लेकिन मम्तव एनरजी ने कुछ नहीं कहा किसी तरह से रियाक्ट नहीं किया वहां से इनका काफिला गुजर गया जल्पाई गुड़ी का ये मामला है जहां जैश्यराम के नारे बीजेपी कारकरताओं ने मौझब एनरजी के सामने लगाने शुरू करें और मौनिंग प्राइम में अगली खबर मश्चिम बंगाल से ही है संदेश खाली में महिलाओं के खिलाफ अपराद और जमीन कबसे से जुड़ी शुड़ी शिकायते दर्श कराने के लिए सीबी आई ने अब एक एमेल एडरेस चारी है सीबी आई ने ये खदम कलकता हाई कोड के आदेश के बार उठाया है सीबी आई का ये दावा है कि एमेल एडरेस यह जो एमेल एडरेस है संदेश खाली at the rate cvi.gov.in इस पर संदेश खाली की जो फीडिक है अपनी शिकायत दर्श कराने के लिए एक मंच के रूप पे उनके लिए काम करेगा कलकता हाई कोड ने 10 अपरेल को संदेश खाली में महिलाओं के यौन उत्पीडन और जमीन पर खबजे के मामले की चांच सीबी आई को सौपी थी और अब सीबी आई ने एक तरह का मंच जो है वो संदेश खाली के लोगों को दिया है संदेश खाली at the rate cvi.gov.in यहां अगर किसी भी तरह की कोई शिकायत है, महिलाओं तो लेकर कोई शिकायत है तो वो अपनी शिकायत इस इमेल एड्रेस पर दर्च कर आ सकते हैं और मॉर्निंग प्राइम में अब खबर हैदराबाद से हैदराबाद में AI MIM के बीच और कॉंग्रेस के बीच समझाओता हो गया है कॉंग्रेस पार्टी ने हैदराबाद में अपना कैंडिडेट ना उतारने का फैसला कर दिया इसका दावा कॉंग्रेस नेता मॉहमद फिरोज ने किया हैदराबाद लोकसवा सीट से असलतुदीन ओवेसी चुलाव लड़ रहे हैं और इस सीट से कॉंग्रेस पार्टी कैंडिडेट नहीं उतारेगी बीजेपी ने ओवेसी के खिलाव माधवी लटा को टिकेट दिया है लेकिन यहां एक तरह का समझोता कॉंग्रेस और ए-ए-म-आ-ए-म के बीच हो गया सद्रुदीन के खिलाव किसी भी कैंडिडेट को कॉंग्रेस नहीं उतारेगी ए-ए-म-आ-ए-म कॉंग्रेस पार्टी तो हैडराबाद में कॉंग्रेस और ओवेसी के बीच हुए इस समझोते पर पीजेपी ने निशाना साथा के इंद्रमन की जीक्रिशन रेडी ने का कि ए-ए-म-आ-ए-म कॉंग्रेस और भी आरस तीनों मिले हुए हैं और ये हिंदूों के खिलाब काम करते हैं यह थीनों charge party हो dem I am party हो और BRS party हो फीनों एकी है एकी group है फीनों का डीनिय एकी है हीनों मिलके काम करते हैं फीनों मिलके पुराने शेयर के हिंदुओं के किलाब बात करते हैं हिंदों का अलगालग 100 सा 32 स्लम्स खाली करवाते हैं मजलिस पार्टी कांग्रेस पार्टी सत्ता में तो कांग्रेस पार्टी समर्दन करते हैं में पार्टी को बियारस पार्टी सत्ता में तो बियारस पार्टी में को सपोर्ट करते हैं पोलिस पुरे M.A.M के इशार पर नाचने वाले पोलिस को लागाते हैं पुरे हिंदुओं के किलाफ काम करते हैं मजलिस पार्टी उनका समर्दन में सरकार ठाइड़ती हैं न्यूज एटिन इंडिया के साथ चलिए एक ऐसे अनुके सफर पर जो ले जाएगा आपको कली घूचे मौल ले गस्बे काओ काओ शहर शहर देश के हर चुनावी मुद्दे तक टीवीएस रेडर भारत रिपोर्टर सिर्फ न्यूज एटिन इंडिया पर आप देश को खुला रखा गया और स्कूल जाते हुए वो बस हादसे का शिकार हो गए गटना वाली जगह से आई तस्वीरों को देखकर ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि वो हादसा कितना खतरनाक रहा होगा क्योंकि उस स्कूल बस के परखचे उड़े नजर आए उसके पीछे वाला हिस्सा पूरी तरह तूटा-पूटा दिखाई दिया और किड्कियों का एक एक शीशा चकना चूर हो गया चश्मतीदों के मताबिक हादसे से पहले वो स्कूल बस बहत तेज रफ्तार में दोड रही थी और एक रास्ते पर मुढने के दौरान ड्राइवर ने बस से कंट्रोल खो दिया इसके बाद वो बस सीधे एक पेड़ से जा भीड़ी और जोर्दार टक्कर के बाद वहीं पलट गई आरोप लगा कि हादसे के वक्त उस्कूल बस का ड्राइवर नशे में धुद था चश्मदीदों के मताबिक वुस्कूल बस उस पेड़ से इतनी तेज अरफतार में टगराई कि कुछ चात्रों की वहीं जान चली गई आनकि सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस की टीम ने आसपास के लोगों की मदद से घायल हुए बच्चों को अलग-अलग अस्पतालों में भरती करवा दिया ताकि जल्द से जल्द उनका इलाज चुरू किया जा सके लेकिन इस घटना की खबर लगते ही उन लोगों के होश उड़ गए जिनके बच्चे हादसे का शिकार हुए और इसके बाद तो वो सीधे उन अस्पतालों की ओर दोड़ पड़े जहां गायल बच्चों को भरती करवाय गया वहाँ लोगों की बारी भीड जमा हो गई कुछ परिजन तो अपने गायल बच्चों को गोध में है उठाकर इलाज के लिए इधर उधर भटकते दिखाए